हेलो जी, गुड आफ्टरनून। टाइम हो गया है, चलिए आ जाइए। यस शशांक, गुस्सा ही कर लो, एक काम करो पहले फिर। हाँ यस, अनूप, अनमोल, मुस्सू, शशांक, राहुल, रिद्धि गर्ल, प्राची, दीपक सानी, जिशान, दुर्गा शंकर, स्वीटी, सदन, मोनू, राज, छाया, मंटोल बिल्ली, मंटोला बिल्ली, अमर, श्री, आयुषी, कविता, संस्कार, जसवंत, यश, बेटू, शिवानी, रीनू, अंकिता सिंह पटेल, कविता, शशि, प्रशांत, मुसु। प्रशांत आज तो बर्थडे नहीं है। चलिए आ जाइए। गुड मॉर्निंग, राधे राधे, खुश रहिए, सत श्री अकाल, नमस्कार और वालेकुम अस्सलाम। आ जाओ, चलो। तंत्रिका नियंत्रण और समन्वय, ये चैप्टर बहुत बड़ा है, टफ लगता है बच्चों को और है भी, ठीक है, क्योंकि नर्वस सिस्टम पढ़ना इज नॉट दैट ईजी। आज ही नहीं, आगे जो बच्चे एमबीबीएस के बाद न्यूरोलॉजी ब्रांच चुनते हैं बेटा, वो भी बहुत टफ है। तो ये चैप्टर नो डाउट टफ है, पर आपकी एनसीईआरटी में इतना कुछ नहीं दिया है कि जो आपको टफ लगे। दूसरी बात, ये चैप्टर टफ ज़रूर है, लेकिन कितनी बार ऐसा हुआ है neet में कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं आया है, तो कितनी बार ऐसा हुआ है neet में कि इस चैप्टर से दो से तीन क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो पता नहीं क्यों ऐसा किसी और चैप्टर के साथ नहीं हुआ है। एक आपका गमन एवं संचलन के साथ हो जाता है, यस राधे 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 राधे। आ, बाकी किसी और चैप्टर के साथ ह्यूमन फिजियोलॉजी में ऐसा नहीं हुआ है कि वहां से एक भी क्वेश्चन ना आए, लेकिन ये पता नहीं क्यों बेचारा ऐसा चैप्टर कोने में पड़ जाता है कि क्या है, या तो वो जो पेपर बनाने वाले हैं वो ये सोचते हैं कि इससे बहुत टफ क्वेश्चन बनाएंगे और फिर छोड़ देते हैं बहुत टफ बनने की वजह से, या वो सोचते हैं बहुत ईजी से क्वेश्चन है, बच्चा इसको ज़्यादा अच्छे से पढ़ता है क्योंकि ये टफ है इसलिए इसलिए इसको रहने देते हैं। यस शुभम, आहाद, आयुषी, यस शिवानी, आ जाओ सारे, तनिषा, देसी लिजेंड। चलिए तो शुरू करते हैं बेटा तंत्रिका नियंत्रण एवं समन्वय। शुरू करने से पहले हम यहाँ पे देख लें कि हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं। मुझे पता नहीं क्यों चैप्टर बहुत ईजी लगता है, मतलब मज़ा आता है इसको पढ़ाने में। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे बेटा परिचय की।
परिचय में हम बात करेंगे आपके न्यूरॉन की, ठीक है। और इसकी बात हम पहले भी कर चुके हैं प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में, जब हमने तंत्रिका ऊतक पढ़ा था उसमें, ठीक है। फिर बेटा हम बात करेंगे न्यूरॉन की संरचना के बाद इसके प्रकार एवं प्रकार। फिर बेटा हम बात करेंगे तंत्रिका आवेगों का, तंत्रिका आवेगों की उत्पत्ति एवं उनके संचरण की, जिसमें हम सिनैप्स के बारे में भी बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे बेटा? सिनैप्स के बारे में। फिर हम बात करेंगे हमारे तंत्रिका तंत्र की, यानी कि नर्वस सिस्टम की, जिसमें हम बात करेंगे केंद्रीय और परिधीय तंत्रिका तंत्र की। उसके बाद बेटा हम बात करेंगे आपके मानव नेत्र की, और मानव नेत्र के बाद हम बात करेंगे मानव कर्ण की, human eye and human ear, ठीक है। तो आज की क्लास में हम ये सब कुछ पढ़ने वाले हैं। यस, अर्पिता, स्नाया, शुभम, हारून अली, पापा की परी, मोनू तंवर, मोहम्मद सईद, आ जाओ, ठीक है। तो शुरू करते बेटा ये चैप्टर। जो भी आपके ग्रुप्स हैं आप उसमें फॉरवर्ड कर सकते हैं कि लेक्चर शुरू हो गया है, जिसे आना है अटेंड करना है अटेंड कर सकते हैं। चलिए, इससे कितने क्वेश्चन आते हैं बेटा? अभी आप, आपको मैंने बताया ना, कभी-कभी तो ऐसा भी हुआ है कि neet में इससे एक भी क्वेश्चन नहीं आया है। हम यहाँ से दो क्वेश्चन मान करके चलते हैं। कितने? हम इस चैप्टर से दो क्वेश्चन मान करके चलते हैं, ठीक है। बहुत बार ऐसा हुआ है कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं आया है, लेकिन वो गलती से ही होता होगा ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि जानबूझकर तो कोई ऐसा नहीं कर सकता। सबसे पहली लाइन बेटा यहाँ पर हम स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ देखेंगे कि एक है आपका तंत्रिका तंत्र और दूसरा है आपका अंतःस्रावी तंत्र। तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी तंत्र यानी कि आपका एंडोक्राइन सिस्टम, जो कि हम अगला चैप्टर पढ़ेंगे परसों, जिसमें हम हार्मोन्स के बारे में पढ़ेंगे। तो आपका जो नर्वस सिस्टम है बेटा, अंत्र क्यों लिखा है मैंने, तंत्र होता है। आपका जो नर्वस सिस्टम है ये और आपका एंडोक्राइन सिस्टम, ये दोनों बेटा परस्पर एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और ऐसा क्यों होता है, उसका कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कारण ये है कि इन दोनों के बीच में एक अंग है जिसका नाम है हाइपोथैलेमस।
ये हाइपोथैलेमस बेटा इन दोनों के बीच में संयोजक कड़ी की तरह काम करता है। हाइपोथैलेमस आपके तंत्रिका तंत्र का भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है। वहीं बेटा ये आपके अंतःस्रावी तंत्र का तो करता धरता है, ठीक है। इसको अगर हम बात करें हार्मोन के सेंस में तो इसको हम मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि कहते हैं, यानी कि ये मास्टर है आपका पिट्यूटरी, पीयूष ग्रंथि, ये पीयूष ग्रंथि को संभालता है, इसलिए मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि है। तो अंतःस्रावी तंत्र में तो ये सबका हेडमास्टर है, ठीक है। लेकिन तंत्रिका तंत्र में ये सबका हेडमास्टर तो नहीं, लेकिन हाँ ये जरूर है कि तंत्रिका तंत्र में भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग बनाता है, ठीक है। इसीलिए ये आपके तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी तंत्र दोनों के बीच में संयोजक कड़ी की तरह काम करता है। और इसीलिए ऐसा एक लाइन आपकी एनसीईआरटी में लिखी है कि आपकी तंत्रिका तंत्र कहीं ना कहीं आपके अंतःस्रावी तंत्र को कंट्रोल करता है या उससे नियंत्रित होता है, वहीं आपका अंतःस्रावी तंत्र कहीं ना कहीं तंत्रिका तंत्र से भी नियंत्रित होता है, ठीक है। चलिए कविता चौधरी, एनसीईआरटी हाईलाइट क्यों करवाऊंगी बेटा, मैं इतना पढ़ाऊंगी ही नहीं कि आउट ऑफ एनसीईआरटी तुम्हें लगे। एनसीईआरटी हम बहुत लिमिटेड दिया और हम भी उतना ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है कविता। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, हम बात करते हैं सबसे पहले न्यूरॉन की संरचना की। तो आप सबको पता है न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है, ठीक है। इसके पास क्या-क्या होता है, इसके पास एक तो कोशिका काय होती है यानी कि सेल बॉडी, और दूसरा बेटा इसके पास ठीक है, ये हो गई कोशिका काय जिसके बीच में क्या है बेटा, केंद्रक है। ये द्रुमाक्ष है, ये हो गए द्रुमाक्ष, ये हो गया बेटा पूरा तंत्रिकाक्ष जिसको हम बोलते हैं एक्सॉन, ठीक है, ये हो गया आपका एक्सॉन। द्रुमाक्ष को हम बोलते हैं बेटा डेंड्राइट्स, ठीक है, द्रुमाक्ष को हम बोलते हैं डेंड्राइट्स। ये हो गई आपकी कोशिका काय, ये पूरी है आपकी कोशिका काय यानी कि सेल बॉडी, जिसको हम साइटॉन या सोमा भी बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर बेटा कुछ कण पाए जाते हैं जिनको हम बोलते हैं निसल के कण। यहाँ से आपके neet में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इनको हम क्या बोलते हैं बेटा, निसल के कण, या निसेल्स ग्रैन्यूल्स। इंपॉर्टेंट बेटा ये है कि ये निसेल के कण कहाँ पर पाए जाते हैं? ये निसेल के कण केवल और केवल द्रुमाक्ष और कोशिका काय में पाए जाते हैं, ये आपके तंत्रिकाक्ष में नहीं पाए जाते। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। निसेल के कण बेटा कहाँ पाए जाते हैं? द्रुमाक्ष में और कोशिका काय में, ये तंत्रिकाक्ष में नहीं पाए जाते। तंत्रिकाक्ष में बेटा एक कोशिकाएं उपस्थित होती हैं इसके यहाँ पर, जिनको हम बोलते हैं श्वान कोशिकाएं। क्या बोलते हैं बेटा इनको हम? श्वान कोशिकाएं। ये कोशिकाएं सभी न्यूरॉन्स में पाई जाती हैं, लेकिन सभी न्यूरॉन्स के अंदर ये माइलिन आवरण का संश्लेषण नहीं करती हैं, ठीक है। ये पाई तो सभी न्यूरॉन के अंदर जाती हैं, लेकिन सभी न्यूरॉन के अंदर बेटा ये माइलिन आवरण का संश्लेषण नहीं करती हैं। ये लाइन आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है, जिसको मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक है। चलिए, हाँ जी, तो यहाँ पे ये हो गई आपकी श्वान कोशिकाएं। ये श्वान कोशिकाएं किसका निर्माण कर रही हैं? ये निर्माण कर रही हैं आपके माइलिन आच्छद का। माइलिन आच्छद क्या है बेटा? ये एक तरीके से वसा व्युत्पन्न परत होती है। क्या है बेटा ये? वसा व्युत्पन्न परत होती है। अभी इसका क्या रोल है हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर ये हो गया आपका तंत्रिकाक्ष सिरा, ठीक है, नर्व एंडिंग हो गई है आपकी, एक्सॉन की एंडिंग है, तो एक्सॉन टर्मिनल जिसको हम बोलते हैं तंत्रिकाक्ष सिरा, ठीक है। चलिए, अब मैंने कहा हमने न्यूरॉन को कई सारे प्रकार से बांटा हुआ है, तो न्यूरॉन क्या करता है बेटा, या कितने प्रकार से बटा हुआ है? सबसे पहले तो ध्रुवों की संख्या के आधार पर, ये आपके एनसीईआरटी में दिया है, neet में पूछा जा चुका है, ध्रुवों की संख्या के आधार पर, और मैं यहाँ पर स्टार बना रही हूँ क्योंकि neet पे पूछा जा चुका है। ध्रुवों की संख्या के आधार पर आपके जो न्यूरॉन होते हैं होते हैं बेटा, ये निम्न प्रकार के होते हैं। सबसे पहला हो गया बेटा आपका अध्रुवीय न्यूरॉन, जिन्हें हम बोलते हैं एपोलर न्यूरॉन्स। फिर हो गए बेटा आपके एक ध्रुवीय, जिन्हें हम बोलते हैं यूनिपोलर न्यूरॉन्स। फिर हो गए बेटा आपके कूट एक ध्रुवीय, जिन्हें हम बोलते हैं स्यूडो यूनिपोलर। फिर हो गए बेटा आपके द्विध्रुवीय, जिन्हें हम बोलते हैं बाइपोलर न्यूरॉन्स, बाइपोलर। और लास्ट में हो गए आपके बेटा बहुध्रुवीय, जिन्हें हम बोलते हैं Multipolar neurons. Yes, अब मैंने क्या बोला, ये बेटा ध्रुवों की संख्या के आधार पर है। यस, तो यहाँ पर बेटा ये ध्रुवों की संख्या क्या, अब ध्रुव क्या होते हैं बेटा, ध्रुव होते हैं आपके ध्रुवाक्ष और तंत्रिकाक्ष, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा जो अध्रुवीय न्यूरॉन्स होते हैं वो इस तरीके के होते हैं, ठीक है। और ये बेटा आपको देखने को मिलेंगे हाइड्रा में। हाइड्रा कौन है? सिलेंट्रेटा संघ का एक सदस्य है। और सबसे पहले तंत्रिका ऊतक जो देखा गया था वो सिलेंट्रेटा में देखा गया था। पॉरीफेरा में तंत्रिका कोशिकाएं नहीं होती हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। पॉरीफेरा में कोई भी तंत्रिका कोशिका नहीं है। यस प्रवीण, सबसे ह्यूमन रिप्रोडक्शन कब कराओगे आदित्य? ह्यूमन रिप्रोडक्शन बेटा ये दोनों चैप्टर्स हो जाए ना अपना, अभी तो ये बचा है, इसके बाद अपना रासायनिक वाला बचा है हार्मोन, जो कि परसों होगा, उसके बाद ह्यूमन रिप्रोडक्शन होगा सैटरडे और संडे, ठीक है। चलिए, तो सिलेंट्रेटा संघ में सबसे पहले बेटा देखा गया था आपका न्यूरॉन, ठीक है। और उसमें जो न्यूरॉन थे वो सबसे ज्यादा कम विकसित थे, जिसको बोलते हैं अल्प विकसित, है ना। और वो थे बेटा आपके अध्रुवीय न्यूरॉन्स, वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें ना तो आपको तंत्रिकाक्ष दिख रहा है, ना ही यहाँ पे बेटा आपको ध्रुवाक्ष दिख रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब आते हैं हम एक ध्रुवीय पे, तो ये आपका कोशिका काय हो गया और ये आपका तंत्रिकाक्ष हो गया। इसमें आपको केवल एक ध्रुव दिख रहा है, यानी कि एक एक्सॉन दिख रहा है, एक तंत्रिकाक्ष दिख रहा है। और ये बेटा आपके पाए जाते हैं कहां पर? भ्रूणीय अवस्था में, भ्रूणीय अवस्था में, ठीक है। जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है उस समय पर उसके जितने भी न्यूरॉन्स होते हैं स्टार्टिंग में, वो सब बेटा यूनिपोलर्स होते हैं, ठीक है। बाद में यही एक ध्रुवीय न्यूरॉन द्विध्रुवीय और बहुध्रुवीय न्यूरॉन को आ, का निर्माण करता है, ठीक है। क्लियर है? उजाला अभी तो शुरू हुई है, एक बार पढ़ना तो शुरू करो। साढ़े तीन घंटे तक मैं कोशिश करूंगी खत्म कर दूं इनफैक्ट, क्योंकि अभी वो तंत्रिका जो आवेग वाला है वो थोड़ा लंबा रहेगा, उसके बाद तो जल्दी जल्दी हो जाएगी, ठीक है। तो एम्ब्रियोनिक स्टेट में यस आस्था राज, एम्ब्रियोनिक स्टेज में बेटा जो आपके न्यूरॉन्स होते हैं वो एक ध्रुवीय होते हैं। बाद में यही एक ध्रुवीय न्यूरॉन्स द्विध्रुवीय और बहुध्रुवीय का निर्माण करते हैं। एक और मैं, मैं तो एक घंटे में करवा दूंगी, शरीफ छोरे, तुम लोग फिर कुछ नहीं समझ पाओगे। अब आते हैं कूट ध्रुवीय में। कूट ध्रुवीय में बेटा ये रहा आपका क्या, कोशिका काय। इस कोशिका काय से एक ध्रुव निकला, यानी कि हम मानते हैं तंत्रिकाक्ष निकला। आगे जाकर के बेटा यही तंत्रिकाक्ष दोनों दिशाओं में फैल गया, जिसकी वजह से अब हम समझ नहीं पा रहे ये दो क्या हैं। ये आपके द्रुमाक्ष हैं, तंत्रिकाक्ष हैं। यहाँ से कोशिका काय से तो एक ही ध्रुव निकला था ना, लेकिन क्योंकि ये एक ध्रुव आगे जाके दो अलग अलग दिशाओं में फैल गया, इसलिए बेटा हम बोलते हैं कि ये कूट एक ध्रुवीय है, ये वास्तव में एक ध्रुवीय नहीं है, ठीक है। ये बेटा आपके पाए जाते हैं डॉर्सल रूट गैंग्लियन, यानी कि पृष्ठ मूल गुच्छिका में, और ये बेटा आपके मेरु रज्जु में यानी कि स्पाइनल कॉर्ड में होती है, ठीक है। ये आपके स्पाइनल कॉर्ड के डॉर्सल रूट गैंग्लियन में पाए जाते हैं, ठीक है चंदन, धन्यवाद। अब हम बात करते हैं द्विध्रुवीय क्या होते हैं, तो ये हो गई आपकी कोशिका का है, इससे ऊपर की तरफ निकल गई ये द्रुमाक्ष और एक लंबा सा निकल गया आपका तंत्रिकाक्ष, ठीक है। ये हो गए आपके द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स, इसमें एक द्रुमाक्ष मिलेगा, एक तंत्रिकाक्ष मिलेगा, और ये बेटा पाए जाते हैं आपके नेत्र के रेटिना में, ठीक है। आपके जो संवेदी अंग हैं बेटा, उन संवेदी अंगों में अक्सर आपके बाइपोलर न्यूरॉन्स यानी कि द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स पाए जाते हैं, ठीक है। ओके दिव्यांशु, फिर हम बात करते हैं बहुध्रुवीय की। तो बहुध्रुवीय बेटा अभी हमने आपको चित्र बना करके बताया, इसमें कई सारे द्रुमाक्ष होते हैं, लेकिन इसमें बेटा तंत्रिकाक्ष केवल और केवल एक होता है, द्रुमाक्ष इसमें कई सारे होते हैं। ये हो गया बेटा आपका बहुध्रुवी न्यूरॉन। कितने भी ध्रुव हों, तंत्रिकाक्ष केवल एक होगा, द्रुमाक्ष या तो नहीं होगा या एक होगा या कई सारे हो सकते हैं, लेकिन तंत्रिकाक्ष बेटा हमेशा के एक ही होगा। और ये होता है बेटा आपके प्रमस्तिष्क में, ठीक है, या यूं बोल लो आपके मस्तिष्क में अधिकांश जो न्यूरॉन्स हैं प्रमस्तिष्क के अधिकांश न्यूरॉन, आपके मस्तिष्क में अधिकांश न्यूरॉन्स बेटा बहुध्रुवीय हैं। यहाँ तक क्लियर है? जल्दी से बता दो। यहाँ से बेटा आपके neet में क्वेश्चन आ चुका है। एक बच्चा पूछ रहा था मैम कितने साल के पीवाईक्यूज करने जरूरी हैं, तो 2013 से लेकर के 2022 तक का एक भी पीवाईक्यू मत छोड़ना। उससे पहले के पीवाईक्यूज अगर एनसीईआरटी बेस है तो रख लो, मतलब प्रैक्टिस कर लो, आउट ऑफ एनसीईआरटी तो फिलहाल छोड़ दो। ये सबको क्लियर है बेटा? ध्रुवों की संख्या के आधार पर न्यूरॉन पांच प्रकार के होते हैं जो मैंने आपको बता दिए। अब बेटा तंत्रिकाक्ष पर उपस्थित माइलिन आच्छद के, तंत्रिकाक्ष के प्रकार या तंत्रिकाक्ष के आधार पर, based on the type of axon, है ना। न्यूरॉन बेटा आपके दो प्रकार के होते हैं, एक हो गया आपके माइलिन आच्छादित जिन्हें हम बोलते हैं माइलिनेटेड न्यूरॉन्स, और दूसरे हो गए बेटा आपके माइलिन अनाच्छादित, जिन्हें हम बोलते हैं नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन्स। ठीक है, अब इन दोनों में क्या अंतर होता है बेटा ये भी देख लेते हैं। जो आपके माइलिन आच्छादित न्यूरॉन्स होते हैं, ये मैंने बनाया आपका तंत्रिकाक्ष, ये क्या है बेटा आपका तंत्रिकाक्ष। इस तंत्रिकाक्ष में यदि माइलिन आच्छाद उपस्थित हैं तो इसको बेटा हम बोलते हैं माइलिन आच्छादित न्यूरॉन। ठीक है, तंत्रिकाक्ष पर माइलिन आच्छद की उपस्थिति के कारण बनने के कारण बनने वाले न्यूरॉन्स को हम माइलिन आच्छादित न्यूरॉन्स कह देते हैं। वहीं बेटा दूसरे न्यूरॉन जिनमें माइलिन आच्छद नहीं उपस्थित है, इनको बेटा हम बोलते हैं माइलिन अनाच्छादित। अब इंपॉर्टेंट क्या है, आपकी एनसीईआरटी में भी लिखी हुई है लाइन, और वो ये कि चाहे आपका न्यूरॉन माइलिन आच्छादित हो, चाहे आपका न्यूरॉन माइलिन आच्छादित ना हो, दोनों ही केस में बेटा तंत्रिकाक्ष के ऊपर श्वान कोशिकाएं उपस्थित होंगी। ये लाइन आपकी एनसीईआरटी में जो न्यूरॉन का चित्र है उसके देखो साइड में जो लिखा हुआ है उसमें लिखा हुआ है, ठीक है, कि माइलिन आच्छादित हो या माइलिन आच्छादित ना हो तंत्रिकाक्ष, आपके दोनों प्रकार के न्यूरॉन में बेटा ये श्वान कोशिकाएं पाई जाएंगी। क्लियर है? अब बेटा मैंने आपको बताया कि श्वान कोशिकाएं क्या करती हैं, माइलिन आच्छद का निर्माण करती हैं, लेकिन श्वान कोशिकाओं के अलावा एक और कोशिकाएं भी होती हैं जिनको हम बोलते हैं ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। ओलिगोडेंड्रोसाइट्स, ठीक है, एवं श्वान कोशिकाएं। ये दोनों ही कोशिकाएं बेटा माइलिन आच्छद का निर्माण करवाती हैं। बस दोनों में अंतर इतना है कि जो ओलिगोडेंड्रोसाइट्स हैं ये आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में, जबकि श्वान कोशिकाएं आपके परिधीय तंत्रिका तंत्र में माइलिन आच्छद का निर्माण करती हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। पीछे एक और चीज बेटा हम लोगों ने नहीं बताई यहाँ पे कि ये जो आपके निसल के कण होते हैं बेटा, ये राइबोसोम के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? राइबोसोम के, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बेटा प्रोटीन का निर्माण करवाते हैं। और राइबोसोम और कहाँ पाया जाता है आपके? अंतःकोशिकी जालिका में, अंतःकोशिका द्रवीय जालिका में, है ना। तो कौन से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे राइबोसोम्स पाए जाएंगे आपके? रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे। तो आपके निसल के कण बेटा किससे बनते हैं? आपके राइबोसोम से और आपके आरईआर से। ये क्वेश्चन भी neet में पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पर भी स्टार बना दिया। चलिए अब हम बढ़ते हैं, इन दोनों में अंतर क्या है या इसका फायदा क्या है। माइलिन आच्छादित का क्या फायदा है जो माइलिन अनाच्छादित में नहीं है? तो बेटा अभी आप इतना समझो कि जो मैसेज जनरेट होता है हमारी ब्रेन में, हमारी बॉडी में बेटा जो मैसेज चलता है वो करंट के फॉर्म में चलता है। आप लोगों ने ये बात सुनी होगी कभी किसी से कि हमारी बॉडी में इतना करंट है कि हम एक सौ वाट का बल्ब जला सकते हैं, राइट? और ये सच है, ठीक है, हमारी बॉडी में करंट है। और वो करंट किसकी वजह से? क्योंकि बेटा हमारी बॉडी में इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं। और ये तो आप सबको पता है, फिजिक्स हम इतनी तो जानते ही हैं कि इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट से ही तो करंट बनता है। बस इलेक्ट्रॉन्स निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ गति करते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन खुद भी निगेटिव होते हैं तो वो निगेटिव चार्ज से पॉजिटिव की तरफ जाते हैं। वहीं बेटा जो करंट होता है वो उसकी उल्टी दिशा में प्रवाह करता है, यानी कि वो पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जाता है। यस संजना, ठीक है, यस रिंकी, बस बतिया लो तुम लोग, हाँ डन, ये तो सबको पता है ना। तो बेटा माइलिन आच्छादित न्यूरॉन में जो करंट है वो उस जगह पर भागता है जहां पर माइलिन आच्छद नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि माइलिन आच्छद क्या है, ये वसा व्युत्पन्न है, ठीक है। जैव अणु जब बेटा मैंने आपको पढ़ाया था तो वहां पर हमने वसा के बारे में पढ़ा था, तो वहां पे हमने एक संयुक्त वसा पढ़ी थी। संयुक्त वसा वो वसा जिसमें वसा के अलावा कोई और भी पार्टिकल है, हाँ या नहीं। जैसे अगर वसा ग्लूकोज के साथ या शर्करा के साथ जुड़ा है तो उसको हम बोलेंगे ग्लाइकोलिपिड्स, वसा प्रोटीन के साथ है तो उसको हम बोलेंगे ग्लाइकोप्रोटीन, वसा नाइट्रोजनी क्षार के साथ है तो उसको हम बोलते हैं स्फिंगोलिपिड्स, और वही स्फिंगोलिपिड है बेटा आपका माइलिन आच्छद। इसमें वसा और नाइट्रोजनी क्षार दोनों मिलकर के इसका निर्माण करते हैं, ठीक है। तो क्योंकि ये वसा है और इतना तो हम बचपन से जानते हैं कि करंट पानी में तो फ्लो करता है लेकिन करंट वसा में नहीं जा सकता। घी वाटर और करंट के लिए बैड कंडक्टर है, ये तो आप सबको पता है ना। पानी अच्छा कंडक्टर है, पानी में से करंट निकल जाएगा, लेकिन फैट में से करंट नहीं निकलेगा, बैड कंडक्टर है। जिसकी वजह से अगर माइलिन आच्छद यहाँ पर है तो ये करंट को पास नहीं होने देगा, करंट को पास नहीं होने देगा तो करंट यहां से यहां सीधा, और इनको हम बोलते हैं बेटा रैनवियर के नोड। क्या बोलते हैं इनको हम? नोड्स ऑफ रैनवियर। रणवीर के नोड नहीं है, रैनवियर के नोड है, ठीक है। तो यहाँ आपके माइलिन आच्छादित न्यूरॉन में जो करंट है, हाँ बिल्कुल स्क्रीनशॉट लेना अनमोल, ये करंट जो है वो नोड ऑफ रैनवियर से नोड ऑफ रैनवियर में जाता है, जिसकी वजह से बेटा इसको हम बोलते हैं जंपिंग कंडक्शन या सॉल्टेटरी कंडक्शन, सॉल्टेटरी कंडक्शन। और इसकी चलते बेटा यहाँ पर तीव्र गति से आवेग संचरण होता है, तीव्र गति से आवेगों का संचरण होगा।
क्लियर है? जबकि बेटा आपके माइलिन अनाच्छादित न्यूरॉन में आवेग ऐसे चलेगा, यहाँ गया फिर यहाँ गया फिर यहाँ गया, धीरे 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 धीरे, है ना। तो यहाँ पर बेटा आवेग संचरण धीमी गति से होता है, यहाँ पर आवेगों का जो संचरण है बेटा वो धीमी गति से होगा, तीव्र गति से नहीं होगा। ये बेटा फायदा है आपके माइलिन आच्छादित न्यूरॉन का। क्लियर है? अब जिसको स्क्रीनशॉट लेना है वो स्क्रीनशॉट ले लो। यस विकास, खुश रहिए। इसका स्क्रीनशॉट लेना ले लो। Bablu good morning, good afternoon नहीं हो गया? अच्छा, जब जागो तभी सवेरा, ऐसा। यहाँ देख लो, ये ध्रुवों की संख्या के आधार पर जिसको इसका स्क्रीनशॉट लेना है इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। हाँ जी, अब हम बात करते हैं तंत्रिका तंत्र की। नहीं नहीं, उससे पहले हमें बात करनी पड़ेगी आपके न्यूरॉन में आवेग संचरण की, आवेगों की उत्पत्ति एवं संचरण। ठीक है, चलिए अब बेटा मैं आपसे बस एक रिक्वेस्ट करूंगी कि कमेंट पर थोड़ा सा ध्यान कम दें, कमेंट को बाय बाय करें। अभी यहाँ पे मुझे थम्स अप दें और कमेंट छोड़ दें, ठीक है। जिसको पढ़ना है, बाकी जो परिवार बसाने आए हैं उनका तो मैं कुछ कर ही नहीं सकती, है ना। तो मैं आपसे बस एक छोटी सी विनती करूंगी कि यहाँ पर आप मुझे कमेंट सेक्शन में थम्स अप करें और कमेंट बॉक्स को छोड़ के चले जाएं। स्क्रीन फुल करें और शांति से बेटा आवेगों की उत्पत्ति और संचरण पढ़ें। जब मुझे वापस से कमेंट आपसे करवाना होगा तो मैं आपको वापस से यहाँ पर बुला ला, बुला लूंगी यहाँ पे, ठीक है। तो प्लीज एक थम्स अप दें और भाग जाएं यहाँ से। हाँ, कमेंट बॉक्स ऑफ करें क्योंकि ये बेटा समझना बहुत ज़रूरी है। ऑल दो यहाँ से क्वेश्चन सिर्फ दो आते हैं और वो दो क्वेश्चन भी मैं आपको बताऊंगी कि कौन से आते हैं, ठीक है। बाकी इसके अलावा और आपको यहाँ पे कुछ नहीं, लेकिन पढ़ना तो सब कुछ होता है ना, पता तो सब, भेजे में तो सब भेजना चाहिए, ठीक है। ये मेरे अच्छे बच्चे हैं, ये परिवार बसाने आए होप नहीं आए हैं, तो थम्स अप करके भाग जाओ यहाँ से और दोबारा भी कमेंट नहीं करना जब तक मैं ना बोलूं, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले बेटा आप ये समझिए आवेगों की उत्पत्ति होती कहाँ है। आवेगों की उत्पत्ति होती है आपके तंत्रिकाक्ष झिल्ली में। जैसे हमने देखा था कोशिका की झिल्ली को हम कोशिका झिल्ली बोलते हैं, प्लाज्मा लेमा बोलते हैं, प्लाज्मा झिल्ली बोलते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर जो एक्सॉन है, इस एक्सॉन की जो बेटा झिल्ली है, इसकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसको हम बोलते हैं एक्सोलेमा। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम? एक्सोलेमा। अब ये एक्सोलेमा, अभी हम बात कर रहे हैं विश्राम अवस्था की। कब की बात कर रहे हैं हम? हम बात कर रहे हैं विश्राम अवस्था की। विश्राम अवस्था को बेटा हम ध्रुवीय अवस्था बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ध्रुवीकरण अवस्था।
ठीक है, ये आपकी हो गई पोलराइज्ड स्टेट। पोलराइज्ड क्यों बोलते हैं बेटा? क्योंकि विश्राम अवस्था में जो आपकी ये एक्सोलेमा है, जो एक्सॉन झिल्ली है, ये अंदर की तरफ तो ऋणात्मक आवेशित होती है और बाहर की तरफ बेटा ये धनात्मक आवेशित होती है। ठीक है, तो विश्राम अवस्था में जो आपकी ये एक्सोलेमा है, जो तंत्रिकाक्ष झिल्ली है, एक्सोलेमा क्या है बेटा? एक्सोलेमा है आपकी तंत्रिकाक्ष झिल्ली। ये तंत्रिकाक्ष झिल्ली बेटा विश्राम अवस्था में अंदर की तरफ ऋणात्मक आवेशित होती है और बाहर की तरफ धनात्मक आवेशित होती है। यहाँ पर एक पोटेंशियल मेंटेन रहता है और वो पोटेंशियल होता है बेटा आपका माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। मैंने क्या कहा? करंट है तुम्हारी बॉडी में, ठीक है। अब बस वही करंट जो है, आपको पता है जहां आप करंट पढ़ते हो वहां वोल्टेज डिफरेंस पढ़ते हो, तो यहाँ बेटा जो वोल्टेज क्रिएटेड रहता है वो रहता है आपका माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। अब माइनस क्यों होता है बेटा? क्योंकि अंदर की तरफ ये ऋणात्मक आवेशित है, इसलिए हम इसको माइनस बोलते हैं, ठीक है। हम बाहर की तरफ से फिलहाल इसकी तुलना, बाहर की तरफ से अभी हम फिलहाल इसकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब ये माइनस क्यों है, उसका एक कारण ये भी है कि अंदर की तरफ बेटा ऋणात्मक आवेशित प्रोटीन की मात्रा बहुत ज्यादा है। ऋणात्मक आवेशित प्रोटीन जो है ये बहुत ज्यादा मात्रा में उपस्थित है, ठीक है। यहाँ पर इसके अलावा सोडियम आयन भी है, पोटेशियम आयन भी है, क्लोराइड भी है, सब आयन्स हैं, लेकिन ऋणात्मक आवेशित प्रोटीन सबसे ज्यादा होने की वजह से अंदर की तरफ ये ऋणात्मक आवेशित है। जबकि बाहर की तरफ अगर हम बात करें तो बाहर की तरफ सोडियम आयन की बेटा जो मात्रा है वो बहुत ज्यादा है, वहीं बाकी आयंस भी हैं जैसे पोटेशियम है, क्लोराइड है, सारे आयंस हैं, लेकिन सोडियम आयन की मात्रा यहाँ पर बहुत ज्यादा होने की वजह से बेटा ये बाहर की तरफ पॉजिटिवली चार्ज होती है, पहली बात, ठीक है। तो ये जो, अ, ध्रुवीकरण अवस्था है, इस ध्रुवीकरण अवस्था को बनाए रखने के लिए विश्राम अवस्था में यहाँ पर एक पंप चलता है। क्या चलता है बेटा? यहाँ पर एक पंप चलता है और उस पंप को बेटा हम बोलते हैं सोडियम पोटेशियम पंप।
सोडियम पोटेशियम पंप, ठीक है। इस ध्रुवीकरण अवस्था को बनाए रखने के लिए यहाँ पर सोडियम पोटेशियम पंप चल रहे हैं, ठीक है, पहली बात। अब ये सोडियम पोटेशियम पंप क्या करता है, neet में आया हुआ क्वेश्चन। सोडियम पोटेशियम पंप, मैं जैसे जैसे पढ़ाती जा रही हूँ वैसे वैसे बताती जा रही हूँ neet में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आए हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट है। ये सोडियम पोटेशियम पंप बेटा क्या करता है, क्योंकि ये पंप है तो यहाँ पे सक्रिय परिवहन होगा। जहां कहीं भी हम शब्द लगाते हैं पंप, वहां पे एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट मतलब वहां पर ऊर्जा इस्तेमाल हो रही है। तो इस सोडियम पोटेशियम पंप में एक एटीपी का इस्तेमाल करके तीन सोडियम आयन बाहर भेजे जाते हैं और इस एक एटीपी के इस्तेमाल से ही आपके दो पोटेशियम आयन अंदर आते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपके neet में पूछा जा चुका है कि सोडियम पोटेशियम पंप क्या करता है। ये इस विश्राम अवस्था को बनाए रखने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और ये एक एटीपी के इस्तेमाल से तीन सोडियम आयन को बाहर भेजता है, बदले में दो पोटेशियम आयन को बाहर से अंदर लाता है। ऐसे बेटा इस पूरे एक्सोलेमा में करोड़ों पंप चल रहे हैं। कितने? करोड़ों पंप चल रहे हैं। तो अगर एक एक सोडियम आयन भी अंदर से बाहर ज्यादा जा रहा है तो वैसे ही करोड़ों सोडियम आयन बाहर ज्यादा हो गए। तो करोड़ों सोडियम आयन बाहर ज्यादा होने की वजह से, जो मैंने बताया, बाहर सोडियम आयन की सांद्रता बहुत ज्यादा है, इसीलिए बेटा ये बाहर की तरफ से पॉजिटिवली चार्ज्ड है। ठीक है, अभी कोई थम्स अप मत करना, मैं जब बोलूंगी तब करना। तो ये बेटा हो गई आपकी विश्राम अवस्था। अब इसी एक्सोलेमा पर दो तरीके के दरवाजे हैं। इस एक्सोलेमा पर दो तरीके के दरवाजे हैं जिनको हम बोलते हैं चैनल्स। ठीक है, क्या बोलते हैं उनको हम? चैनल। चैनल होता है ना घर के दरवाजे, वो वो कौन से दुकानों में जो रखते हैं या घर में वो जो शटर टाइप लगते हैं इस तरीके से, है ना, उनको हम चैनल्स बोलते हैं। तो यहाँ पर बेटा दो तरीके के दरवाजे हैं, एक है आपके लीकी चैनल्स और दूसरे हैं बेटा आपके वोल्टेज गेटेड चैनल्स। अब इनमें क्या अंतर है आपको वो पता होना चाहिए। लीकी चैनल्स ऐसे चैनल्स हैं जो हमेशा खुले रहते हैं, ये हमेशा खुले रहते हैं, ठीक है, जबकि वोल्टेज गेटेड चैनल्स ऐसे चैनल्स हैं, नाम ही है ना वोल्टेज गेटेड, वोल्टेज गेटेड ये विशिष्ट वोल्ट पर खुलते हैं या ये विशिष्ट वोल्टेज पर खुलते हैं, ठीक है। अब ये विशिष्ट वोल्टेज गेटेड चैनल्स कितने प्रकार के हैं? ये बेटा आपके तीन तरीके के हैं।
Voltage gated channels जो हैं यहाँ पर वो तीन तरीके के हैं, मुख्य रूप से हम दो अभी देखेंगे। एक हो गया आपके voltage gated sodium ion channels और दूसरे हो गए वोल्टेज गेटेड पोटेशियम आयन। इसके अलावा भी बेटा यहाँ पर एक voltage gated calcium ion channels भी पाए जाते हैं। यहाँ तक क्लियर? एक बार मुझे थम्स अप दे दो। यस, एक बार थम्स अप दो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। यस, आवेगों की उत्पत्ति कैसे होगी अभी हम उसको समझेंगे। उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक्सोलेमा होती कैसी है, विश्राम अवस्था में या ध्रुवीकरण अवस्था में। अंदर की तरफ ऋणात्मक, बाहर की तरफ धनात्मक। ऋणात्मक क्यों होती है? ऋणात्मक आवेशित प्रोटीन अंदर ज्यादा है। धनात्मक क्यों होती है? क्योंकि बाहर सोडियम आयन बहुत ज्यादा है। इसका ये मतलब नहीं है कि बाकी आयन अंदर और बाहर ज्यादा नहीं है, सारे आयन अंदर भी हैं, सारे आयन बाहर भी हैं, लेकिन अंदर ऋणात्मक आवेशित, वरुण चैनल मतलब दरवाजे, यहाँ पर कुछ ये चैनल्स उपस्थित हैं, ठीक है, ये यहाँ पर कुछ चैनल्स उपस्थित हैं, ठीक है, ये यहाँ पर कुछ दरवाजे उपस्थित हैं। बस ये दरवाजे दो तरीके के हैं, एक है लीकी चैनल्स जो हमेशा खुले रहेंगे और एक है वोल्टेज गेटेड चैनल्स, रिपीट कर रही हूँ बेटा, और एक है वोल्टेज गेटेड चैनल्स जो विशिष्ट वोल्टेज पर खुलते हैं, ठीक है। यहाँ पर विश्राम अवस्था में जो आपका वोल्टेज जो यहाँ पे क्रिएटेड है पोटेंशियल, वो माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट का क्रिएटेड है। यही माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट जब बदलता है, और ये छोड़ दो अभी, इस माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट को बनाए रखने के लिए आपका सोडियम पोटेशियम पंप चल रहा है, बस आप इतना मन करके चलो, ठीक है, और यहाँ पर कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। हाँ जी चलें आगे। हाँ जी धाकड़ साहब, बेटा हमारी क्यूटनेस की उम्र नहीं है, हमारी बुढ़ापा है। क्यूट हो तुम लोग, तुम अभी बच्चे हो, तुम लोग अभी क्यूट हो। आगे बढ़ते हैं वापस से। देखो कमेंट पर जितना कम ध्यान दोगे ना, जितना पढ़ाई पर ध्यान दोगे, एक एक बार में चीज समझती आएगी। अगर तो अब तुम कमेंट भी ऑन रखोगे, पढ़ना भी चाहोगे, या तो पंचायत ही कर लो कमेंट में, किसी के घर बसते देखो या अपना घर बसा लो, या फिर बेटा पढ़ाई कर लो, है ना। तो ये नहीं हो सकता कि हम घर बसते भी देख लें, अपना भी बसा लें और पढ़ाई भी कर लें, तीनों चीजें एक साथ नहीं हो पाएंगी, है ना। अब चलो वापस से कमेंट से भाग जाओ, वापस से भाग जाओ कमेंट से। अब हम बढ़ते हैं आगे। विश्राम अवस्था में ये सब कुछ जो हो रहा है यहाँ पर हमने इसके बारे में बात कर ली, जिसको बेटा हमने बोला ध्रुवीकरण अवस्था, ये है नंबर वन, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे ही कोई आवेग आता है, जैसे भी कोई बाहरी आवेग आएगा, सॉरी आवेग नहीं, इसको हम क्या बोलते हैं, बाहरी स्टिमुलस, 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 उद्दीपन, जैसे ही कोई उद्दीपन आएगा, स्टिमुलस आने पर, ठीक है, क्या होता है, स्टिमुलस आने पर आपके voltage gated sodium ion channels खुल जाते हैं, ठीक है। जैसे ही कोई उद्दीपन आएगा voltage gated sodium ion channels खुल जाते हैं, ठीक है। अच्छा, और एक बात बेटा, यहाँ पर विश्राम अवस्था में मैंने क्या कहा, लीकी चैनल्स जो कि हमेशा खुले रहते हैं, तो थोड़ी बहुत मात्रा में यहाँ पर पोटेशियम आयन बाहर जा रहा है, सोडियम आयन अंदर आ रहा है, थोड़ी बहुत मात्रा में, ठीक है। मुख्य रूप से बेटा यहाँ पे पोटेशियम आयन थोड़ी बहुत मात्रा में बाहर जाता रहता है, ठीक है। लीकी चैनल्स में पोटेशियम आयन बाहर जाता है क्योंकि अंदर पोटेशियम ज्यादा है ना, तो ये बाहर जाता रहता है, लेकिन सोडियम आयन बहुत ज्यादा अंदर नहीं आ पाता लीकी चैनल्स के थ्रू। अब क्या होगा, जैसे ही कोई उद्दीपन आएगा, अब मैडम उद्दीपन क्या है, आपके न्यूरॉन्स में जब आप सोते भी हो ना उस टाइम पर भी बेटा थोड़ा बहुत आयन अंदर बाहर चल रहा है, मैंने बोला ना लीकी चैनल्स खुले हुए हैं, तो थोड़ा बहुत आयंस का मूवमेंट अंदर बाहर हो रहा है। लेकिन जैसे ही ये आयन का मूवमेंट इतना हो जाए कि अंदर ये माइनस सेवेंटी से माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट पहुंच जाए, ठीक है, voltage gated sodium ion channels कब खुलेंगे, माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट पर। तो ये माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट को बेटा हम थ्रेशोल्ड पोटेंशियल बोलते हैं। थ्रेशोल्ड पोटेंशियल मतलब कम से कम इतना पोटेंशियल तो चाहिए जिस पर कि voltage gated sodium ion channels खुल सके, ठीक है। तो थ्रेशोल्ड मतलब कम से कम इतना तो चाहिए, ठीक है। जैसे हर बच्चे का अपना एक थ्रेशोल्ड होता है, एक बच्चे का थ्रेशोल्ड है, उसको कोई डांट दे तो पढ़ने बैठ जाएगा कि आज तो मम्मी ने डांट दिया, आज तो मतलब पता नहीं क्या ही हो, मम्मी ने डांटा है, है ना। किसी किसी के लिए मम्मी की डांट थ्रेशोल्ड है, वो मम्मी की डांट सुनेगा और पढ़ने बैठ जाएगा। कोई कोई मम्मी की डांट का इतना आदी हो चुका होता है कि उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, मम्मी डांटे मम्मी कुछ भी कर ले, नहीं मम्मी, क्योंकि मम्मी का काम है सुबह से शाम तक पढ़ता नहीं है, पढ़ता नहीं लड़का, पढ़ता नहीं है लड़का, पढ़ता नहीं लड़का, पै-, पैसे की बर्बादी कर रखी है, घर का काम नहीं करता, घर नहीं देखता, ये वो, कैसे हम घर चलाएंगे, ऐसे ये नहीं दिखता हम इस पे कितना पैसा खर्च करें, मम्मी सुबह से शाम तक ये बोलती रहती है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा। लेकिन उस दिन मम्मी को इतना गुस्सा आया कि मम्मी ने उठाया चांटा और जड़ दिया कि तू पढ़ता कैसे नहीं है। मम्मी ने दो चार चांटे उसके जड़ दिए, तू पढ़ता नहीं है, पढ़ता पढ़ता कैसे नहीं है तू, आज पढ़ने बैठेगा, है ना। मम्मी ने उसको मार दिया। अब वो लड़का सदमे में है कि मेरी माँ जिसने इतने सालों में मुझ पर कभी हाथ नहीं उठाया, सिर्फ बोलती रहती, बोलती तो सबकी माएँ हैं, मेरी माँ भी बोलती थी, आज उसने हाथ उठा दिया मुझ पे, हाथ उठा दिया मतलब आज तो अति हो गई होगी, है ना। तो वो हाथ उठाना उस बच्चे के लिए थ्रेशोल्ड हो गया कि बोलती तो रहती थी मम्मी, बोलने के लिए तो हम आदी थे, मम्मी आप बोलो यार हमारे कान पे जू नहीं रही थी, लेकिन मम्मी ने थप्पड़ उठा दिया तो आज क्या हो गया, थप्पड़ उठाना उसके लिए थ्रेशोल्ड हो गया, थप्पड़ उठ गया, अब वो पढ़ने बैठ गया। अब वो मम्मी की जो डांट से जिसको कोई फर्क नहीं पड़ता था, थप्पड़ से उसे फर्क पड़ने लग गया। मम्मी ने अगर एक, अब मम्मी को भी समझ में आ गया कि मैं पागल हूँ जो मैं सुबह शाम तक बोलती रहती हूँ, एक चांटा जड़ा दो ये तो पढ़ने बैठ जाता है, तो मम्मी ने भी अब उसको चांटा जड़ दिया, ठीक है। तो मम्मी, अब मम्मी सीख गई है, अब मम्मी उसको बोलती नहीं है, अब मम्मी को गुस्सा तो मम्मी एक चांटा जड़ती है वो पढ़ने बैठ जाता है।
ठीक है। तो पहले जिसका थ्रेशोल्ड मम्मी की डांट था कि मम्मी की डांट से पढ़ने बैठ गया, फिर वो मम्मी की डांट का आदी हो गया, अब उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मम्मी डांटती रहे। अब मम्मी ने थप्पड़ मार दिया तो अब उसका थ्रेशोल्ड क्या हो गया है, मम्मी का थप्पड़, है ना, कि एक थप्पड़ पड़ गया और वो पढ़ने बैठ गया। फिर थोड़े दिनों बाद बेटा वो उस थप्पड़ का भी आदी हो जाता है कि क्या एक थप्पड़ ही तो मारेंगी मम्मी, और क्या, एक थप्पड़ के लिए हम रेजिस्टेंट हो चुके हैं। अब क्या हुआ, मम्मी ने भी अपनी डोज बढ़ाई कि मेरे मारने से तो इसको कोई फर्क पड़ता नहीं है, ठीक है। तो अब मम्मी ने क्या किया, मम्मी ने पापा को बताया, हाँ कुछ नया आया देवेंद्र, है ना। अब मम्मी ने पापा को बताया, पापा पापा ने तो आते फिर पापा तो बिना गालियों के बात ही नहीं करते, भजन चालू हो जाते पापा के तो, है ना, जैसी शिकायत जाएगी पापा के पास वहां से भजन चालू होंगे, है ना। तो भजन अब बच्चे के लिए बड़ी बात है कि यार आज तो पापा ने गरिया दिया है, ठीक है, तो गरिया गए हैं आज, आज हम जरूर पढ़ने बैठ जाएंगे, है ना। तो नई टेक्निक आ गई है संजना, तो नई टेक्निक आ गई पापा का गरियाना। अब पापा का गरियाना आज बहुत बड़ी बात हुई चार लोगों के सामने, तो आज वो पढ़ने बैठ गया, ठीक है। तो ये उसका थ्रेशोल्ड बढ़ता जा रहा है वहां पर, है ना। तो थ्रेशोल्ड क्या होता है, मिनिमम वो स्टिमुलस जिस पर कोई भी एक्टिविटी शुरू हो। यहां पर बेटा जो नहीं नहीं माइनस फिफ्टी फाइव नहीं होता देसी लीजेंड, माइनस सिक्सटी हम एक स्टैंडर्ड थ्रेशोल्ड मान के चलते, ठीक है। किताबों में कुछ कुछ ना माइनस फिफ्टी फाइव से माइनस सिक्सटी भी दिया है, ठीक है। तो हम लोग एक लेकर के चलेंगे माइनस सिक्सटी, ठीक है। तो थ्रेशोल्ड बेटा हम लोग तो कैसे भी, गजब एक्सप्लेनेशन ना, थैंक यू अंकुश। मैं ना कहती हूँ मैं अच्छा पढ़ाती हूँ, अब पढ़ लो बस तुम लोग, ठीक है, बस तुम लोग आके अपना परिवार बसाने लग जाते हो। तो यहाँ पर बेटा जो थ्रेशोल्ड है voltage gated sodium ion channels के खुलने के लिए वो है माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट। तो मैंने क्या बोला, थोड़ी बहुत मात्रा में तो सोडियम आयन मतलब पोटेशियम आयन बाहर जाते रहते हैं ना, थोड़ी बहुत मात्रा में आयंस का मूवमेंट होता रहता है, लेकिन जैसे ही ये इतना डिफरेंस क्रिएट हो जाए कि अंदर माइनस सेवेंटी से माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट हो जाए, वैसे ही क्या होगा बेटा, माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट पर इस एक्सोलेमा पर उपस्थित जो voltage gated sodium ion channels हैं ये खुल जाते हैं, ठीक है। Voltage gated sodium ion channels जो हैं वो खुल जाते हैं। जैसे ही बेटा voltage gated sodium ion channels खुलेंगे, क्या होगा, बाहर सोडियम बहुत ज्यादा है ना, अंदर सोडियम कम है, तो सीधी सी बात है बेटा जो सोडियम आयन है वो अपने अधिक सांद्रता से, इसके कान बहुत तेज हैं, कौन था ये, हाँ आयुष, ऐसा ही क्या, तो जैसे ही voltage gated sodium ion channels खुलेंगे, यस रोहित खुश रहो, वैसे ही क्या होगा बेटा, सोडियम आयन अपने अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ गति करेंगे, यानी कि सोडियम आयन अंदर की तरफ गति करेंगे, ठीक है, सोडियम आयन अंदर की तरफ गति करेंगे और ये इतनी गति कर लेंगे क्योंकि, और ये जो गेटेड चैनल्स होती हैं मात्र 0.5 मिली सेकेंड्स के लिए खुलते हैं। एक मिनट रुकना, ठीक है।
हाँ जी, सॉरी, है ना। तो क्या होगा बेटा, जैसे ही <laughs> रोहित, हाँ <laughs> अच्छा सब लगे हुए हैं यहाँ से, आई एम सो सॉरी, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया। तो क्या होगा बेटा, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ सोडियम आयन मूव करेंगे, ठीक है, यानी सोडियम आयन बाहर से अंदर की तरफ मूव करेंगे, बाहर से अंदर की तरफ गति करेंगे, और ये बेटा जैसे ही बाहर से अंदर की तरफ गति करेंगे, इतनी मात्र पॉइंट फाइव मिली सेकेंड के लिए दरवाजे खुलते हैं, और इस मात्र पॉइंट फाइव मिली सेकेंड में खेल हो जाता है। अंदर की तरफ बेटा ये एकदम से पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है, और बाहर की तरफ अब ये क्योंकि सोडियम आयन अंदर आ गया ना, बाहर बहुत ज्यादा सोडियम आयन की वजह से ही तो पॉजिटिवली चार्ज था, लेकिन क्योंकि बेटा सोडियम आयन अंदर आ गया तो अब अंदर की तरफ ये कैसे हो गए पॉजिटिव, और बाहर की तरफ ये कैसे हो गए निगेटिव। ये क्लियर हुआ, ठीक है। जैसे ही क्या हुआ, उद्दीपन आया, उद्दीपन आने से जो थोड़ा बहुत मूवमेंट हो रहा था पोटेशियम का बाहर, अब बेटा वो एकदम से ज्यादा हो गया, जिसकी वजह से अंदर बेटा ये माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट हो गया। जैसे ही माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट हुआ, जो कि थ्रेशोल्ड पोटेंशियल है, माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट होते ही आपके जो voltage gated sodium ion channels थे वो खुल गए। हाँ हाँ प्रवीण, ठीक है। सोडियम आयन चैनल्स के खुलते ही सोडियम आयन बाहर, क्योंकि उनकी सांद्रता बहुत ज्यादा है, करोड़ों में ज्यादा है, अंदर उनकी सांद्रता बहुत कम है, तो अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ ही एकदम से गति करते हैं, जिसकी वजह से अंदर की तरफ ये बेटा पॉजिटिवली चार्ज हो जाते हैं और बाहर की तरफ ये निगेटिव हो जाता है। बाहर कुछ अंदर, मतलब बाहर कुछ नहीं गया ऐसा जो निगेटिव हो जाए, लेकिन बाहर वो पॉजिटिव किसकी वजह से था? बाहर वो पॉजिटिव आपके सोडियम आयन की वजह से ही तो था, क्योंकि सोडियम अंदर आ गए तो बेटा बाहर वो निगेटिव हो गया। अब यहां से आपके बेटा neet में क्वेश्चन आता है, इसको हम बोलते हैं क्रिया विभव उत्पन्न होना, ठीक है, क्रिया विभव उत्पत्ति। और यही बेटा क्या है आपका एक्शन पोटेंशियल, यही है आपका तंत्रिका आवेग, ठीक है। और एक्शन पोटेंशियल को ही हम क्या बोलते हैं? तंत्रिका आवेग। तो तंत्रिका आवेग की उत्पत्ति कब होती है, ये आपके neet में क्वेश्चन आता है। तंत्रिका आवेग की उत्पन्न, उत्पत्ति होती है जब सोडियम आयन अंदर की ओर गति करते हैं तब। क्लियर हुआ ये चीज? और ये बेटा अंदर की ओर गति कब होती है, जब होती है, इसको हम बोलते हैं आपकी विध्रुवण अवस्था या डीपोलराइजेशन। इसको हम बोलते हैं बेटा विध्रुवण अवस्था या डीपोलराइजेशन। ठीक है, क्लियर है सबको? यस। विध्रुवण अवस्था क्या होती है आपका, बस अभी तक हमने जो जो पढ़ा है, जहां जहां से आपके neet में क्वेश्चन है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। ध्रुवण अवस्था आपसे आपकी neet का क्वेश्चन आता है sodium potassium pump. Sodium potassium pump क्या है? तो सोडियम पोटेशियम पंप में बेटा एक एटीपी का इस्तेमाल करके आपके तीन सोडियम बाहर जाते हैं, बदले में दो पोटेशियम अंदर आते हैं, ठीक है। दूसरा विध्रुवण अवस्था जिसमें कि आपका तंत्रिका आवेग उत्पन्न होता है। तो तंत्रिका आवेग उत्पन्न कब होता है? तंत्रिका आवेग उत्पन्न होता है जब सोडियम आयन अंदर की तरफ गति करते हैं तब, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है। अब क्या होगा बेटा, अब हम इसको अगले पार्ट में डिवाइड करेंगे। ये है आपका एक्सोलेमा यानी कि एक्सॉन झिल्ली, ठीक है। अब इस एक्सॉन झिल्ली को मैं तीन भाग में विभाजित कर रही हूँ, ए भाग, बी भाग और सी भाग, ठीक है। एक्सॉन झिल्ली तीन भाग में विभाजित हो गई, ए, बी और सी। ये जो ए भाग है बेटा, जहां पर क्या हो चुका है, अंदर की तरफ पॉजिटिव। क्यों पॉजिटिव हो चुका है? क्योंकि यहाँ पर तंत्रिका आवेग उत्पन्न हो चुका है, ठीक है। बाहर की तरफ निगेटिव।
ठीक है, ये कौन सी अवस्था है बेटा? ये है यहाँ पर अभी विध्रुवण अवस्था, यानी कि डिपोलराइजेशन। जबकि बाकी का बेटा जो आपका एक्सॉन है वहां पर अभी क्या है, वहां पर बाकी का एक्सॉन तो अभी आराम फरमा रहा है, है ना। तो बाकी के एक्सॉन में अभी ध्रुवीय अवस्था है, यानी कि ध्रुवण अवस्था है, ये अभी विश्राम अवस्था में है। तो ये दोनों भाग बेटा अभी कैसी अवस्था में है, ये पोलराइज्ड स्टेट में है, जिसको हम बोलेंगे ध्रुवीय अवस्था। ठीक है, अब बेटा जैसे मैंने आपको क्या बोला था कि इलेक्ट्रॉन्स हमेशा कहाँ से कहाँ मूव करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स हमेशा निगेटिव पोल से पॉजिटिव की तरफ मूव करते हैं, हाँ या नहीं? क्योंकि इलेक्ट्रॉन खुद भी तो निगेटिव होते हैं, तो like charges repel each other, एक जैसे चार्जेस एक दूसरे से नफरत करते हैं, है ना। तो इलेक्ट्रॉन निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाएगा। आपको पता है कि करंट की जो गति होती है वो हमेशा इलेक्ट्रॉन की गति के विपरीत दिशा में होती है। तो करंट बेटा कहाँ से कहाँ जाएगा, करंट जाता है आपके पॉजिटिव से निगेटिव, ठीक है, इसको हम बोलते हैं आई। तो करंट कहाँ से कहाँ जाएगा, करंट जाएगा आपके पॉजिटिव से निगेटिव। अब यहाँ पर मैंने क्या बोला, आपकी बॉडी में तो करंट चल रहा है ना, तो करंट बेटा पॉजिटिव से निगेटिव यानी कि ये कहाँ से कहाँ चला जाएगा, आपके यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। तो अंदर बेटा ए साइट पर जो आवेग की उत्पत्ति हुई थी, यहाँ पर आवेग उत्पन्न हुआ था ना, इसीलिए तो बेटा यहाँ पर अंदर पॉजिटिव बाहर निगेटिव हो गया था। ये आवेग बेटा अब आपका कहाँ चला जाएगा, बी साइट पर। ठीक है, अब बी साइट पर क्या होगा, जैसे ही ये आगे की तरफ गति करेगा, बी साइट पर क्या होगा, ये था आपका ए, ए साइट बेटा वापस से आपका ध्रुवण अवस्था में आ जाएगा और बी साइट बेटा आप कैसा हो जाएगा, अंदर की तरफ पॉजिटिव बाहर की तरफ निगेटिव। ठीक है, ए साइट वापस से कैसा आ जाएगा, ए वापस से अपना ध्रुवण अवस्था में आ जाएगा, तो इसको हम बोलेंगे पुनः ध्रुवण अवस्था में या पुनः ध्रुवीय अवस्था में ए साइट आ जाएगा। और बी साइट बेटा आपका ध्रुवीय अवस्था में या विध्रुवीय अवस्था में आ जाएगा, विध्रुवण अवस्था में आ जाएगा। और सी अभी भी आराम फरमा रहा है, उसको कोई अता पता ही नहीं है कि आगे से क्या आने वाला है, है ना। तो ये बेटा अभी भी ध्रुवण अवस्था में है। ये क्लियर है ना सबको? ठीक है, अब ये बेटा वापस से हाइपर पोलराइज होता है, उसके लिए क्या होता है, यहाँ पर पुनः ध्रुवीकरण क्यों होता है, पुनः ध्रुवीकरण होता है बेटा 0.5 सेकेंड। अब इसको मैं आपको एक ग्राफ से समझा सकती हूँ, उस ग्राफ को हम कुछ ऐसे देखते हैं। ठीक है, ये है आपका minus seventy milli volt, minus sixty, ऐसे करते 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 यहाँ पे fifty, forty, thirty, twenty, ten, zero. ठीक है, फिर यहाँ से शुरू हो जाएगा plus ten, plus twenty, plus thirty plus forty. मैंने क्या बोला, माइनस सेवेंटी पर आपका जो न्यूरॉन था वो विश्राम अवस्था में यानी कि ध्रुवण अवस्था में है, और ये माइनस सिक्सटी तक तो चलता रहता है धीरे धीरे, ठीक है। क्यों धीरे धीरे चलता रहता है? क्योंकि थोड़े बहुत आयंस तो अंदर बाहर हो रहे हैं, लेकिन जैसे ही बेटा ये माइनस सिक्सटी पर पहुंचेगा एकदम से क्या होगा, आपके सोडियम आयन अंदर आएंगे, और सोडियम आयन अंदर आने की वजह से, सोडियम आयन अंदर आने की वजह से बेटा ये पूरा क्या दिखा रहा है, ये पूरा दिखा रहा है आपका विध्रुवण अवस्था, ये दिखा रहा है आपका विध्रुवण अवस्था यानी कि डीपोलराइजेशन, ठीक है। अब डीपोलराइजेशन हो गया। ये मैंने क्या बोला, कितनी देर के लिए खुलते हैं आपके सोडियम आयन चैनल्स? खुलते हैं मात्र पॉइंट फाइव मिली सेकेंड्स के लिए, ठीक है। और मात्र पॉइंट फाइव मिली सेकेंड में ये इसको माइनस सिक्सटी से प्लस थर्टी तक पहुंचा देते हैं। मात्र पॉइंट फाइव सेकेंड्स में इतने ज्यादा सोडियम आयन अंदर आ जाते हैं कि ये माइनस सिक्सटी से सीधा प्लस थर्टी पहुंच जाते हैं, ठीक है। जैसे ही प्लस थर्टी पहुंचते हैं क्या होता है बेटा, अब यहाँ पर voltage gated potassium ion channels खुलेंगे, ठीक है, और वोल्टेज गेटेड पोटेशियम आयन के खुलते हैं, और ये बेटा खुलते हैं लगभग एक से डेढ़ मिली सेकेंड्स के लिए, यानी कि थोड़े से लंबे समय के लिए, जिसकी वजह से क्या होगा बेटा, जिसकी वजह से आपका पोटेशियम आयन एकदम से बाहर की तरफ भागेगा। क्या होगा, पोटेशियम आयन बाहर जाएगा। पोटेशियम आयन के बाहर जाते ही बेटा अंदर जो पॉजिटिविटी थी, अब अंदर से पॉजिटिव आयन बाहर जा रहा है ना, तो अंदर वापस से निगेटिव होगा कि नहीं होगा, तो ये बेटा वापस से निगेटिविटी की तरफ चल देता है। और चलते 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 मैंने क्या बोला, ये थोड़े लंबे समय के लिए खुलते हैं, है ना, थोड़े लंबे समय के लिए क्योंकि ये खुलते हैं इसलिए यहाँ पर थोड़ी ज्यादा मात्रा में सोडियम आयन बाहर चला जाता है। इतना ज्यादा बाहर चला जाता है कि जो माइनस सेवेंटी था ये माइनस सेवेंटी से माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट तक आ जाता है, जिसको हम बोलते हैं बेटा अति ध्रुवण अवस्था या हाइपर पोलराइज्ड स्टेट। तो ये माइनस नाइन्टी तक बेटा आ जाता है, इसको हम बोलते हैं, ये आपका माइनस सेवेंटी है ना, इसको बेटा हम बोलते हैं क्या, अति ध्रुवण अवस्था या अति ध्रुवीय अवस्था या हाइपर पोलराइज्ड स्टेट, ठीक है। और इस हाइपर पोलराइज्ड स्टेट को सही करने के लिए क्या होता है, यहां पर बेटा आपके सोडियम पोटेशियम पंप चालू हो जाते हैं। क्या होता है, यहाँ पर आपके सोडियम पोटेशियम पंप शुरू हो जाते हैं, और सोडियम पोटेशियम पंप के शुरू होते ही ये क्या कर रहा है, ये खूब सारा सोडियम बाहर निकाल रहा है। दो ही दो पोटेशियम अंदर ला रहा है, तीन तीन सोडियम बाहर निकाल रहा है, जिसकी वजह से बाहर करोड़ों पॉजिटिव, अंदर करोड़ों निगेटिव बढ़ जाते हैं। और क्या होता है बेटा, ये वापस से अपने माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पर, यानी कि विश्राम अवस्था पर आ जाता है। यहाँ तक क्लियर हुआ? तो ये हो गई बेटा विध्रुवण अवस्था, सॉरी पुनः ध्रुवण अवस्था, रिपोलराइज्ड स्टेट, पुनः ध्रुवीय अवस्था, जिसको हम बोलेंगे रिपोलराइज्ड स्टेट। अब यहाँ से बेटा कौन सा क्वेश्चन आपके neet में बनता है, तो वो ये बनता है कि आवेग की उत्पत्ति के समय जो तंत्रिका झिल्ली है उस पर कौन-कौन से आवेग किस-किस क्रम में रहते हैं। तो हमने क्या देखा, पहले बेटा आवेग कैसा था आपकी तंत्रिका झिल्ली पर या तंत्रिकाक्ष झिल्ली पर। पहले आपकी तंत्रिकाक्ष झिल्ली बेटा कैसी थी, पहले आपकी तंत्रिकाक्ष झिल्ली जिसको कि हम बोलते हैं एक्सोलेमा, पहले तो थी बेटा ये निगेटिव, ठीक है, पहले कैसी थी, पहले थी ये निगेटिव, फिर कैसी हुई पॉजिटिव, और फिर से कैसी हो गई निगेटिव। ये बेटा प्लीज इस ग्राफ को आप लोग एक बार, अ, स्क्रीनशॉट ले लो या समझ लो एक बार वापस से। यस, क्लियर है सबको? किसी को ये स्क्रीनशॉट लेना तो ले लो। यहाँ से आपका क्वेश्चन आता है जो मैंने आपको अभी आगे लिख करके दिया, 78.56% रिजल्ट आ गया। सबको क्लियर? रिजल्ट देख देख करके आ रहे हो ऐसा? ट्वेल्थ वालों लड्डू खरीद लो सरस्वती माता के लिए, सही बात है। चलिए आगे बढ़े। यस, 88, 94, 88, सबका 80 प्लस है। Thank you Sachin.
यस, तो सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ। अब neet पर फोकस कर लो, टेंशन खत्म हो गई हो तो। डीपोलराइजेशन स्टेज में कितना होता है पोटेंशियल? बेटा डीपोलराइजेशन स्टेट में मैंने बताया ना, डीपोलराइज स्टेट में वो प्लस थर्टी तक पहुंच जाता है। किसी किसी बुक में प्लस थर्टी से प्लस फोर्टी फाइव की रेंज भी दी हुई है, ठीक है। चलिए ninety four, very good, ninety three point six six, motivation वाला मैम रिपीट। देखो अब मैंने सब पढ़ा दिया जो मुझे पढ़ाना था, अब बस मैं वो बता रही हूँ neet में यहाँ से क्या क्या है। तो जल्दी से बेटा एक बार देख लेते हैं हमने यहाँ पे क्या है, ये यहाँ से वहाँ क्यों हो जाता है। हाँ ठीक है, तो यहाँ तक अभी तक हमने जो भी पढ़ा neet में क्या क्या है एक बार हम वो देखते हैं। एक तो आया बेटा आपका निसल के कण किससे बने हैं, तो निसल के कण आपके राइबोसोम और आरईआर से बने हैं, पहली चीज जो कि neet के हिसाब से इंपॉर्टेंट है एक, ठीक है। फिर दूसरी चीज बेटा हमने क्या देखी neet के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, आपके ध्रुवों की संख्या के आधार पर न्यूरॉन कितने प्रकार के होते हैं। ये बेटा मैच दी फॉलोइंग टाइप्स में आते हैं, ठीक है, कि सही सुमेलित कीजिए, है ना, कोई फेल नहीं हुआ है अमर <laughs> कुछ भी, ठीक है। चलिए तो ये बेटा दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुआ। तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा हुआ आपका ये माइलिन आच्छद कौन बनाता है, तो माइलिन आच्छद बनाते हैं आपके ओलिगोडेंड्रोसाइट्स और श्वान कोशिकाएं। ओलिगोडेंड्रोसाइट्स केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में बनाते हैं, जबकि श्वान कोशिकाएं बेटा आपके परिधीय तंत्रिका तंत्र में बनाती हैं। तीसरी चीज। चौथी चीज बेटा, और मैंने आपको ये भी बताया कि चाहे माइलिन आच्छद बने या ना बने, प्रत्येक तंत्रिकाक्ष के ऊपर ये कोशिकाएं उपस्थित होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन बेटा जो यहाँ पे मैंने आपको बताया था चौथा, सोडियम पोटेशियम पंप से आया है। तो सोडियम पोटेशियम पंप क्या करता है, ये एक एटीपी का इस्तेमाल करके तीन सोडियम बाहर निकालता है और दो पोटेशियम को अंदर लाता है, ठीक है। हिन्दी Medium का बैच कब से आएगा नहीं बताऊंगी मैं, क्योंकि मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन बेटा यहाँ से जो आता है वो आता है आपका तंत्रिका आवेग की उत्पत्ति कब होती है। तंत्रिका आवेग की उत्पत्ति होती है जब बहुत सारी मात्रा में सोडियम आयन अंदर आता है, ठीक है। तो तंत्रिका आवेग की उत्पत्ति करता है सोडियम आयन का अंदर आना। और आखिरी क्वेश्चन बेटा जो इस भाग से बनता है वो बनता है आपका कि तंत्रिका झिल्ली पर चार्ज कौन कौन सा होता है। तो पहले तो बेटा वो ऋणात्मक आवेशित होती है, पहले ये तो मैं ये नहीं समझ में आया होगा शायद से, है ना, पहले ऋणात्मक आवेशित, फिर धनात्मक आवेशित और पुनः ऋणात्मक आवेशित, ठीक है। ये बेटा इतने क्वेश्चंस आपके neet में आ चुके हैं, यहां से इतने ही क्वेश्चंस आते हैं। क्लियर है? यस पवार, मैराथन क्लास कब होगी बेटा? अभी तो नहीं पता, अभी तो जो है उतना चल रहा है। पूरे इंडिया के टॉपर यही है, सही बात है आयुष। यहाँ तक सबको क्लियर है? एक बार मुझे थम्स अप कर दो, ठीक है। और जो बोलेगा ना मैडम रिपीट, तो आपसे मेरे हाथ जोड़ के बेटा प्रार्थना रहेगी कि थोड़ा सा वीडियो को पीछे ले जाओ और तुम लोग रिपीट करो। सारी मेहनत मैं क्यों करूं मैडम, आप रिपीट कर दो। मैडम, मैडम क्यों करें रिपीट भैया, तुम जाओ ना पीछे, पीछे जाकर के तुम रिपीट करके आओ, ठीक है। चलिए डन, बाकियों को क्लियर हो गया है?
प्रवीण ये क्या चल रहा है? थम्स अप, यस, चमका, हाँ बूझे, बुझ गए मैम, हाँ यस। चलिए अब बढ़ते हैं बेटा आगे। अब हम पढ़ते हैं सिनैप्स के बारे में। सिनैप्स क्या होते हैं? तो सिनैप्स बेटा जंक्शन बिटवीन टू न्यूरॉन्स, दो न्यूरॉन के बीच की संधि को हम सिनैप्स बोलते हैं। दो न्यूरॉन के बीच संधि को बेटा हम सिनैप्स बोलते हैं, ठीक है, पहली चीज। अब सिनैप्स आपके दो तरीके के होते हैं। पहले हो गए बेटा आपके विद्युतीय सिनैप्स, इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिकल सिनैप्स। neet में आ चुका है इसलिए गौर करके सुन लें, और शायद पिछली साल ही आया है यहाँ से क्वेश्चन, 2022 में आया है, ठीक है, neet 2022। दूसरे हो गए बेटा आपके केमिकल सिनैप्स यानी कि रासायनिक सिनैप्स। ये हो गए आपके रासायनिक सिनैप्स और ये हो गए आपके विद्युतीय सिनैप्स। क्या होते हैं इनमें, क्या होता है, कैसे होता है, जरा उस पर भी हम बात करते हैं। देखेंगे संजना, जो बैच मुझे मिलेगा मैं उसमें पढ़ाऊंगी। मैम ऐसे नोट क्या है? किशन गोदारा, बेटा एक बार शरीर द्रव्य एवं परिसंचरण वाले अध्याय में जाओ, आपको पता लग जाएगा क्या है। ये बेटा एक तंत्रिकाक्ष का सिरा है और ये आपके अगले न्यूरॉन का द्रुमाक्ष है, ठीक है। दो कोशिका या दो न्यूरॉन के बीच की संधि को हमने क्या बोला बेटा? दो न्यूरॉन के बीच की संधि को हमने बोल दिया सिनैप्स, ठीक है। अब यदि प्री सिनैप्टिक और पोस्ट सिनैप्टिक, चलो इसको हम ऐसे समझते हैं, रुक जाओ अभी इसको छोड़ देते हैं, ये आपको मैं बाद में समझाती हूँ। आगे बढ़ते हैं। ये आपका एक न्यूरॉन का तंत्रिकाक्ष सिरा है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं अग्र सिनैप्टिक झिल्ली या प्री सिनैप्टिक मेम्ब्रेन। अग्र सिनैप्टिक झिल्ली, और यहाँ पे बेटा हो गई आपकी पश्च सिनैप्टिक झिल्ली, ठीक है, ये हो गई आपकी पोस्ट सिनैप्टिक मेम्ब्रेन।
और ये है आपकी बेटा प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन। इन दोनों के बीच में ये जो खाली जगह है इसको बेटा हम बोलते हैं सिनेप्टिक दरार। इसको हम बोलते हैं सिनेप्टिक दरार या सिनेप्टिक क्लेफ्ट, ठीक है। और ये तीनों मिलकर के बेटा बनाती हैं आपका सिनेप्स, ठीक है। तो एक सिनेप्स में क्या होगा, एक अग्र सिनेप्टिक झिल्ली होगी जो ऊपर वाला न्यूरॉन बना रहा है, और दूसरी पश्च सिनेप्टिक झिल्ली जो अगला न्यूरॉन बना रहा है, और इन दोनों के बीच में खाली स्पेस सिनेप्टिक दरार, ठीक है। यदि बेटा ये सिनेप्टिक दरार बहुत छोटी है, ठीक है, यदि सिनेप्टिक दरार बहुत छोटी है तो, या यूं कह लो कि सिनेप्टिक दरार बहुत कम है, ठीक है, तो बेटा वो बनाते हैं आपके इलेक्ट्रिकल सिनेप्स। और जहां कहीं भी सिनेप्टिक दरार बड़ी होती है या उनके बीच की दूरी ज़्यादा होती है, वहां पर बेटा होते हैं आपके केमिकल सिनेप्स, ठीक है। यहाँ पर बेटा क्या होगा, आपके इलेक्ट्रिकल सिनेप्स में प्री सिनेप्टिक और पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन के बीच में जो दरार है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको अंतराली संधि यानी कि गैप जंक्शंस देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलेंगे यहाँ पे आपको? गैप जंक्शंस, जिनके बारे में बेटा हमने कहाँ पढ़ा था, इनके बारे में हमने पढ़ा था आपके कोशिका सॉरी ऊतक वाले अध्याय में, उपकला ऊतक में हमने पढ़ा था गैप जंक्शंस, टाइट जंक्शंस और आपके एडहेरिंग जंक्शंस, ठीक है। तो गैप जंक्शंस हैं, यहाँ पे बहुत छोटी सी जगह दोनों के बीच में, तो जो भी आपका बेटा तंत्रिका आवेग आ रहा था वो एज इट इज आगे भी कूद जाएगा, ठीक है। इस गैप जंक्शन से वो तंत्रिका आवेग आगे चला जाएगा। लेकिन केमिकल सिनेप्स में बेटा क्योंकि यहाँ पर सिनेप्टिक दरार बड़ी है ना, तो यहाँ पर बेटा हमें कुछ रसायनों की जरूरत पड़ती है, और उन रसायन का नाम है तंत्रिका संचारी, जिनको कि हम बोलते हैं बेटा न्यूरोट्रांसमीटर्स। तो यहाँ पर बेटा हमें न्यूरोट्रांसमीटर्स जैसे रसायनों की जरूरत पड़ती है, इसलिए बेटा हम इनको क्या बोलते हैं, रासायनिक सिनेप्स, ठीक है। यहाँ पर न्यूरोट्रांसमीटर्स की जरूरत पड़ती है। क्या होता है देखो, ये आपका अग्र सिनेप्टिक झिल्ली है, इसके अंदर छोटे छोटे सिनेप्टिक वेसाइकल्स होते हैं, ठीक है। ये क्या है आपके सिनेप्टिक वेसाइकल्स, सिनेप्टिक पुटिकाएं, ठीक है। और इन्हीं वेसाइकल्स के अंदर बेटा आपके ये तंत्रिका संचारी पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं यहाँ पर आपके ये तंत्रिका संचारी यानी कि न्यूरोट्रांसमीटर्स इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे ही बेटा आपका तंत्रिका आवेग इस सिनैप्स तक पहुंचता है, जैसे ही आपका जो तंत्रिका आवेग है वो इस अग्र सिनैप्टिक झिल्ली तक पहुंचेगा, वैसे ही क्या होता है यहां पर बेटा आपके voltage gated calcium ion channels खुले होते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपके voltage gated calcium ion channels, ठीक है। तो अभी तक हमने वोल्टेज गेटेड सोडियम और पोटेशियम पढ़े थे। Voltage gated calcium ion channels कहां पर उपस्थित होते हैं आपके अग्र सिनैप्टिक झिल्ली पर। जैसे ही बेटा शिवी कितने चैप्टर बचे हैं, परसों रसायन होगा, उसके बाद मानव जनन और जनन स्वास्थ्य, बाकी आपका सब कंप्लीट हो चुका है zoology में। तो जैसे ही आपका आवेग बेटा प्री सिनैप्टिक झिल्ली तक पहुंचेगा, वैसे ही क्या होगा, voltage gated calcium ion channels ये खुल जाएंगे और इनके खुलते ही बेटा क्या होगा, कैल्शियम आयंस बाहर से अंदर की तरफ गति करेंगे। कैल्शियम आयंस ये अंदर की तरफ गति करेंगे, ठीक है। और कैल्शियम आयंस के अंदर की तरफ गति होने से क्या होगा कि ये जो सिनैप्टिक झिल्लियां पीछे की तरफ उपस्थित हैं इनको आगे की तरफ भेजा जाएगा, ठीक है। और ये आकर के बेटा अग्र सिनैप्टिक झिल्ली से मिल जाएंगी। जैसे ये अग्र सिनैप्टिक झिल्ली से मिलेंगी ये बेटा पुटिकाएं फट जाएंगी और इनके फटते ही तंत्रिका संचारी इस दरार में मुक्त हो जाएंगे। इस दरार में मुक्त होते ये तैरते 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 आकर के अपने ये ग्राही हैं तंत्रिका संचारी के, ये रिसेप्टर्स हैं, ये आकर के अपने रिसेप्टर्स से जुड़ेंगे और रिसेप्टर्स से जुड़ते ही बेटा जो भी मैसेज वो लेकर के आए हैं वो मैसेज आपका पश्च सिनैप्टिक झिल्ली तक पहुंच जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं? मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि यहाँ पर बेटा बात नहीं होगी, ठीक है। प्लीज बात करनी तो कहीं और चले जाओ, बहुत सारे चैनल से बहुत सारी क्लासेस चल रही हैं, तुम कहीं भी चले जाओ, यहाँ पर प्लीज बात मत करो प्लीज, ठीक है। अब यहाँ तक क्लियर है, वापस से रिपीट कर रही हूँ। केमिकल सिनैप्स में हम केमिकल्स की मदद कर लेते हैं, उन केमिकल्स को हम न्यूरोट्रांसमीटर्स बोलते हैं, तंत्रिका संचारी, जो कि सिनैप्टिक वेसिकल्स में उपस्थित होते हैं। जैसे ही आपका आवेग अग्र सिनैप्टिक झिल्ली तक पहुंचता है, ये voltage gated calcium ion channels खुल जाते हैं, जिसकी वजह से बेटा आपका ये कैल्शियम आयन अंदर आता है। हाँ, एनेस्थीसिया देने से क्या होता है बेटा? एनेस्थीसिया देने से ना voltage gated sodium ion channels block हो जाते हैं। Voltage gated sodium ion channels block होने की वजह से बेटा सोडियम आयन अंदर नहीं आता, सोडियम आयन अंदर नहीं आता तो कोई स्टिमुलस जनरेट नहीं होता और आपकी बॉडी सुन्न हो जाती है। ठीक है तौफीक आलम, हाँ जब आप लोग एमबीबीएस में पहुंचोगे ना तो वहां पर बेटा ये एनेस्थीसिया का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना था आपका एमबीबीएस सेकेंड ईयर का। ठीक है, तो एनेस्थीसिया देने से ये होता है, फिलहाल हम उस पर बात नहीं करते। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सबको? कैल्शियम आयन चैनल खुलेंगे, वो क्या करेंगे, इन सिनेप्टिक पुटिकाओं को धक्का देंगे, अग्र सिनेप्टिक झिल्ली से मिला देंगे। जैसे ये सिनेप्टिक पुटिकाएं अग्र सिनेप्टिक झिल्ली से मिलेंगी ये फट जाएंगी, इनके फटने से इनके अंदर जो भी आपका न्यूरोट्रांसमीटर था वो आपके सिनेप्टिक दरार में रिलीज हो जाएगा। सिनेप्टिक दरार में रिलीज होते ही वो आगे चल के अपने ग्राही जो कि पश्च सिनेप्टिक झिल्ली पर उपस्थित हैं वहां पर आकर के जुड़ जाएंगे। वर्टिब्रल कॉलम और स्पाइनल कॉर्ड में क्या डिफरेंस है? हाय हाय, स्पाइनल कॉर्ड बेटा तंत्रिका तंत्र है, स्पाइनल कॉर्ड आपका अंग है, वर्टिब्रल कॉलम आपकी अस्थियां हैं जो कि स्पाइनल कॉर्ड को चारों तरफ से घेरी हैं। जैसे आपका ब्रेन है, ब्रेन आपका एक अंग है, ब्रेन के चारों तरफ आपका कपाल है ना, कपाल अस्थि है। इसी तरीके से बेटा स्पाइनल कॉर्ड मेरु रज्जु बेटा आपका एक अंग है और ये मेरु रज्जु चारों तरफ से आपके किससे ढका हुआ है? वर्टिब्रल कॉलम यानी कि आपके कशेरुक दंड से। ठीक है, चलो क्लियर, आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पे बेटा दो तरीके के न्यूरोट्रांसमीटर्स हो सकते हैं, मैं सिर्फ वर्बली बता रही हूँ, एनसीईआरटी में इसका जिक्र नहीं है। न्यूरोट्रांसमीटर्स एक होते हैं बेटा आपके एक्साइटेटरी। एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर्स क्या करते हैं, ये पश्च सिनेप्टिक झिल्ली पर आकर के जुड़ते हैं और यहाँ पे सोडियम आयन चैनल्स को खुलवाते हैं, और जैसे ही सोडियम आयन चैनल खुलेगा वही स्टिमुलस जनरेट हो जाएगा, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा तो वो आगे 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 बढ़ता रहेगा। अगर यहाँ पे इनहिबिटरी टाइप का न्यूरोट्रांसमीटर है, यस आदित्य सोनी, इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर क्या करते हैं, ये मैसेज को रोकते हैं कि बस अब आगे नहीं भेजना है। तो इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर यहाँ आकर के पोटेशियम आयन चैनल्स खुलवाते हैं। पोटेशियम आयन चैनल्स के खुलने से यहाँ पर अति ध्रुवीय अवस्था हो जाती है, यानी कि हाइपर पोलराइज्ड स्टेट हो जाती है। और उस हाइपर पोलराइज्ड स्टेट को क्रिएट करने के बाद यहाँ पर सोडियम पोटेशियम पंप चालू हो जाएगा पश्च सिनेप्टिक झिल्ली पर, और पश्च सिनेप्टिक झिल्ली उसको हाइपर पोलराइज्ड स्टेट को वापस से पोलराइज्ड यानी कि विश्राम अवस्था में ले आती है। क्लियर हुआ? यस आदित्य सोनी, क्लियर है बेटा? दो तरीके के न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं, एक्साइटेटरी और इनहिबिटरी। एनसीईआरटी में इसका जिक्र नहीं है इसलिए मैं नहीं बता रही हूँ। एक्साइटेटरी इनहिबिटर्स आपके, सॉरी, एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर्स आपकी पश्च सिनेप्टिक झिल्ली पर आकर के क्या करते हैं, डीपोलराइजेशन कराते हैं, यानी कि विध्रुवण करवाते हैं। विध्रुवण होगा मतलब कि एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो गया, आवेग उत्पन्न हो गया, तो ये आवेग आगे भी जाएगा। वहीं बेटा जो आपके इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, जो आपके संदमक तंत्रिका संचारी हैं वो आपकी पश्च सिनैप्टिक झिल्ली पर आकर के अति ध्रुवण अवस्था क्रिएट करेंगे, यानी कि हाइपर पोलराइज्ड स्टेट क्रिएट करेंगे। और हाइपर पोलराइज्ड स्टेट क्या करेगा, उसको नॉर्मल करने के लिए क्या चालू हो जाएगा आपका सोडियम पोटेशियम पंप, और सोडियम पोटेशियम पंप उसको वापस से विश्राम अवस्था में ले आएगा, यानी कि अब वो तंत्रिका मतलब अब वो आगे आगे की तरफ नहीं जाएगा। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, आगे हम शुरू करते हैं अपना तंत्रिका तंत्र। न्यूरल सिस्टम बोल लो या नर्वस सिस्टम बोल लो, एक ही बात है। अब मानव तंत्रिका तंत्र में बेटा दो भाग होते हैं। एक हो गया आपका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसको हम बोलते हैं बेटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम। एक हो गया आपका परिधीय तंत्रिका तंत्र, जिसको हम बोलते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ठीक है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में आते हैं बेटा आपके मस्तिष्क और मेरुरज्जु, यानी कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। वहीं परिधीय तंत्रिका तंत्र में आता है बेटा आपका स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, जिसे हम बोलते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। और दूसरा हो गया आपका सोमैटिक को क्या बोलते हैं, सोमैटिक नर्वस सिस्टम को हिंदी में क्या बोलते हैं, सोमैटिक नर्वस सिस्टम, कंकालीय तंत्रिका तंत्र क्या बोलते हैं बेटा सोमैटिक को, एक बार हिंदी में कोई बता देगा। गुड आफ्टरनून संगीता, बड़ा लेट नहीं आए हो। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र फिर दो तरीके के होते हैं बेटा आपका, अनुकंपी और परानुकंपी।
अनुकंपी को हम बोलते हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, जो कि आपके इमरजेंसी में चालू होता है। अपरानुकंपी यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, जो आपकी विश्राम अवस्था में रहता है। तो अनुकंपी में यहाँ पे स्टार बना के लिख देती हूँ, ये आपातकालीन अवस्था में काम करता है। ठीक है, इसको क्या बोलेंगे? कायिक। Thank you Praveen, this is कायिक तंत्रिका तंत्र। हाँ, कायिक तंत्रिका तंत्र आपका हो गया ये सोमैटिक नर्वस सिस्टम। ठीक है, अब इसी परिधीय तंत्रिका तंत्र में आपकी तंत्रिकाएं भी आती हैं, इसी में आपकी तंत्रिकाएं आती हैं, ठीक है, जिनको हम बोलते हैं नर्व फाइबर्स। अब ये तंत्रिकाएं कितने प्रकार की हो सकती हैं, इन पर हम बात कर लेते हैं। तंत्रिकाएं जो हैं बेटा आपकी, ये तंत्रिकाएं आपकी दो तरीके की हो सकती हैं, संवेदी जिनको हम बोलते हैं सेंसरी न्यूरॉन्स, या हो गए बेटा ये आपके चालक या प्रेरक न्यूरॉन्स इनको हम बोलते हैं, ये हो गए आपके मोटर न्यूरॉन्स। ठीक है, संवेदी न्यूरॉन्स बेटा कौन से होते हैं? संवेदी न्यूरॉन्स जो कि आपके संवेदी अंग से आवेग को आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक लेकर के जाते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक लेकर जाते हैं, किसको? आवेग को। वहीं बेटा आपके परिधीय चालक कौन से होते हैं? जो कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से मैसेज को आपके संवेदी अंग तक लेकर आते हैं। ठीक है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से आवेग को कहाँ लेकर के आते हैं? आपके संवेदी अंगों तक लेकर आते हैं। ठीक है, वहीं बेटा कुछ आपके मिक्स्ड टाइप के न्यूरॉन्स भी होते हैं। मिक्स्ड टाइप के न्यूरॉन्स ऐसे होते हैं जो कि संवेदी भी होते हैं और आपके चालक भी होते हैं। ठीक है, अब आपके बेटा ये जो तंत्रिका है इनको हम न्यूरॉन्स ही लिख देते हैं। यहाँ पे दो तरीके के न्यूरॉन्स हो गए आपके, सेंसरी और मोटर, या दो तरीके के नर्व फाइबर्स हो गए। इसी तरीके से बेटा एक और तरीके से हम इनको विभाजित करते हैं, वो है आपका <clears throat> न्यूरॉन्स या तंत्रिकाएं, फाइबर्स जो हैं आपके तंत्रिकाएं, हम इनको नर्व फाइबर्स लिखेंगे, न्यूरॉन्स ना लिख करके नर्व फाइबर्स लिख देते हैं। ठीक है, ठीक है, ये हो गए बेटा आपके कपाली तंत्रिकाएं, जिनको हम बोलते हैं क्रेनियल नर्व फाइबर्स, और ये होती हैं बारह जोड़ी। ठीक है, पहले के ज़माने में यहाँ से क्वेश्चन आते थे, अब नहीं आते हैं। ठीक है, दूसरी हो गई आपकी मेरु रज्जु तंत्रिकाएं, जिनको हम बोलते हैं रज्जु स्पाइनल नर्व फाइबर्स, और ये बेटा आपके इकतीस जोड़ी होती हैं। कितनी होती हैं? इकतीस। आठ होती हैं आपकी सर्वाइकल यानी कि ग्रीवा, बारह हो गई थोरेसिक, आ, उसके बाद फिर बेटा आपकी लंबर हो गई पाँच जोड़ी, सैक्रल हो गई पाँच जोड़ी, कॉक्सीजल हो गई बीस एक। ठीक है, तो ये हो गई बेटा आपकी स्पाइनल नर्व्स। ठीक है, आपकी क्रेनियल कितनी होती है? बारह जोड़ी। ये बारह जोड़ी के बेटा पहले नाम आते थे, जिनको याद करने का हम एक तरीका बताते थे, ऊटा फैगवा। पहले यहाँ से क्वेश्चन आया करते थे, अब नहीं आते हैं बेटा। ठीक है, ophthalmic, oculomotor, sorry olfactory, optic, oculomotor, फिर trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal accessory और हाइपोग्लोसल। ठीक है, ये आपके बारह नाम थे, बारह नाम होते हैं। फिलहाल ये आपके सिलेबस में नहीं है। फिर इनको, हाँ, आउट ऑफ एनसीईआरटी अंकुश बिल्कुल सही है। फिर इनको याद करने का भी एक तरीका हुआ करता था कि कौन सी आपकी सेंसरी है, कौन सी आपकी मोटर है। तो उसको याद करने का तरीका कुछ ऐसा होता था, some says money matters but my brother says big books matter more. तो ये इसको याद करने का तरीका होता था। ठीक है, सम सेज, कोई तो कहता है कि पैसा मायने रखता है, लेकिन मेरे भैया कहते हैं, मेरे बड़े भैया कहते हैं कि आ, अच्छी किताबें, बिग बुक्स मैटर मोर, बड़ी किताबें ज़्यादा मायने रखती हैं, है ना। तो एस से था सेंसरी, एम से थी मोटर, बी से थी बोथ, जो कि सेंसरी भी है और मोटर भी है। फिलहाल ये हम बात नहीं करेंगे, this is out of NCERT. ठीक है, इस पर अभी हम बात नहीं करेंगे। अब एनसीईआरटी की बात करें बेटा तो वापस से इस पर आ जाते हैं। एनसीईआरटी में जो आपका ये तंत्रिका तंत्र लिखा है, इसमें बेटा आपका कायिक तंत्रिका तंत्र आपकी कंकाली पेशियों पर काम करता है। किस पर? कंकाली पेशियों पर काम करता है। जबकि आपका स्वायत्त तंत्रिका तंत्र बेटा आपकी ये आपकी चिकनी एवं हृदय पेशियों पर काम करता है। ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, को नियंत्रित करता है।
ठीक है, एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। अब बढ़ते हैं बेटा आगे। आपको केवल और केवल केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पढ़ना है और इसमें भी आपकी एनसीईआरटी में केवल और केवल मस्तिष्क का जिक्र है, बाकी किसी का जिक्र नहीं है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। हम बात करते हैं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की, यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम की, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे आपके मस्तिष्क की, यानी कि ब्रेन। दूसरा हो गया आपका स्पाइनल कॉर्ड। बच्चे अक्सर कंफ्यूज रहते हैं स्पाइनल कॉर्ड, नोटोकॉर्ड और वर्टिब्रल कॉलम। ठीक है, ये तीनों चीज। आज सुबह ही मेरे पास एक बच्चे का मैसेज आया, मैडम शेखर है क्या क्लास में? यस, चालक से बालक सो गया, क्यों रो नहीं रहे तुम, बस यही दुआ मनाते रहो कि बालक रोता रहे यार, यार उसको शांति की जिंदगी जीने दो। चलो, तो स्पाइनल कॉर्ड बेटा जो होता है आपका, ये स्पाइनल कॉर्ड, आज सुबह शेखर है क्या क्लास में या नहीं है? हाँ हाँ जी, तो शेखर का सुबह मैसेज आया, मैडम नोटोकॉर्ड और स्पाइनल कॉर्ड एक ही चीज होती है क्या? नहीं। फिर अभी एक बच्चे ने मुझसे पूछा, राज ने पूछा, मैडम स्पाइनल कॉर्ड और वर्टिब्रल कॉलम एक ही चीज होती है क्या? चलो मैं यहाँ पर आपको एक चीज पहले ही क्लियर कर देती हूँ, बच्चों के डाउट्स हैं इसलिए। आपकी स्पाइनल कॉर्ड, नोटोकॉर्ड और वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, नोटोकॉर्ड तो नोटोकॉर्ड ही होती है, इसको कुछ और नहीं बोलते हैं, पृष्ठ रज्जु भी बोल सकते हैं। स्पाइनल कॉर्ड हो गई बेटा आपकी मेरु रज्जु, और वर्टिब्रल कॉलम हो गया आपका कशेरुक दंड। ठीक है, तो पहली बात तो बेटा नोटोकॉर्ड से ही आपकी स्पाइनल कॉर्ड बनी है, पहली बात। ठीक है, नोटोकॉर्ड प्रारंभिक भ्रूणीय अवस्था में पाई जाती है, किसमें? सॉरी, नोटोकॉर्ड से वर्टिब्रल कॉलम बनी है। प्रारंभिक भ्रूणीय अवस्था में क्या पाई जाती है बेटा आपकी नोटोकॉर्ड। ठीक है, यही नोटोकॉर्ड बाद में आकर के कशेरुक दंड का निर्माण करती है। यही नोटोकॉर्ड बाद में भ्रूणीय अवस्था में ही कशेरुक दंड का निर्माण करती है। ठीक है, इसी नोटोकॉर्ड से बाद में आपका जो रीढ़ की हड्डी है बेटा वो बनती है। ठीक है, दूसरी चीज स्पाइनल कॉर्ड क्या है? स्पाइनल कॉर्ड बेटा आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का एक भाग है। ठीक है, ये आपका ब्रेन है। अब यहाँ पे एक और चीज समझो आप, कि जो स्पाइनल कॉर्ड है बेटा, ये आपके बाह्य चर्म से बनी है। किससे बनी है? ये इसकी उत्पत्ति बाह्य चर्म से हुई है, बाह्य चर्म से उत्पत्ति है आपके स्पाइनल कॉर्ड की, ठीक है। वहीं जो आपका नोटोकॉर्ड और कशेरुक दंड है, इन दोनों की उत्पत्ति आपके मध्य चर्म से हुई है, ठीक है। मध्य चर्म से उत्पत्ति हुई है किसकी? आपके नोटोकॉर्ड की और आपके कशेरुक दंड की। अभी क्लियर है? अब तो कंफ्यूज नहीं होगे, हाँ या नहीं? क्लियर है? नोटोकॉर्ड से आपकी बेटा ये वर्टिब्रल कॉलम बनी है, है ना। याद करो बेटा, हमने एनिमल किंगडम में पढ़ा था, ऐसे जीव जिनके अंदर नोटोकॉर्ड से वर्टिब्रल कॉलम बन गई उनको हमने वर्टिब्रेट्स बोला है, ठीक है, उनको हमने क्रेनिएटा बोला है, उनको हमने यूकॉर्डेट्स बोला है। जबकि ऐसे जिनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं बनी है, नोटोकॉर्ड नोटोकॉर्ड अवस्था में ही है, एंडोडर्म से नहीं बनता है प्रवीण, मीजोडर्म से उत्पन्न होता है, और स्पाइनल कॉर्ड आपका नर्वस सिस्टम का भाग है, ये बाह्य चर्म से एक्टोडर्म से उत्पन्न होता है, ठीक है। अब कंफ्यूज मत होना, ठीक है। वहीं बेटा स्पाइनल कॉर्ड बाह्य चर्म से बनाई तो तंत्रिका तंत्र है ना, और आपका तंत्रिका ऊतक बाह्य चर्म से बना है, except microglial cells. Microglial cells इकलौती ऐसी कोशिकाएं हैं आपके तंत्रिका तंत्र में जो कि किससे बनी है? आपके मीजोडर्म से बनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, अब हम बात करते हैं ब्रेन की। केवल हमें ब्रेन ही पढ़ना है आपकी एनसीईआरटी के हिसाब से, और हमें कुछ भी नहीं पढ़ना है। मस्तिष्क, ये जो बेटा आपका ब्रेन है, इसके भी तीन भाग होते हैं, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, हाइंड ब्रेन। इसको हम रोम्बनसेफेलन भी बोलते हैं, मिड ब्रेन मीजनसेफेलन बोलते हैं, और फोर ब्रेन जिसको कि हम प्रोजेनसेफेलन भी बोलते हैं, ठीक है। अब अग्र मस्तिष्क में भी बेटा तीन भाग आते हैं आपके। सबसे पहले आ जाता है आपका प्रमस्तिष्क, जिसको कि हम सेरिब्रम बोलते हैं, घ्राण पालियां जिनको हम ऑल्फैक्टरी लोब्स बोलते हैं, और आपके थैलेमस, डायनसेफेलन इसको हम बोलेंगे, रुको, डायनसेफेलन।
जिसमें आता है आपका थैलेमस। ठीक है, इसी थैलेमस की छत हो गई बेटा एपिथैलेमस, और इसी की ज़मीन को हम बोल देते हैं हाइपोथैलेमस। एपिथैलेमस और हाइपोथैलेमस। ठीक है, ये हो गए बेटा आपके अग्र मस्तिष्क के भाग। मध्य मस्तिष्क की अगर हम बात करें तो इसमें आ जाता है आपका बेटा क्रूरा सेरिब्री और कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना और क्रूरा सेरेब्री। ठीक है, चलिए पश्च मस्तिष्क के बेटा फिर तीन भाग हैं। सबसे पहले हो गया आपका अनुमस्तिष्क, जिसे हम कह देते हैं बेटा आपका सेरिबेलम। फिर हो गया बेटा आपका पॉन्स, इसको हम पॉन्स वेरोली भी बोल देते हैं। और तीसरा हो गया बेटा आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा, मेडुला ऑब्लोंगेटा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। इसको एक बार चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। तुम लोग नहीं मानोगे, तुम लोगों को सिर्फ कमेंट्स करना है, तुम लोगों को पढ़ाई लिखाई नहीं करनी, पता नहीं तुम लोग neet की तैयारी कर भी रहे हो कि नहीं, आई डाउट। यस, चलिए आगे बढ़े। डन। अब ये जो मस्तिष्क है बेटा, इसमें हम बात करते हैं आपका ये सेरिब्रम हो गया। क्या हो गया आपका ये प्रमस्तिष्क, सेरिब्रम।
इस सेरिब्रम के बाहर क्या है बेटा, ये तो अपना ब्रेन है ना, ब्रेन के बाहर क्या है आपका कपाल, ठीक है, जो कि बोन। ब्रेन आपका बहुत ही एक सॉफ्ट सा ऑर्गन है। इस ऑर्गन को प्रोटेक्ट करने के लिए बाहर एक बोन होती है या बोनी कवरिंग होती है जिसको हम बोलते हैं कपाल, ठीक है। तो ये बाहर क्या है बेटा, ये है बाहर आपकी कपाल, ये हो गया आपका कपाल यानी कि स्कल। अब ब्रेन को कपाल के अंदर रखना उतना ही सेफ है जितना कि आपकी नई टीवी को एक लकड़ी के डब्बे के अंदर रखना, ठीक है। हम बहुत खुश हैं मैडम, हमने लकड़ी अपनी टीवी को बचाने के लिए लकड़ी के अंदर रख दिया है, लेकिन अगर झटका लगा बेटा कोई तो सबसे पहले वो टीवी लकड़ी के डब्बे से मतलब टकरा करके टूटेगी। इसी तरीके से ये प्रमस्तिष्क भी अगर कोई झटका लगा तो इस कपाल से टकरा के इसमें कुछ न्यूरॉन्स नष्ट हो सकते हैं। वो ना हो इसकी वजह से बेटा इसके बीच में कुछ आवरण उपस्थित होते हैं जिनको हम बोलते हैं मेनिंजेस। क्या बोलते हैं बेटा इनको हम? मेनिंजेस। अब ये मेनिंजेस कौन कौन से हैं बेटा, ये आपको पता होना चाहिए। सबसे बाहर होता है बेटा आपका ड्यूरामेटर। सबसे बाहर वाली जो बेटा आपकी मेनिंज है, कवरिंग है, इसको हम बोलते हैं ड्यूरामेटर, ठीक है। इस ड्यूरामेटर के अंदर बेटा पाई जाती है आपकी एरेक्नॉइड मेटर। इसके अंदर है आपकी ये एरेक्नॉइड मेटर। इस एरेक्नॉइड मेटर के नीचे एक खाली जगह होती है जिसको हम बोलते हैं सब एरेक्नॉइड स्पेस, ठीक है। इसके अंदर एक खाली जगह है जिसको हम बोलते हैं सब एरेक्नॉइड स्पेस, ठीक है, जिसके अंदर बेटा एक द्रव्य भरा होता है, उसको हम बोलते हैं सीएसएफ। इसकी हम बाद में बात करेंगे। सबसे अंदर होती है बेटा आपकी पाया मेटर, जो कि प्रमस्तिष्क की जो बाहरी संरचना है उसके साथ मिली हुई होती है। ये हो गई बेटा आपकी सबसे अंदर, जिसको हम बोल देते हैं पाया मेटर, ठीक है। और इस अरेक्नॉइड मैटर और पाया मैटर के बीच में जो खाली जगह है इसको हमने क्या बोला था, सब एरेक्नॉइड स्पेस, जिसके अंदर बेटा एक द्रव्य भरा होता है उसको हम बोलते हैं सीएसएफ। सीएसएफ क्या है बेटा? ये है आपका सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, इसको हम बोलते हैं प्रमस्तिष्क मेरुरज्जु द्रव्य, ठीक है। ये प्रमस्तिष्क मेरुरज्जु द्रव्य बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शंस, हाँ याद करने का ट्रिक है बेटा, अगर आपसे पूछा जाए बाहर से अंदर कौन सी है तो बाहर से अंदर होती है आपकी डैप, ड्यूरामेटर, अरेक्नॉइड मैटर और पाया मैटर। अंदर से बाहर पूछ लिया जाए बेटा तो अंदर से बाहर हो गया पैड, पाया मैटर, अरेक्नॉइड मैटर और ड्यूरामेटर, ठीक है। अभी बेटा ये जो सीएसएफ है इसके क्या क्या फंक्शंस होते हैं? ये सीएसएफ जो कि इस पूरे में भरा हुआ है यहाँ पे, ये पूरा, ये ये पूरा सीएसएफ है, ठीक है। ये सीएसएफ का सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है, ये शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करता है। शॉक मतलब अगर कोई भी बाहर से झटका लगा तो ये उस झटके को मस्तिष्क तक नहीं पहुंचने देगा, हाँ या नहीं? जब हम टीवी को लकड़ी के डब्बे के अंदर रखेंगे तो हम बीच में क्या करेंगे? बीच में या तो हम बहुत सारी फोम भर देंगे, या हम वो थर्मोकोल की शीट भर देंगे, या हम गद्दे को फोल्ड करके रख देंगे, ताकि अगर कोई भी झटका आए तो वो झटका सीधा आपके आ, इसमें इतने नहीं नहीं दिए, कोई नहीं बेटा मैं बता रही हूँ, वो झटका सीधा आपके ब्रेन तक ना पहुंचे, ठीक है, क्योंकि ब्रेन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, है ना। तो सबसे पहले इसका काम होता है शॉक एब्जॉर्बर। दूसरा बेटा इसका काम होता है बॉयंसी, ब्यू बॉयंसी, जिसको हम बोलेंगे उत्प्लावकता, ठीक है। ये उत्प्लावकता प्रदान करते हैं, मतलब आपका जो ये मस्तिष्क है साढ़े चौदह सौ ग्राम का, मतलब साढ़े तेरह से साढ़े चौदह सौ हम बोल देते हैं, ठीक है, तेरह सौ पचास से चौदह सौ पचास ग्राम का जो मस्तिष्क आपके सर पे है ऊपर, मतलब जो घूम रहा है, ये फील हो रहा है आपको? फील हो रहा है? नहीं हो रहा है ना। ऊपर एक किलो मैं अगर बोरी रख दूं एक किलो की, आटे की पैकेट रख दूं एक किलो की, तो गर्दन दुख जाएगी। लेकिन ये जो डेढ़ किलो का ऊपर घूम रहा है, पता लग रहा है? नहीं, है ना। साढ़े तेरह से साढ़े चौदह सौ ग्राम बेटा इसका वजन होता है। लड़कियों में थोड़ा हल्का होता है, लेकिन चलता हमारा ज्यादा है, ठीक है। हमसे तुम पांच साल पुरानी बात भी पूछ लो, हम सब बता देंगे, तुमसे कल की बात नहीं तुम्हें याद रहती है, है ना। तो जो भी है मजाक की बात है। इसका इतना वजन होता है बेटा, और हमें ये इतना वजन इसका क्यों नहीं पता लगता? क्योंकि इसके चारों तरफ एक द्रव्य भरा है और वो द्रव्य बेटा इसको ऊपर की तरफ धक्का दे रहा है, जिसकी वजह से ये हल्का लगता है, ठीक है। कभी आप लोगों ने किसी सामान को अगर नहीं किया तो करके देखना, किया है तो बहुत अच्छी बात है। आप एक वजन को जमीन पर उठाओ और उसी वजन को आप पानी में उठाओ तो पानी में वो चीज़ हल्की लगती है। क्यों हल्की लगती है बेटा? क्योंकि जमीन पर गुरुत्वाकर्षण उसको अपनी तरफ खींच रहा है, तुम उसको गुरुत्वाकर्षण से विपरीत दिशा में खींच रहे हो तो वो तुम्हें भारी लगेगी। जबकि बेटा पानी में, पानी भी उसको ऊपर की तरफ धक्का दे रहा है, तुम भी उसको ऊपर की तरफ उठा रहे हो, तो वो चीज़ बेटा आपको हल्की लगती है। तो सेम चीज़ यहाँ पर होता है, ये जो आपका सीएसएफ है ये आपकी ब्रेन को ऊपर की तरफ धक्का देता है और ऊपर की तरफ धक्का देने की वजह से बेटा आपको ये ब्रेन डेढ़ किलो का या मतलब फील नहीं होता है। ठीक है, क्लियर है? हाँ, लड़की को तभी समझ नहीं आता, ऐसा चांटा दूंगी प्रशांत अभी। डन यहाँ तक। चलो, और भी इसके बहुत सारे काम होते हैं। कोई भी आ, जो न्यूट्रिटिव, जो आपका ग्लूकोज अमीनो अम्ल जो आपके रक्त में बह रहा है वो भी बेटा सब यहीं आता है। ठीक है, जो नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ हैं वो आपके सीएसएफ से जाते हैं। तो इसके बाकी फंक्शन क्या हो जाएंगे बेटा? पोषक तत्वों को लाना, पोषक तत्वों को मस्तिष्क तक लाना और नाइट्रोजनी अपशिष्ट को मस्तिष्क से ले जाना। ठीक है, मस्तिष्क तक लाना। और दूसरा फंक्शन क्या हो जाएगा? नाइट्रोजनी अपशिष्ट जो है उनको यहाँ से ले जाना, अपशिष्ट को ले जाना मस्तिष्क से। ठीक है, ये सब बेटा आपके सीएसएफ के कार्य होते हैं। क्लियर है? चलो अब जल्दी से ब्रेन के बारे में बात कर लेते हैं। तो एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा बेटा ब्रेन के बारे में नहीं दिया हुआ है। एक छोटा सा ब्रेक ले लें क्या प्लीज़? पाँच मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, फिर वापस से आके स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलो।
हाँ जी, मतलब क्लास से ब्रेक लेके भी ऑफिस के ही काम हो रहे हैं, क्या फ़ायदा ऐसे ब्रेक का। नहीं, चलो कोई बात नहीं, करना पड़ेगा। स्टार्ट करते हैं। ब्रेन, आवाज़ आ रही है? आ रही है। तो सबसे पहले बेटा हम बात करते हैं आपके फोर ब्रेन की, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके फोर ब्रेन की। एनसीईआरटी में तो कुछ भी नहीं दिया है इस चैप्टर में, मैं बता देती हूँ जितना मुझे बताना है। एनसीईआरटी में घ्राण पालियों का जिक्र नहीं है। पहले बेटा हम प्रमस्तिष्क की अगर बात करें तो प्रमस्तिष्क में आपके आते हैं, ये आपका प्रमस्तिष्क है, ठीक है। प्रमस्तिष्क को बीच से एक लॉन्गिट्यूडनल फिशर के द्वारा दो अर्ध गोलार्धों में विभाजित किया गया है, ठीक है। तो ये जो आपका बेटा प्रमस्तिष्क है, इसको एक अनुदैर्ध्य फिशर द्वारा दो अर्ध गोलार्धों गोलार्धों में विभाजित किया गया है। और ये बेटा है आपका प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध, सेरिब्रल हेमिस्फीयर।
इस सेरिब्रल हेमिस्फीयर को, एक आपका दायां सेरिब्रल हेमिस्फीयर हो गया, एक आपका बायां सेरिब्रल हेमिस्फीयर हो गया, ये दोनों अर्धगोलार्ध आपस में एक तंतुओं के पट्टी से जुड़े होते हैं और इस बैंड ऑफ नर्व फाइबर यानी कि तंतुओं की पट्टी को बेटा हम कॉर्पस कैलोसम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? कॉर्पस कैलोसम। ये क्या करता है? ये है तंतुओं का बैंड, ठीक है, ये है आपका बैंड ऑफ नर्व फाइबर्स जो कि दोनों प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्धों को आपस में जोड़ने का काम करता है। ये आपके दाएं और बाएं प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध को आपस में जोड़ता है। फोर ब्रेन के पार्ट है सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। अंकुश इनकम्प्लीट है एनसीईआरटी में। मैंने आपको बेटा देखो थैलेमस और एपिथैलेमस, हाइपोथैलेमस दोनों बताए हैं। ये आपके डायनसेफेलॉन के पार्ट है। पीछे मैंने लिख कर दिया है कि नहीं दिया है? ये देखो यहाँ पे मैंने लिख कर दिया है कि नहीं? डायनसेफेलॉन में आता है आपका थैलेमस, ठीक है। इसी थैलेमस की छत को हम एपिथैलेमस बोलते हैं, इसी की इसी थैलेमस की जमीन को हम हाइपोथैलेमस बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपके एनसीईआरटी में दिया है, प्रमस्तिष्क के भाग हैं आपके, सॉरी अग्र मस्तिष्क के भाग हैं प्रमस्तिष्क, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। पर वास्तव में इसके तीन भाग हैं, एक हो गया आपका प्रमस्तिष्क, घ्राण पालियां और डायनसेफेलॉन। थैलेमस, हाइपोथैलेमस, एपिथैलेमस आपके डायनसेफेलॉन के भाग हैं, घ्राण पालियां भी आपके प्रमस्तिष्क में आती हैं, ठीक है। तो एनसीईआरटी में पूरा नहीं दिया है, लेकिन जितना दिया है उससे ज्यादा ही बताऊंगी, उससे कम नहीं बताऊंगी, ठीक है, बिल्कुल चिंता मत करना। फिर आती है बेटा आपकी ये, हाँ, कॉर्पस कैलोसम बेटा तंतुओं का एक बैंड है, तंतुओं की एक पट्टी है जो कि आपके दाएं और बाएं दोनों प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध को आपस में जोड़े रखने का काम करती है। ये लाइन बेटा आपके neet में पूछी जा चुकी है कि कॉर्पस कैलोसम मतलब सही और गलत कथन में, मैच दी फॉलोइंग में ये चीज बेटा पूछी जा चुकी है। दूसरा, इसी प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध में आपके चार पालिकाएं होती हैं। ये हो गई बेटा आपकी फ्रंटल लोब, ये हो गया आपका पेराइटल लोब, जैसी यहाँ पर अस्थियां थी याद है, कल ही पढ़ा था हमने परसों, फ्रंटल अस्थि, पेराइटल अस्थि, टेम्पोरल अस्थि और ऑक्सीपिटल अस्थि। तो वैसे ही बेटा इसके अंदर ये छोटे छोटे सेगमेंट्स हैं जिनको हम बोलते हैं frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe और आपका टेम्पोरल लोब। इन लोब्स में, इन छोटी छोटी पालियों में कुछ केंद्र उपस्थित हैं जो कि आपके शरीर की प्रत्येक क्रिया का नियमन करते हैं। तो आपके फ्रंटल लोब में बेटा कौन कौन से केंद्र है? यहाँ पर केंद्र है आपका जजमेंट। जजमेंट मतलब कि जज करना, जज करना मतलब जज करने को क्या बोलते हैं अपन हिंदी में, निर्णय लेने की क्षमता हो गई आपकी, पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो गया आपका, इन सब के केंद्र बेटा आपके यहाँ होते हैं फ्रंटल लोब में। जजमेंट हो गया, पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो गया, ठीक है। फिर आपका एक बोलने का केंद्र भी बेटा यहाँ पे उपस्थित होता है, जिसको हम बोलते हैं स्पीच एरिया, स्पीच, ठीक है। यहाँ पर कुछ तो बेटा संवेदी केंद्र होते हैं आपके इस प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध में, कुछ संवेदी केंद्र होते हैं जिनको हम बोलते हैं सेंसरी एरियाज, कुछ बेटा यहाँ पर चालक केंद्र होते हैं जिनको हम बोलते हैं मोटर एरियाज, और बेटा कुछ यहाँ पर मिक्स्ड केंद्र होते हैं जिनको हम बोलते हैं एसोसिएशन एरियाज। क्या बोलते हैं इनको हम? सहायक केंद्र बोलते हैं, एसोसिएशन एरियाज। ये हो गए आपके सहायक केंद्र। ये ना तो प्योर संवेदी होते हैं, ना ही ये प्योर चालक होते हैं, ये मिक्स टाइप के होते हैं। तो इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? इनको हम बोलते हैं सहायक केंद्र या एसोसिएशन एरियाज, ठीक है। तो तीन तरीके के आपके यहाँ पे केंद्र होते हैं। कौन कौन सा केंद्र कहाँ होता है थोड़ा सा बता रही हूँ। फ्रंटल लोब में बेटा पाए जाते हैं आपके जजमेंट, निर्णय लेने की क्षमता, आपका पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, आप कैसे बात करते हो, कैसे चलते फिरते हो, कैसे कपड़े पहनते हो, वो सब बेटा आपका केंद्र यहाँ आता है, ठीक है। तो जो लोग पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की क्लास लेते हैं वो अपने फ्रंटल लोब को विकसित करते हैं। आपका रीजनिंग, रीजनिंग और रीजनिंग में मैथ्स, जिसका मैथ्स बहुत अच्छा होता है मतलब उसका फ्रंटल लोब बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, ठीक है। तो आपका रीजनिंग का केंद्र भी बेटा यहीं पर होता है। यस, आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहाँ पे स्पीच में ब्रोकाज मोटर स्पीच एरिया होता है, बिल्कुल सही बात है आदित्य। चलिए, पेराइटल लोब में क्या होता है बेटा? पेराइटल लोब में आपका ताप, दाब आदि, दर्द, ताप, दाब, दर्द, इन सब के मतलब क्या बोलेंगे, केंद्र होते हैं, ठीक है, आदि के केंद्र, ठीक है। टेम्परेचर बाहर ज़्यादा है, कम है, ठंड लग रही है, गर्मी लग रही है, प्रेशर बाहर ज़्यादा है, आप ऊपर की तरफ जाते हो ना, जब ऊपर मतलब हिली एरियाज में जाते हो, हिली एरियाज मतलब अब जब आप आ, पहाड़ी क्षेत्रों में जाते हो तो वहाँ बेटा आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी ये वाला सेंटर एक्टिवेट होता है, ठीक है, जिसकी वजह से बेटा क्या होता है, हाँ इंटेलिजेंस, मेमोरी, सबके लिए बेटा यही होता है, क्रिएटिव आइडियाज, ये अंकुश। तो जजमेंट हो गया, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो गया, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में आपकी क्रिएटिव आइडियाज वगैरह आ जाएंगे, ठीक है। जबकि पेराइटल लोब जब आप जाते हो ना पहाड़ी क्षेत्रों में तो वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, जिसकी वजह से आपकी आरबीसी फॉर्मेशन बढ़ जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, जो भी बेटा सब होता है उसको आ, उसके लिए जिम्मेदार है बेटा आपका पेराइटल लोब, ठीक है। दर्द ज्यादा है, दर्द कम है, जो कुछ भी है बेटा, उन सबके बेटा जो केंद्र होते हैं वो आपके पेराइटल लोब में होते हैं। टेम्पोरल लोब में कौन कौन से केंद्र होते हैं? टेम्पोरल लोब में बेटा होते हैं आपका सुनने का केंद्र हो गया, बोलने का, फिर यहाँ पर आपका सूंघने का, ठीक है, ये सारे केंद्र होते हैं आपके टेम्पोरल लोब में। अब आप कहोगे मैडम बोलने का तो यहाँ पर भी था, यहाँ पर बेटा ब्रोकाज मोटर स्पीच एरिया था, कौन सा था यहाँ पर? मोटर, जबकि यहाँ पर बेटा आपका वर्निक्स एरिया आ जाएगा जो कि सेंसरी है, ठीक है, ये आपका सेंसरी एरिया होता है। ऑक्सीपिटल लोब में बेटा क्या होता है, यहाँ पर आपका देखने का केंद्र होता है, इसमें आपका देखने का केंद्र होता है, ठीक है, विजन एरिया होता है यहाँ पर आपका, ठीक है। तो ये बेटा आपका सेरिब्रल लोब हो गया, ये आपका सेंट्रल सल्कस होता है जो कि आपके इन दोनों को डिवाइड करके रखता है, फ्रंटल और पेराइटल को। यहाँ पर बेटा आपका ये ऑक्सीपिटो पेराइटो टेम्पोरल सल्कस होता है जो कि आपके ऑक्सीपिटल लोब को इन दोनों लोब से अलग करता है। यहाँ पर बेटा आपका ये लेटरल सल्कस होता है, सॉरी ये नहीं होता है आपका, रुको, ये ये आपका लेटरल सल्कस होता है जो कि आपके टेम्पोरल लोब को बाकियों से अलग करता है, और ये आगे वाला आपका फ्रंटल लोब हो ही गया, ठीक है। इन सब के बारे में एनसीईआरटी में फिलहाल नहीं दिया हुआ है, ठीक है, फिर भी मैंने आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर बता दिया। अब हम बात करते हैं आपकी घ्राण पालियों की। तो घ्राण पालियां बेटा नाम ही है घ्राण पालियां, तो ये किससे संबंधित होंगी? इसमें दो इस तरीके की संरचनाएं होती हैं, ठीक है, ऊपर बल्ब होते हैं, इनको हम बोलते हैं ऑल्फैक्टरी बल्ब, घ्राण बल्ब, ठीक है, और ये नीचे बेटा ये दोनों होते हैं आपके फाइबर्स, है ना। तो ये बेटा आपके एक जोड़ी होते हैं जो कि अग्रभाग में फ्रंटल लोब में की तरफ उपस्थित होते हैं, और ये बेटा आपके सूंघने से संबंधित हैं। किससे संबंधित हैं ये? आपके सूंघने के कार्य, ठीक है। आगे आगे आपका डायनसेफलन, डायनसेफलन में मैंने तीन भाग बताए, एक मैंने बताया आपका थैलेमस जिसके बारे में एनसीईआरटी में जिक्र है, और दूसरा मैंने बताया एपिथैलेमस और हाइपोथैलेमस। क्या है ये, इस पर बात कर लेते हैं। जो थैलेमस है बेटा, एपिथैलेमस, इसको हम रिले सेंटर बोलते हैं। रिले सेंटर का क्या मतलब होता है? रिले सेंटर का मतलब होता है जितने भी मैसेजेस आपके सेंसरी न्यूरॉन्स लेकर के आएंगे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक, वो सारे बेटा आपके इस थैलेमस से होते हुए गुजरेंगे, ठीक है। और जितने भी मैसेज आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से मोटर न्यूरॉन्स बाकी अंगों तक लेकर जाएंगे वो आपके थैलेमस से होकर गुजरेंगे। तो ये आपका एक विश्राम क्षेत्र है, ठीक है। आपके सेंसरी न्यूरॉन्स भी इस थैलेमस पे आराम करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे, मतलब यहाँ पर हाजिरी लगाएंगे। और आपके मोटर न्यूरॉन्स भी जब वापस आएंगे तो यहाँ पर हाजिरी लगाते हुए वापस निकलेंगे। तो हम थैलेमस को रिले सेंटर बोलते हैं, ठीक है। इसी थैलेमस की, ये आपका थैलेमस हो गया, ये आपका थैलेमस है।
इसी थैलेमस की ये छत हो गई और छत को बेटा हम एपिथैलेमस बोलते हैं और ये इसकी ज़मीन हो गई, फ्लोर हो गया, जिसको कि हम हाइपोथैलेमस बोलते हैं। हाइपो मतलब नीचे, एपी मतलब ऊपर, ठीक है। तो आपका यस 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 जो आपका ये थैलेमस है बेटा, ये आपका रिले सेंटर है। यहाँ पर कोई भी तंत्रिका जो मैसेज को चाहे लेकर के आ रही हो, चाहे उसको लेकर के जा रही हो, वो बेटा आपके थैलेमस पे रुकेगी और फिर ही आगे पीछे जाएगी। क्लियर है? हाइपोथैलेमस बेटा, इसके बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं। हाइपोथैलेमस जो है आपका, पहली बात तो ये आपके अंतःस्रावी तंत्र में सबके पिताजी हैं, ठीक है, ये बाप हैं सबके, ठीक है। पहली बात तो ये अंतःस्रावी तंत्र में के मुखिया हैं, ठीक है। दूसरी बात बेटा, अगर हम बात करें आपके तंत्रिका तंत्र में, तो तंत्रिका तंत्र में इसमें मैंने क्या बोला, इसमें हाइपोथैलेमस में कई सारे केंद्र पाए जाते हैं, जैसे कि भूख का केंद्र, प्यास का केंद्र, ठीक है, भूख प्यास के इसमें केंद्र पाए जाते हैं। फिर आपके इसी ब्रेन में एक लिम्बिक सिस्टम होता है। क्या होता है? लिम्बिक सिस्टम, जिसको कि हम लिम्बिक तंत्र बोलते हैं। इस लिम्बिक सिस्टम में कुछ पार्ट्स आते हैं, जैसे कि आपका एमिगडेला हो गया, एमिगडेला हो गया, आपका बेसल गैंग्लियन हो गया, फिर आपके ये सब बेटा काफी सारे इसमें पार्ट्स होते हैं। ये सब लिम्बिक सिस्टम के जो पार्ट्स होते हैं ये आपके इमोशंस को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, इमोशंस को कंट्रोल करते हैं। इमोशंस जैसे कि गुस्सा आ रहा है, प्यार आ रहा है, ठीक है, और मतलब रोना आ रहा है, हंसना आ रहा है, जो आपके मूड्स वगैरह होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा आपका हाइपोथैलेमस इस लिम्बिक सिस्टम के साथ, हाँ हिप्पोकैम्पस भी आता है इसमें, यस, बेसल गैंग्लियन आ गया, हिप्पोकैम्पस, हिप्पोकैम्पस भी आता है इसमें, ठीक है। ये सब बेटा मिलकर के आपके इमोशंस को कंट्रोल करता है। हाइपोथैलेमस और limbic system, hypothalamus plus limbic system, ये दोनों को मिलाकर के बेटा हम आपका इमोशनल ब्रेन बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? ये आपका इमोशनल ब्रेन है, ठीक है।
ये आपके इमोशंस को कंट्रोल करता है। इसमें मेन बेटा जो है वो है आपका लिम्बिक सिस्टम, ठीक है। लिम्बिक सिस्टम आपके इमोशंस को कंट्रोल करता है। इसके अंदर छोटे-छोटे ये बॉडीज होती हैं, अमिगडला, हिप्पोकैम्पस, बेसल गैंग्लियन और भी होती हैं, ठीक है। और यहाँ पर बेटा जो आपका लिम्बिक सिस्टम है वो हाइपोथैलेमस के साथ मिल करके इमोशंस कंट्रोल करता है आपकी बॉडी के सारे, इसलिए हम इन दोनों को मिला करके इमोशनल ब्रेन भी बोल देते हैं, ठीक है। क्लियर है? यस। तो जिसी, जिस जिसका होता है ना शॉर्ट टेम्पर्ड है कि उसको छोटी छोटी बातों पे गुस्सा आ जाता है, जो भी है बेटा। हाँ, temperature control, hunger, thirst, 24 hours rhythm वगैरह, 24 आवर रिदम, रिदम जो होता है अंकुश, वो मेनली आपका पीनियल ग्लैंड कंट्रोल करता है, ठीक है। जो आपकी 24 घंटे की जो साइकिल है वो आपकी पीनियल ग्रंथि कंट्रोल करती है, ठीक है। ताप हो गया, भूख हो गया, प्यास हो गई, इन सबको बेटा ये कंट्रोल करेगा आपका हाइपोथैलेमस, ठीक है। इससे ज्यादा और आपकी एनसीईआरटी में कुछ भी नहीं दिया है, फिलहाल हम इस पर बात नहीं करते हैं, ठीक है। एक चीज जो बेटा आपकी एनसीईआरटी में नहीं दी है, जिसको मैं पीछे ही डिस्कस कर लेती हूँ, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है ना, यहीं पर डिस्कस कर लेते हैं। इसमें आता है आपका ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। इस ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में बेटा एक चीज यहाँ पे मैं आपको डिस्कस करके बता देती हूँ। ये आपका ब्रेन हो गया, ठीक है, यहाँ आपका ये पॉन्स हो गया, ये सेरिबेलम हो गया, ये आपका मेडुला हो गया, और ये बेटा आपका मेरुरज्जु हो गया। ये आपका मस्तिष्क हो गया, ये ऊपर वाला पूरा आपका मस्तिष्क हो गया, ठीक है, और निचला भाग जो है ये आपका मेरुरज्जु हो गया, ठीक है। ये आपका मेडुला है ना, जैसे ही मेडुला ऑब्लोंगेटा आपके कपाल के अंदर उपस्थित एक फोरामेन होता है, फोरामेन मैग्नम, यहाँ पे एक फोरामेन होता है, फोरामेन मैग्नम, ठीक है। जैसे ही ये मेडुला ऑब्लोंगेटा फोरामेन मैग्नम से बाहर निकलता है, इसको बेटा हम स्पाइनल कॉर्ड बोल देते हैं। तो स्पाइनल कॉर्ड कोई अलग अंग नहीं है, ये एक तरीके से, ये एक तरीके से आपके मस्तिष्क के जो पश्च मस्तिष्क है उसी पश्च मस्तिष्क का एक एक्सटेंशन है। वही बेटा पश्च मस्तिष्क जैसे ही आपके कपाल, ये पूरा बाहर कपाल होगा ना, जैसे ही बेटा वो कपाल से बाहर निकलता है इसको हम मेरुरज्जु बोल देते हैं, ठीक है। अब आपके मस्तिष्क में बेटा एक चीज आप याद रखिएगा, मस्तिष्क में आपके सेंटर में श्वेत द्रव्य होता है। क्या होता है? श्वेत द्रव्य। और इसके साइड में बेटा होता है धूसर द्रव्य, जिसको हम बोलते हैं ग्रे मैटर। ये चीज प्लीज याद रखिएगा, साइड में होता है धूसर द्रव्य जिसको हम बोलते हैं ग्रे मैटर, सेंटर में होता है श्वेत द्रव्य जिसको हम बोलते हैं व्हाइट मैटर।
इसका बिल्कुल ऑपोजिट होता है बेटा आपके स्पाइनल कॉर्ड में। स्पाइनल कॉर्ड में साइड में होगा बेटा वाइट मैटर और सेंटर में होगा आपका ग्रे मैटर, ठीक है, इतना याद रखिएगा। अब ये ग्रे मैटर और वाइट मैटर बनता किससे है? वाइट होता है बेटा फैट, है ना, वसा सफेद होता है। और वसा क्या है आपके तंत्रिकाओं में? वसा है बेटा आपका क्या? वसा है आपका माइलिन आच्छद। मतलब जहां कहीं भी माइलिन आच्छद उपस्थित होगा, स्टार बना के लिख रही हूं, जहां कहीं भी माइलिन आच्छद उपस्थित होगा बेटा वो क्या बनाएगा आपका श्वेत द्रव्य, ठीक है। वहीं बेटा अगर कहीं पर कोशिका काय है जिसको हमने सेल बॉडी बोला, और आपका कोशिका काय के अलावा हो गया आपका ये आ, माइलिन अनाच्छद आच्छादित, माइलिन अनाच्छादित, ये सब बेटा मिलकर के बनाते हैं आपका धूसर द्रव्य, ठीक है। बस आपको इतना पता होना चाहिए और आपको कुछ भी नहीं पता होना चाहिए। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। अब हम बात करते हैं आपके मध्य मस्तिष्क की। एनसीईआरटी में सदा और कुछ नहीं, मैंने एनसीईआरटी से ज़्यादा ही बता दिया है, कम नहीं बताया है। मध्य मस्तिष्क में बेटा जो आपका कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमाइना है, इसमें चार, क्वाड का मतलब होता है बेटा चार, है ना, क्वाड का मतलब होता है चार। इसमें चार छोटे छोटे कोलिकुलाइज है, मतलब चार छोटी छोटी गांठें मान लो आप, है ना, चार छोटी छोटी गांठें हैं इस तरीके से, जिसमें ऊपर वाले हो गए बेटा आपके सुपीरियर कॉलिकुलाई और नीचे वाले हो गए बेटा आपके इंफीरियर कॉलिकुलाई, ठीक है। सुपीरियर कॉलिकुलाई बेटा ये संबंध रखते हैं आपके देखने से, यानी कि विजन से, और इंफीरियर कॉलिकुलाई संबंध रखते हैं आपके सुनने से, यानी कि हियरिंग से। और अभी आपको फिलहाल यहाँ पे कुछ नहीं जानना, ठीक है। चलिए, तो आपके कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमाइना, क्वाड मतलब चार यहाँ पे छोटी छोटी गांठें हैं, ठीक है। Superior lobe, inferior lobe, superior colliculi, inferior colliculi जिनको हम बोलते हैं। सुपीरियर कॉलिकुलाई बेटा आपके देखने से संबंध रखती हैं, इंफीरियर कॉलिकुलाई आपके सुनने से संबंध रखती हैं। इन सबको बेटा हम डिटेल में पढ़ाते हैं आपके ईयर लॉन्ग कोर्स में। अभी मुझे एनी how ये क्लास चार बजे तक खत्म करनी है, ठीक है, क्योंकि पाँच बजे से मेरी अगली क्लास भी है, है ना। तो कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमाइना में ये चार गांठें हो गई। इसके अलावा मैंने आपको बताया था क्रूरा सेरिब्राई, तो क्रूरा सेरिब्री बेटा कुछ नहीं है, ये केवल नर्व फाइबर्स हैं, ठीक है, ये नर्व फाइबर्स हैं जो कि आपके माइंड मिड ब्रेन को बाकी से कनेक्ट करके रखते हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ आपकी एनसीईआरटी में दी है, वो है आपका ब्रेन स्टेम। ब्रेन स्टेम क्या होता है बेटा? ब्रेन स्टेम आपके मध्य मस्तिष्क के mid brain plus pons plus medulla, ये तीनों मिलकर के बेटा बनाते हैं आपका ब्रेन स्टेम। ये ब्रेन स्टेम बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके रास में। रास यहाँ पे वो वाला रास नहीं है जो हमने वहां पढ़ा था उत्सर्जन में, ये है बेटा आपका रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम। ये रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम बेटा आपके सोने और जगने से संबंधित है। जब तक रास ऑन है तब तक आप जगोगे, और जैसे ही बेटा ये ऑफ होगा आपको नींद आएगी, ठीक है। बस इतना जान लो, और ज़्यादा यहाँ पर जानने की ज़रूरत नहीं है आपको। यहाँ पे बस ये ब्रेन स्टेम पता होना चाहिए। ब्रेन स्टेम क्या होता है, ब्रेन स्टेम किस किस भाग से मिलके बनता है, ये आपके मध्य और पश्च मस्तिष्क के मिलने से बनता है। पश्च मस्तिष्क में भी बेटा इसमें अनुमस्तिष्क नहीं मिला होता है, ठीक है। इसमें पश्च मस्तिष्क के केवल पॉन्स और मेडुला भाग मिलकर के मिड ब्रेन के साथ ब्रेन स्टेम बनाते हैं। अब हम बात करते हैं बेटा आपके पश्च मस्तिष्क की, जिसको हम बोलेंगे हाइंड ब्रेन। इसके तीन भाग मैंने आपको बताए। पहला हो गया आपका अनुमस्तिष्क सेरिबेलम, दूसरा हो गया आपका पॉन्स वेरोली, पॉन्स वेरोला इसको हम बोलते हैं, और तीसरा हो गया बेटा आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा। ठीक है, तो इसमें बेटा जो अनुमस्तिष्क है, अच्छा यहाँ पे एक चीज और मैं मेंशन कर देती हूँ, प्रमस्तिष्क कहाँ है, ब्रेन कहाँ है, brain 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 brain, yes. प्रमस्तिष्क बेटा ये आपका सबसे बड़ा भाग है मस्तिष्क का, ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। 80% आपका जो ब्रेन होता है बेटा वो यही बनाता है आपका प्रमस्तिष्क, ठीक है। सबसे बड़ा भाग, सबसे भाग लिख दिया, सबसे बड़ा भाग, ठीक है। 80% आपका ब्रेन आपका सेरिब्रम बनाता है। दूसरा सबसे बड़ा भाग है बेटा आपका अनुमस्तिष्क, ठीक है। दूसरा सबसे बड़ा भाग जो है बेटा आपके मस्तिष्क का वो है आपका अनुमस्तिष्क, ठीक है। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। अब हम आते हैं जैसे ही पश्चिम मस्तिष्क में, तो बेटा एक एक करके बात करते हैं। जो आपका अनुमस्तिष्क है ये भी दो अनुमस्तिष्क अर्धगोलार्धों में विभाजित होता है और इसमें बेटा जो संरचना इसको बीच में कनेक्ट करके रखती है उस संरचना को हम बोलते हैं वर्मिस। क्या बोलते हैं? वर्मिस। क्योंकि बेटा ये प्रमस्तिष्क का भाग है या मस्तिष्क का भाग है तो इसमें भी बीच में क्या होगा, इसमें भी बीच में होगा बेटा आपका व्हाइट मैटर, ठीक है। और व्हाइट मैटर इसमें बेटा कुछ इस तरीके से फैला हुआ होता है और इसके इस तरीके के फैलाव को बेटा हम बोलते हैं आर्बर वाइटे, ठीक है। तो आर्बर वाइटे आपके सेरिबेलम में पाया जाता है। इसको बेटा हम बोलते हैं ट्री ऑफ लाइफ, इसको हम बोलते हैं आर्बर वाइटे। ये है आपका ट्री ऑफ लाइफ, ठीक है, जो कि व्हाइट मैटर का बना हुआ है। अब अनुमस्तिष्क का काम क्या है आपको वो पता होना चाहिए। आपके शरीर की जितनी भी हरकतें हैं उन सभी हरकतों की शुरुआत होती है आपके प्रमस्तिष्क से, ठीक है। लेकिन उनको आपस में समन्वय, उनके अंगों के बीच में समन्वय बैठा-, बिठाने का काम बेटा कौन करता है? आपका अनुमस्तिष्क। आपने एक क्वेश्चन देखा होगा कि जो लोग अल्कोहल का सेवन करते हैं, जो लोग, अ, पेय पदार्थों, शराब जैसे पेय पदार्थों का सेवन करते हैं, उनमें बेटा क्या होता है, उनमें उनका अनुमस्तिष्क प्रभावित होता है, ठीक है। प्रमस्तिष्क भी होता है लेकिन मुख्य रूप से अनुमस्तिष्क प्रभावित होता है, जिसकी वजह से वो चलते तो हैं, क्यों चल रहे हैं? क्योंकि चलने का काम कहाँ से शुरू हो रहा है? ब्रेन से, ठीक है। लेकिन वो सीधा नहीं चल पाते, क्यों? क्योंकि उनका अनुमस्तिष्क प्रभावित है। अनुमस्तिष्क को प्रभावित करने की वजह से बेटा वो चलेंगे लेकिन ऐसे ऐसे लड़खड़ाते हुए चलेंगे, ठीक है, क्योंकि अनुमस्तिष्क क्या करता है, आपकी बॉडी में संतुलन बनाए रखने का काम करता है। इसका काम क्या है? संतुलन एवं समन्वय, ठीक है। ये अंगों के बीच में आपस में समन्वय बनाएगा और बॉडी को बैलेंस प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिसकी वजह से वो इंसान चलेगा तो बेशक उसने पिया हुआ है, अच्छा खासा पिया हुआ है, वो चलेगा, लेकिन बेटा वो टेढ़ा मेढ़ा चलेगा। क्यों? क्योंकि चलने के लिए जो आपस में अंगों के बीच में समन्वय चाहिए वो समन्वय बेटा ये नहीं बिठा पाता है क्योंकि अफेक्टेड है, ठीक है। इसी तरीके से वो बात तो करेगा क्योंकि बोलने का केंद्र कहाँ है? उसके मस्तिष्क, अ, प्रमस्तिष्क में। वो बात तो करेगा लेकिन बात करते समय आपकी जबान का, आपके दिमाग का, इन सब का आपस में समन्वय चाहिए ना, पेशियों का आपस में समन्वय चाहिए।
वो बेटा नहीं हो पाता। वो समन्वय नहीं होने की वजह से उसकी जबान लड़खड़ाती है। वो बोलेगा लेकिन लड़खड़ा के बोलेगा। अक्सर आप लोगों ने सुना होगा ना, ऐसा बोलते हैं मैडम किसी को पिला दो तो फिर वो सारा सच सच बोलता है। तो उसका एक कारण ये हो सकता है, वैसे ऐसा कुछ नहीं होता है, जिन लोगों को आदत होती है वो लोग कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन उसका एक कारण ये हो सकता है कि जब वो बात करते हैं, जब हम बिना पिए हुए हैं तो बिना पिए हुए जो हम सोचेंगे हम वही बोलेंगे, है ना। तो बिना पिए हुए आप झूठ बोल सकते हो, लेकिन पीने के बाद कहीं ना कहीं आपका दिमाग और जबान के बीच में संतुलन नहीं है। दिमाग और जबान के बीच में संतुलन नहीं होने की वजह से आपका ये जो ब्रेन है, ये आपके आ, जो आप चाहते हो बोलना, आप बस कुछ भी बोलोगे फिर रैंडम, और जब आप रैंडम बोलोगे तो आप झूठ नहीं बोल पाओगे, क्योंकि झूठ बोलने के लिए दिमाग लगाने की जरूरत है। हाँ या नहीं? ठीक है, क्लियर है? यस यस। अनुमस्तिष्क क्या करता है? ये आपके शरीर में संतुलन और समन्वय बनाए रखने के लिए जरूरी है। अब पॉन्स वेरुली बेटा क्या करता है? ये आपके पश्च मस्तिष्क को अन्य भागों से, या यूं कह लो ये आपके शरीर मस्तिष्क के अलग-अलग भागों को, मस्तिष्क के भागों को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, एक्चुअली ये आपका पॉन्स होता है ना, इस पॉन्स से नर्व फाइबर्स निकलते हैं जो कि इसको मध्य मस्तिष्क से, अनुमस्तिष्क से और आपके मेडुला से, इनसे जोड़ने का काम करते हैं, बस और कुछ नहीं। मेडुला ऑब्लोंगेटा क्या होता है बेटा? अच्छा, पॉन्स में आपका एक सेंटर होता है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर, याद है, जो कि आपके श्वसन में बहुत ही भूमिका, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, हाँ या नहीं? ये आपके मेडुला ऑब्लोंगेटा में कई सारे केंद्र पाए जाते हैं, जिसमें एक हो गया आपका श्वसन लय केंद्र, श्वसन लय केंद्र, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। यहाँ पे बेटा होता है आपका परिसंचरण केंद्र भी होता है, सर्कुलेटरी सेंटर भी होता है, और यहाँ पर बेटा आपका पाचन केंद्र भी होता है, जिसमें याद करो वमन केंद्र बेटा हमने यहाँ पे पढ़ा था, ठीक है, वमन केंद्र जो आपको वॉमिटिंग होती है उसका सेंटर आपके मेडुला में ही है, ठीक है। तो आपके यहाँ पे कई सारे आ, केंद्र सेंटर्स पाए जाते हैं। याद करो ये न्यूमोटैक्सिक सेंटर आपके श्वसन लय केंद्र को प्रभावित कर रहा था, हाँ या नहीं? कैसे कर रहा था? जो अंतःश्वसन का जो समय है उसको कम करके, अंतःश्वसन की अवधि को ही कम कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा खत्म होता है आपका पश्च मस्तिष्क, और ज्यादा आपको यहाँ पर नहीं पढ़ना है। अब हम शुरू करते हैं बेटा आपके संवेदी अंग। संवेदी अंगों में हम बात करेंगे आपके नेत्र और कर्ण की, human eye and human ear की, ठीक है। क्या करते हैं ये दोनों, कैसे काम करते हैं? तो सबसे पहले हम बात करते हैं मानव नेत्र की।
ह्यूमन आई, ठीक है। चलो, ह्यूमन आई में बेटा तीन इसके परत होती हैं। सबसे बाहर होता है बाह्य आवरण, मध्य आवरण और अंत्य आवरण, आंतरिक आवरण। तो बाह्य परत जिसको हम बोलते हैं ट्यूनिका फाइब्रोसा, ठीक है। मध्य परत होती है बेटा, इसको हम बोलते हैं ट्यूनिका वैस्कुलोसा, क्योंकि बेटा हमने इसको वैस्कुलोसा बोला है यानी इसके अंदर ब्लड वेसल्स हैं, रक्त वाहिनियां हैं, ठीक है। फिर तीसरा प्रतिवर्ती चाप, ओके, रिफ्लेक्स एक्शन और रिफ्लेक्स आर्क। देखो एक बार ये समझ लो, रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है। आप चल रहे हो, चलते चलते एकदम से आपका पैर पड़ा कांटे पर, ठीक है। जैसे ही बेटा आपका पैर पड़ा कांटे पर, वैसे ही क्या होगा, एकदम से आपका पैर पीछे हो जाता है, आपको पता नहीं लगता, उससे पहले आपका पैर पीछे हो जाता है। तो होता क्या है बेटा, इसको पीछे मैं बता देती हूँ। होता क्या है, आपका संवेदी अंग क्या है बेटा, संवेदी अंग है आपकी त्वचा, ठीक है, जिसके अंदर कुछ ग्राही थे, वहां से संवेदी न्यूरॉन्स कहाँ गए मैसेज को लेकर के, ये संवेदी न्यूरॉन्स बेटा पहुंचे आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी कि सीएनएस में, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा जितनी भी आपकी इमरजेंसी कंडीशन में जो भी रिप्लाई आता है वो आपके स्पाइनल कॉर्ड से आता है, ठीक है। इमरजेंसी कंडीशन में रिप्लाई आपके ब्रेन से नहीं आ पाता है, ब्रेन से रिप्लाई आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि उसको थैलेमस में आराम करना है, फिर आगे वो ब्रेन में जाएगा तो वो सबको इन्फॉर्म करते हुए निकलेगा। तो जितने भी इमरजेंसी आपकी जो क्रियाएं होती हैं उसको कंट्रोल करता है आपका सीएनएस का स्पाइनल कॉर्ड भाग, ठीक है। सीएनएस में जाकर के वहां पे इंटरन्यूरॉन्स हैं, ठीक है, ये इंटरन्यूरॉन्स उस मैसेज को ग्रहण करेंगे, फिर जो भी मैसेज होगा उसको चालक या प्रेरक तंत्रिकाओं द्वारा, चालक या प्रेरक न्यूरॉन द्वारा बेटा ये कहाँ भेज देंगे आपके वापस से इफेक्टर पर, ठीक है। ये इफेक्टर, ये हो गए आपके रिसेप्टर्स, ठीक है, ये रिसेप्टर्स हैं जो कि रिसीव करते हैं मैसेज को, और वापस से मैसेज आएगा आपकी चालक तंत्रिकाओं द्वारा आपके इफेक्टर पे कि पैर पीछे करो। तो जब तक आपको पता नहीं लगेगा तब तक तो बेटा आपका पैर पीछे हो जाता है। पीछे पैर होने के बाद हम देखते हैं ओहो कांटा था इसलिए पैर पीछे हो गया है ना। तो ये बेटा हो गया आपका पूरा रिफ्लेक्स आर्क, इसको हम बोलते हैं प्रतिवर्ती चाप, ठीक है। और रिफ्लेक्स एक्शन, यही सारी क्रिया को हम रिफ्लेक्स एक्शन बोल देते हैं, ठीक है। ये बहुत ज्यादा आपको नहीं देखना, बस आप इतना देख लेना कि इसका पाथ क्या होता है। तो पाथ होता है बेटा ग्राही, ग्राही से मैसेज आएगा संवेदी न्यूरॉन्स के पास, संवेदी न्यूरॉन्स से इंटरन्यूरॉन्स, इंटरन्यूरॉन से चालक न्यूरॉन, और वहां से आ जाएगा इफेक्टर पे। बस इतना आपको करना है, ठीक है। अब आ जाओ जरा मानव नेत्र पे। तो मध्य परत होती है ट्यूनिका वेस्कुलोसा, ठीक है, वेस्कुलोसा है, इसमें ब्लड वेसल्स रक्त वाहिनियां पाई जाती हैं। और आंतरिक परत है बेटा आपकी ट्यूनिका नर्वोसा, आंतरिक परत है आपकी ट्यूनिका नर्वोसा, ठीक है। नाम है नर्वोसा तो इसमें नर्व्स पाई जाती है, नर्व्स मतलब आपकी जो तंत्रिकाएं हैं वो इसमें पाई जाती हैं, ठीक है। चलिए अब ट्यूनिका फाइब्रोसा के भी दो भाग हैं, एक हो गया आपका कॉर्निया और दूसरा हो गया आपका स्क्लेरा। कॉर्निया बेटा इसका पांच छठा हिस्सा बनाती है, जबकि स्क्लेरा केवल इसका एक हिस्सा बनाती है छह में से। मध्य परत के फिर से तीन भाग हैं, इसमें आ जाएगा आपका आइरिस, इसमें आ जाएगा आपकी सिलियरी पेशियां, जिसको हम पक्ष्माभ काय भी बोल देते हैं, हिंदी में लिख दें भैया, आइरिस, पक्ष्माभ काय जिसको हम सिलियरी बॉडीज बोल देते हैं, और यहाँ आ जाएगा आपका कोरोइड, ठीक है, जबकि ट्यूनिका नर्वोसा है आपकी रेटिना, ठीक है, डन। अब एक एक करके इनको समझा देती हूँ मैं। सबसे पहले हम बात करते हैं, ठीक है, तो ये बेटा जो पूरा भाग है, अब इसको थोड़ा सा मोटा कर देते हैं, रुको, ठीक है, ये हो गया बेटा सबसे बाहर वाला भाग जिसको हमने बोला क्या, ये हो गया बेटा आपका पूरा ये कॉर्निया, सॉरी ये स्क्लेरा को कॉर्निया, और ये पूरा हो गया बेटा स्क्लेरा, ठीक है। तो कॉर्निया बेटा ऐसा भाग है जहां से आपकी लाइट रेज अंदर आती हैं, और स्क्लेरा बेटा कौन सा भाग है, स्क्लेरा वो भाग है जो कि आपकी नेत्र पेशियों को जुड़ने के लिए एक जगह प्रदान करता है। साथ ही साथ बेटा ये स्क्लेरा आपके नेत्र के शेप को, उसके आकार को मेंटेन करके रखता है, ठीक है। चलो अब इसके बाहर, इसके अंदर कौन सी है बेटा, इसके अंदर मैं लाल रंग से बना रही हूँ क्योंकि ये है आपकी वैस्कुलोसा है ना, जिसमें ब्लड सप्लाई होती है। ये हो गई आपकी आइरिस, सीलियरी बॉडी, कोरोइड, ठीक है। ये हो गई आपकी आइरिस, पक्ष्माभ काय, और ये हो गई पूरी आपकी कोरोइड, ठीक है। और सबसे अंदर होती है आपकी नर्वोसा, जिसको हम बोलते हैं रेटिना, ठीक है। तो सबसे अंदर हो गई बेटा आपकी ये रेटिना, ये हो गई आपकी बेटा रेटिना। अब रेटिना में भी अलग अलग भाग होते हैं। आइरिस के ऊपर जो है उसको हम आइरिडियल रेटिना बोल देते हैं, पक्ष्माभ काय के ऊपर जो होती है उसको हम पक्ष्माभ रेटिना बोल देते हैं, और बाकी आपकी कार्यात्मक रेटिना है। हाँ, चित्रकारी अच्छी है, धन्यवाद। अब बेटा आपको ये देखना है कि आपके यहाँ इन आइरिस के बीच वाला भाग, ये आइरिस है, इसके बीच वाला बेटा जो भाग होता है इसको हम बोलते हैं पुतली, यानी कि प्यूपिल, ठीक है। इस के बीच में यहाँ पर आपका ये बाई कॉन्वेक्स लेंस उपस्थित होता है, जिसको कि आपकी सस्पेंसरी लिगामेंट्स ने इनकी जगह पर होल्ड किया हुआ है। ये है आपकी सस्पेंसरी लिगामेंट्स, बहुत ही गंदा बनाई है। ये है आपका लेंस और इसको होल्ड किया है सस्पेंसरी लिगामेंट्स ने, ठीक है। तो ये हो गई आपकी सस्पेंसरी लिगामेंट्स और ये बेटा हो गया आपका लेंस। कैसा लेंस है ये बेटा? बाई कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। अब पीछे की तरफ बेटा ये जो है इसको हम बोलते हैं विट्रियस ह्यूमर। यहाँ पे विट्रियस चैम्बर है इस विट्रियस चैम्बर में जो द्रव्य भरा होता है इसको हम बोलते हैं विट्रियस ह्यूमर, ठीक है। और ये लेंस से और कॉर्निया, कॉर्निया के बीच वाला बेटा जो भाग है इसको हम बोल देते हैं एक्वस चैम्बर, जिसके अंदर बेटा भरा है आपका द्रव्य एक्वस ह्यूमर, ठीक है। अब ये वाला बेटा जो भाग है इसको हम बोलते हैं फोविया, और ये इसको हम बोलते हैं अंधबिंदु या ब्लाइंड स्पॉट। इसको हम येलो स्पॉट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Yellow spot. ये तो हो गया बेटा आपका डायग्राम। अब इसके बारे में कुछ चीज़ें जो आपको इंपॉर्टेंट जाननी है वो ये। सबसे पहले मैंने आपको बता दिया बाहरी परत है कॉर्निया और स्क्लेरा। स्क्लेरा क्या करती है? स्क्लेरा दो काम करती है। पहला तो ये आपके आई के शेप को मेंटेन करती है, ये आपके आई शेप को मेंटेन करती है, नेत्र के आकार को। दूसरा बेटा ये मसल्स के अटैचमेंट के लिए, मसल्स के लिए सतह प्रदान करती है, ठीक है, जिससे आकर के आपकी नेत्र की पेशियां जुड़ती हैं। कॉर्निया बेटा यहाँ से लाइट पास होती है तो ये पारदर्शी है, जहाँ से कि लाइट इजीली अंदर पास कर सकती हैं। अब हम बात करते हैं मध्य परत की। तो मध्य परत में आयरिस और सीलियरी बॉडी। हाँ, हमें ऐसी चित्रकारी सिखाने के कितने पैसे लोगे, यहाँ सिखा रही हूँ, शांति से सीख लो। हाँ, तो बात करते हैं बेटा आयरिस की। आयरिस, इसके अंदर दो तरीके की पेशियां होती हैं। कौन-कौन सी पेशियां हैं? एक होती है बेटा आपकी वृत्ताकार पेशियां, जिन्हें हम बोलते हैं वृत्ताकार सर्कुलर मसल्स, और दूसरी होती है बेटा आपकी त्रिज्या पेशियां, जिन्हें हम बोलते हैं रेडियल मसल्स। ये हो गई आपकी रेडियल मसल्स। एक्चुअली ये कुछ, ये करती क्या है बेटा, ये पुतली को नियंत्रित करती हैं, ठीक है। ये करती क्या है, ये पुतली का नियंत्रण करती हैं। अभी समझाऊंगी आपको, उससे पहले आप ये समझो। ये है बेटा आपकी वृत्ताकार पेशियां, ठीक है, ये हो गई आपकी वृत्ताकार पेशियां, जबकि ये हो गई बेटा आपकी त्रिज्या पेशियां, जिनको हम बोलते हैं रेडियल मसल्स, ठीक है। बीच में बेटा ये जो खाली जगह है इसको हम बोल देते हैं पुतली या प्यूपिल, ठीक है। मैंने क्या बोला, ये जो आइरिस की पेशियां हैं ये बेटा आपकी पुतली के आकार का नियंत्रण करती हैं, पुतली का नियंत्रण करती हैं। डेढ़ सौ रुपया लेगा हाँ प्रवीण, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा जो ये पुतली है इसके आकार का नियंत्रण किस प्रकार से होता है वो जरूरी है। जो वृत्ताकार पेशियां होती हैं बेटा, जब वृत्ताकार पेशियों में संकुचन होगा, वृत्ताकार पेशियां ऐसी हैं, ठीक है, गोल, जब बेटा इनमें संकुचन होगा तो बताओ बीच की लोग, बीच की जो खाली जगह है पुतली वो छोटी होगी कि बड़ी होगी? ये वृत्ताकार पेशियां हैं, ठीक है। जब इनमें संकुचन होगा तो बीच की जो आपकी खाली जगह है जिसको हमने पुतली बोला है वो बड़ी होगी कि छोटी होगी? यस प्रियंका, बड़ी होगी कि छोटी होगी? छोटी होगी, यस। तो जब पुतली यानी वृत्ताकार पेशियों में संकुचन होगा तो पुतली भी संकुचित होगी, पुतली का भी संकुचन होगा या पुतली सिकुड़ जाएगी, है ना, पुतली सिकुड़ जाएगी। और पुतली कब सिकुड़ती है बेटा? पुतली सिकुड़ती है जब हम तीव्र प्रकाश में जाते हैं, हाँ या नहीं? जब हम तीव्र प्रकाश में जाते हैं उस टाइम पे हमारी आंखें ऐसी छोटी छोटी हो जाती हैं, है ना, हम ज़्यादा लाइट रेज को अंदर नहीं अलाउ करते हैं। तो यहाँ पे बेटा ये कब होगा? ये होगा आपका तीव्र प्रकाश में, यानी कि ब्राइट लाइट में, ठीक है। अब उल्टा ले लो, आपकी त्रिज्या पेशियां इस तरीके से हैं, ठीक है, आपकी त्रिज्या पेशियां इस तरीके से व्यवस्थित हैं। जब त्रिज्या पेशियों में संकुचन होगा, जब त्रिज्या पेशियों में संकुचन होगा तो बीच में जो खाली जगह है पुतली वो फैल जाती है, ठीक है। तो जब त्रिज्या पेशियों में संकुचन होगा तो ये क्या करेंगी बेटा, इसके चलते पुतली फैलेगी, है ना, पुतली फैलेगी। और ऐसा बेटा कब होता है? ऐसा होता है डिम लाइट में, हाँ, उसको हम क्या बोलते हैं, तीव्र प्रकाश और धीमे डिम लाइट में, ठीक है। अंधेरे में बेटा हम आंखें फाड़ फाड़ के देखते हैं, हाँ या नहीं? अंधेरे में हम इस तरह से आंखें फाड़ फाड़ के देखते हैं, ठीक है। तो क्यों? अंधेरे में त्रिज्या पेशियों का संकुचन हो रहा है और तीव्र उजाले में बेटा आपकी वृत्ताकार पेशियों का संकुचन हो रहा है। तो आइरिस क्या करती है बेटा, ये पुतली के आकार का नियंत्रण करती है और पुतली के आकार, पुतली से क्या होता है, लाइट रेज अंदर पास होती है, ठीक है। तो अगर हमें ज्यादा लाइट रेज को अंदर पास करना है, जो कि हम अंधेरे में करते हैं, तो आपकी बेटा त्रिज्या पेशियों में संकुचन होता है, लाइट अंदर पुतली फैल जाती है, लाइट ज्यादा अंदर जाती है। जबकि अगर हमें, हम ब्राइट लाइट में तीव्र प्रकाश एकदम से सूरज के सामने चले जाओ तो क्या होता है, पुतली सिकुड़ जाती है। क्यों सिकुड़ जाती है? क्योंकि आपकी वृत्ताकार पेशियों में संकुचन होगा, ठीक है। जीएसटी लगा के एक सौ पचास, बस सही है। अब बेटा ये तो हो गया आइरिस। दूसरा हम बात करते हैं यहाँ पे पक्ष्माभ काय, जो हो गई आपकी सीलियरी बॉडीज, ठीक है। ये क्या करती हैं बेटा, ये आपके लेंस का, लेंस के आकार का नियंत्रण करती हैं। कब करती हैं? दूर और पास की चीजों को देखने के लिए, ठीक है। तो आपकी जो बेटा पक्ष्माभ काय की पेशियां हैं, आपकी जो पक्ष्माभ काय की पेशियां हैं, जब कभी भी इनमें संकुचन होगा, जब कभी भी इन पेशियों में संकुचन होगा तो क्या होगा बेटा, इन पेशियों में संकुचन होने की वजह से, देखो आपकी पक्ष्माभ काय की पेशियों में जब संकुचन होगा तो उससे कौन जुड़े हैं? आपके सस्पेंसरी लिगामेंट्स जुड़े हैं, हाँ या नहीं? यहाँ पर आप देख लो, पक्ष्माभ काय से कौन जुड़े हैं? ये आपके सस्पेंसरी लिगामेंट्स जुड़े हैं ना। तो जब बेटा आपकी पक्ष्माभ काय की पेशियां संकुचन करेंगी तो सस्पेंसरी लिगामेंट्स खींचेंगे, ठीक है। क्या होगा बेटा, सस्पेंसरी लिगामेंट्स में खिंचाव आएगा, इनके संकुचन की वजह से सस्पेंसरी लिगामेंट्स में खिंचाव आएगा, ये खिंच जाएंगे, और अगर इनमें खिंचाव आएगा तो आपका लेंस बढ़ जाएगा, ठीक है। लेंस बढ़ेगा और लेंस बढ़ेगा तो उसकी फोकल लेंथ भी बढ़ेगी, हाँ या नहीं? फोकल लेंथ बढ़ेगी तो ये लेंस दूर की वस्तु देखने के लिए खुद को एकोमोडेट करेगा, ठीक है। तो हमें दूर की वस्तु देखनी है तो हमारा क्या होता है, सीलियरी पेशियों में संकुचन होता है, जिसकी वजह से सस्पेंसरी लिगामेंट्स खींचते हैं और आपका लेंस लंबा हो जाता है, ठीक है। वहीं बेटा इन पेशियों में अगर शिथिलन हो जाएगा, अगर आपकी सस्पेंसरी लिगामेंट्स की पेशियों में शिथिलन होगा तो क्या होगा बेटा, आपके सस्पेंसरी लिगामेंट्स ढीले हो जाएंगे, हाँ या नहीं? सस्पेंसरी लिगामेंट्स ढीले हो जाएंगे और ढीले हो जाएंगे तो बेटा क्या हो जाए होगा, आपका जो लेंस है वो छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो लेंस छोटा हो जाएगा, लेंस छोटा हो जाएगा मतलब इसकी फोकल लेंथ भी कम हो जाएगी, ठीक है। इसकी वहां पर फोकल लेंथ बढ़ रही थी, है ना, यहाँ पर फोकल लेंथ कम हो जाएगी और इस कंडीशन में बेटा क्या होगा, पास की वस्तु देखने के लिए आपकी नेत्र अकोमोडेट कर जाएंगे, वस्तु देखने के लिए। ये समझ में आया? तो ब्राइट लाइट और डिम लाइट में देखने के लिए आपकी आइरिस की पेशियां काम करती हैं, वहीं पास और दूर की चीज को देखने के लिए आपकी सस्पेंसरी लिगामेंट्स की जो, सॉरी, आपकी जो पक्ष्माभ काय की पेशियां हैं वो काम करती हैं, ठीक है। चलिए।
जिस किसी को स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लो बेटा इन दोनों का। मैं पानी पी लूँ थोड़ा सा, है ना। हाँ, फ्री लिख रहे हैं लाड़ो या मरो। बेटा लाड़ो या मरो नहीं होता, लड़ो या मरो होता है, ठीक है। चलो अब हम आते हैं बेटा अपनी बिल्कुल आंतरिक परत पे, जिसका नाम है रेटिना। थक गई हूँ आज मैं, जल्दी से इसको खत्म करते हैं, फिर कर्ण खत्म करते हैं, है ना। ओ भैया क्या चल क्या रहा है कमेंट सेक्शन में, अलग ही लेवल पे खेल रहे हो यार तुम लोग। हाँ चलो हम बात करते हैं रेटिना पर। रेटिना जो कि बिल्कुल आंतरिक परत है, यहाँ पे बेटा इंपॉर्टेंट है। रेटिना में सबसे अंदर होती है आपकी एक वर्णित उपकला, ये हो गई आपकी पिगमेंटेड एपिथेलियम, ठीक है। इसके अंदर मेलेनिन पिगमेंट होता है, वही पिगमेंट जो कि आपकी स्किन में होता है। फिर बेटा यहाँ पर पाई जाती हैं शंकु और शलाका कोशिकाएं।
हमारे पास शंकु कोशिकाएं बहुत कम होती हैं, शलाका कोशिकाएं 125 मिलियन होती हैं। शंकु कोशिकाएं मात्र, इनको हम बोलते हैं प्रकाश फोटो रिसेप्टर सेल्स, प्रकाश ग्राही कोशिकाएं, ठीक है, फोटो रिसेप्टर सेल्स। इनसे बेटा जुड़े होते हैं आपके बाइपोलर न्यूरॉन्स। तो यहाँ पे एक हो गया आपका, मैंने बताया था ना, बाई द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स, ये हो गए आपके द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स यानी कि बाइपोलर न्यूरॉन्स। और इन बाइपोलर न्यूरॉन्स से बेटा जुड़े होते हैं आपके गुच्छीय कोशिकाएं, जिनको हम बोल देते हैं गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स, ठीक है। ये हो गए आपके गुच्छीय कोशिकाएं, जिनको हम बोलेंगे गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स, ठीक है। अब यही सारी गुच्छीय कोशिकाओं के जो सिरे हैं ये बेटा मिलकर के क्या बनाते हैं आपकी दृक तंत्रिका, या जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिक नर्व। यही क्या बनाता है बेटा आपकी दृक तंत्रिका, ऑप्टिक नर्व, जो कि कहाँ जाता है आपके मस्तिष्क में, ठीक है। ये कहाँ जाती है आपके ब्रेन में। अब यहां से बेटा आपका जो क्वेश्चन आया है आपके neet में, neet 2019 में बेटा यहाँ से क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि जो प्रकाश पड़ता है, यहाँ जातिवाद के मुद्दों पर लड़ाई चल रही है। हाँ, एक कमेंट तो मैंने ही पढ़ा था कि सारे ब्राह्मणों ने टॉप किया है। भैया क्यों चल रहा है यहाँ पे, क्यों चल रहा है? हैं तुम लोग इतने पढ़े लिखे हो, अब तक तुम इन सब चीजों से ऊपर नहीं उठ पाए हो, फिर तुम्हारे बेटा पढ़ाई लिखाई करने का मतलब क्या है? हैं? अगर जातिवाद के मुद्दों पर ही अब तक तुम्हें लड़ना है, फिर तुम्हारे पढ़ाई लिखाई करने का कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब नहीं, तुम neet वीट दो, तुम छोड़ो, जाके बैठो अपने पढ़ाई करो, ठीक है। तो ज़्यादा मैं अभी ज्ञान दे नहीं सकती, मुझे ये ज्ञान देना है, ठीक है, यस। तो यहाँ पर बेटा <clears throat> जो आपकी पिगमेंटेड एपिथेलियम है, इस पिगमेंटेड एपिथेलियम का क्या काम होता है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरा जो मैंने कहा neet में आपका यहाँ से क्वेश्चन आया वो ये कि प्रकाश जब यहाँ पर पड़ता है रेटिना पर, तो वो अंदर से बाहर रेटिना पर जो उपस्थित, रेटिना में उपस्थित कोशिकाओं का अंदर से बाहर क्रम बताइए या बाहर से अंदर क्रम बताइए। तो बेटा जब प्रकाश पड़ता है यहाँ पर आपके रेटिना पर, ठीक है, तो वो आपकी ये तो हो गई पिगमेंटेड एपिथेलियम, ये हो गए फोटोरिसेप्टर सेल्स, शंकु और शलाका कोशिकाएं, ठीक है, यहाँ हो गए आपके बाइपोलर न्यूरॉन्स, और यहाँ होते हैं बेटा आपके ये गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स, जो कि सब मिलकर के आपका ऑप्टिक नर्व बनाते हैं, ठीक है। तो आपका जब बेटा प्रकाश नेत्र पर पड़ता है तो सबसे पहले वो कौन सी कोशिकाओं पर आता है? सबसे पहले वो आता है आपकी गुच्छी कोशिकाओं पर, फिर आता है बाइपोलर न्यूरॉन्स पे, फिर आता है बेटा वो आपके कहाँ, फोटो रिसेप्टर यानी कि प्रकाशग्राही कोशिकाओं पर, ठीक है। अब यहाँ पर मैडम इस पिगमेंटेड एपिथेलियम का क्या रोल है? तो पिगमेंटेड एपिथेलियम का रोल बेटा कुछ इस तरीके से है, ये आपका कॉर्निया हो गया जहां से प्रकाश अंदर आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर पिगमेंटेड एपिथेलियम नहीं होता तो क्या होता ये देखिएगा, पिगमेंटेड एपिथेलियम की अनुपस्थिति में क्या होगा, पिगमेंटेड एपिथेलियम की अगर अनुपस्थिति रही, अगर पिगमेंटेड एपिथेलियम अनुपस्थिति नहीं होगा तो बेटा क्या होगा, ये लाइट रेज अंदर आई और ये आकर के पड़ी आपके रेटिना पर, ठीक है, ये लाइट रेज आई आपके रेटिना पे पड़ी, रेटिना से टकरा करके रिफ्लेक्ट करके यहाँ जाएगी, यहाँ से रिफ्लेक्ट करके यहाँ जाएगी, यहाँ से रिफ्लेक्ट करके यहाँ, यहाँ से रिफ्लेक्ट करके यहाँ, यहाँ से रिफ्लेक्ट करके यहाँ, इस तरीके से बेटा यहाँ पर इंटरनल रिफ्लेक्शन चलता रहेगा। क्या होगा बेटा, यहाँ पर इंटरनल रिफ्लेक्शन चलता रहेगा, जिसकी वजह से आपको धुंधला दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा आपको, बहुत सारी इमेजेस बन जाएंगी ना एक ही चीज की, तो आपको यहाँ पर धुंधला दिखाई देगा।
तो मैडम पिगमेंटेड एपिथेलियम क्या करती है? ये जो पिगमेंटेड एपिथेलियम है, जो आपकी वर्णित उपकला है बेटा, ये पिगमेंटेड एपिथेलियम जो एक्सेस लाइट रेज हैं, जो आ, अन्य जो एक्सेस लाइट रेज हैं बेटा, ये उनको अवशोषित कर लेती है, लाइट रेज का अवशोषण कर लेती है। क्लियर? हाँ जी या नहीं जी? ये आपकी एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो आपका एनसीईआरटी में बेटा जो क्वेश्चन है वो मतलब एनसीईआरटी में दिया है उसके हिसाब से जो क्वेश्चन बनता है, जो आपके neet 2019 में भी आ चुका है, वो ये कि आपका जो जो आपकी जो लाइट रेज होती हैं उनका किस ओर से किस ओर की तरफ मतलब चलना होता है। तो लाइट रेज बेटा आपकी अंदर से बाहर की ओर चलेंगी ना, तो सबसे पहले बेटा आपके गुच्छीय कोशिकाओं पे पड़ेंगी, फिर द्विध्रुवीय कोशिकाओं पे पड़ेंगी, फिर जाकर के बेटा वो आपकी प्रकाशग्राही कोशिकाओं पर पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन ये आता है कि अंदर से बाहर कोशिकाओं का अरेंजमेंट बता दो या बाहर से अंदर कोशिकाओं का, तो ये हो गया अंदर से बाहर की ओर, ठीक है, अंदर से बाहर की ओर, ठीक है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए बाहर से अंदर की ओर बता दो, तो बाहर होती है प्रकाशग्राही, फिर होती है द्विध्रुवीय, फिर फिर होती है गुच्छीय कोशिकाएं। अंदर से बाहर अगर हम बात करेंगे तो अंदर से बाहर हो गया आपका गुच्छीय कोशिकाएं, द्विध्रुवीय और प्रकाशग्राही। मोबाइल के सामने से ज्यादा आंख खराब बिल्कुल होती है बेटा पवार बॉय, क्यों नहीं होंगी, रेडिएशन आ रही है ना, लेकिन क्या करें आजकल मोबाइल के बिना जिंदगी नहीं है। तो मोबाइल का उतना ही इस्तेमाल करो जो नीड है, बाकी टाइम बेटा आप अपनी किताबों पर दो या बाहर थोड़ा बहुत हरियाली देखा करो। अगर आप मोबाइल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें तो थोड़ा आंखों को आराम भी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया बेटा आपका neet में आया हुआ क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं हम देखते कैसे हैं। तो देखने की अगर हम क्रिया पर बात करें तो हमारे पास बेटा दो तरीके की प्रकाशग्राही कोशिकाएं हैं, है ना, दो तरीके की प्रकाशग्राही कोशिकाएं जिनको हम बोलते हैं फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं। कौन कौन से बेटा फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं ये? एक हो गए आपके रॉड्स और एक हो गए आपके ये कोन्स। रॉड्स जिनको हम बोलते हैं शलाका कोशिकाएं, जो कि बहुत ज़्यादा होती हैं, सवा सौ डेढ़ सौ करोड़। एक हो गई आपकी कोन्स जिनको हम बोलते हैं शंकु कोशिकाएं, ठीक है। इनका आकार इस तरीके का होता है, जबकि शलाका कोशिकाएं आपकी कुछ इस तरीके की होती है, ठीक है। शलाका कोशिकाएं बेटा ये आपको डिम लाइट में यानी कि मध्यम प्रकाश में देखने में मदद करती हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं बेटा ट्वाइलाइट विजन, ट्वाइलाइट विजन। जबकि जो आपकी कोन्स होती हैं ये आपको तीव्र प्रकाश एवं रंगों के विभेदन में मदद करती हैं, रंगों को देखने में बेटा ये मदद करती हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं फोटोपिक विजन या स्कोटोपिक विजन, ठीक है। इसके अंदर बेटा आपका रॉड्स के अंदर जो पिगमेंट उपस्थित होता है इसको हम बोलते हैं रोडोप्सिन पिगमेंट, ठीक है। और कोन्स के अंदर होता है बेटा आपका आइडोप्सिन पिगमेंट। हम्म, तो रोडोप्सिन और आइडोप्सिन इसके पिगमेंट हो गए जो कि आपको देखने में मदद कर रहे हैं। अब कोन्स फिर से तीन तरीके के होते हैं। एक होते हैं एरिथ्रोलैब जो कि आपको लाल रंग देखने में मदद करते हैं, साइनोलैब जो कि आपको साइनो मतलब नीला, नीला देखने में मदद करते हैं, और क्लोरोलैब जो आपको हरा देखने में मदद करते हैं। जब ये तीनों बराबर रूप से बेटा एक साथ लाइट तीनों पे एक बराबर पड़ती है तो आपको सब कुछ सफेद दिखाई देता है, ठीक है। और जिस पर जितनी कम और ज्यादा लाइट पड़ती है उस हिसाब से आप थोड़ा सा रंगों को मिला मिला करके देखते हो, तो उसी से हम इतने सारे रंग बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और इंपॉर्टेंट है, वो है आपकी फोविया। ये जो बेटा आपका फोविया भाग होता है, यहाँ पर केवल और केवल कोन्स पाए जाते हैं। इस फोविया में केवल कोन्स यानी कि केवल शंकु कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये आपके नेत्र का सबसे सेंसिटिव पार्ट होता है, ठीक है। फोविया पर अगर कोई भी इमेज बनेगी तो सबसे क्लियर इमेज बनेगी, ठीक है। मैम एक लाइन नज्म नज्म, अच्छा ये चल रहा है यहाँ पे, हाँ। तो यहाँ पर बेटा सबसे साफ इमेज, इमेज को क्या बोलते हैं, प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। यहाँ पे इमेज सबसे क्लियर बनेगी। उसका एक रीजन ये भी होता है बेटा यहाँ पे, क्योंकि फोटोरिसेप्टर सेल्स, बाइपोलर न्यूरॉन्स और गैंग्लियोनिक सेल ये one is to one is to one के रेशियो में होते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब बेटा यहाँ देखो, यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि तीन फोटोरिसेप्टर सेल के बीच में एक बाइपोलर न्यूरॉन है, इन दो के बीच में एक बाइपोलर, या यूं समझ लो कि इन दो के बीच में एक बाइपोलर न्यूरॉन है और एक बाइपोलर न्यूरॉन एक गैंग्लियोनिक से जुड़ा है। यहाँ पे इन तीन के बीच में एक बाइपोलर न्यूरॉन है और एक गैंग्लियन से जुड़ा है। यहाँ पे इन दो के बीच में एक बाइपोलर न्यूरॉन है, मतलब इन तीन न्यूरॉन से आने वाला, इन तीन सेल से, इन दोनों सेल से आने वाला जो भी मैसेज है वो एक न्यूरॉन के पास आएगा, इन तीनों से आने वाला एक न्यूरॉन के पास आएगा, इन दोनों से आने वाला एक न्यूरॉन के पास आएगा।
तो यहाँ पर रेशियो हम क्या देख रहे हैं, two is to one is to one है, है ना, या, या three is to one is to one है, मतलब तीन फोटोरिसेप्टर सेल्स पर एक बाइपोलर और एक गैंग्लियोनिक, है ना। लेकिन जो बेटा फोविया भाग होता है, यहाँ पर एक फोटो, एक कोन के ऊपर एक द्विध्रुवीय न्यूरॉन और उसके साथ एक गुच्छी है, तो तीनों one is to one is to one के रेशियो में क्योंकि यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, इसलिए यहाँ पर इमेज एकदम क्लियर बनती है। समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं समझ में आ गया तो कोई दिक्कत नहीं है, ये आपके आउट ऑफ एनसीईआरटी है, बहुत ज्यादा डिटेल में अभी मैं नहीं पढ़ा सकती हूँ, वन शॉट है, है ना। neet के, neet से फोकस हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। अंध बिंदु पे बेटा कोई प्रतिबिंब नहीं बनता, कोई भी प्रतिबिंब यहाँ पर नहीं बनता है, ठीक है, इसीलिए हम इसको बेटा अंध बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको? अंध बिंदु। एक मिनट, एक मिनट भैया, नंबर बोलिए, बाहर की तरफ खुलेगा, नंबर बोलिए भैया। Nine three one two three nine eight five nine eight, Chiranjeev Jha. कितना पेमेंट है भैया? हाँ, टू एटी वन। इसको भैया फेंक दीजिएगा। उफ, बाहर आ गया भैया, पेमेंट हो गया। यस, टू एट। मैं माइक ऑफ करना भूल गई थी, अभी याद आया। चलिए, I am so sorry. हाँ जी, तो यहाँ पर बेटा क्योंकि कोई भी रॉड या कोन सेल नहीं होता है, इसलिए बेटा यहाँ पर <laughs> क्या चल रहा है यार, तुम लोग थोड़ा सा सीरियस हो जाओ, गलती हो जाती है, माइक ऑफ करना भूल गए थे। ठीक है, तो यहाँ पर बेटा कोई भी प्रतिबिंब नहीं बनता है। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। माइक खुला कैसे रह गया?
डन, ये भी हो गया अपना। ये इतना नीचे कैसे आ गया, इसको तो ऊपर करना चाहिए। एक मिनट, अब हम बेटा मानव कर्ण शुरू करेंगे। एक बार जल्दी से देख लें बनता कैसे, इमेज हम कैसे देख पाते हैं वो एक बार हम देख लें, ठीक है। चलिए अब आते बेटा यहाँ पर नेक्स्ट। हम्म, तो जो आपके बेटा ये आइडोप्सिन और रोडोप्सिन है, इनके अंदर एक तो ऑप्सिन प्रोटीन पाई जाती है, इसके अलावा बेटा इसमें एक रेटिनल पाया जाता है। रेटिनल क्या है बेटा, ये विटामिन ए से बनता है, ये विटामिन ए व्युत्पन्न है और ये एल्डिहाइड डेरिवेटिव है, ठीक है, विटामिन ए उत्पन्न एल्डिहाइड है, ठीक है। इसीलिए बेटा आप लोगों ने सुना होगा कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है, ठीक है। विटामिन ए की कमी से रात को देखना, इन सब में प्रॉब्लम आती है। विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस, ज़ेरोफ्थैल्मिया आपने सुना, मतलब नेत्र संबंधी जो रोग होते हैं वो विटामिन ए की कमी से होते हैं। विटामिन ए हो गया आपका कैरोटीन, ठीक है। तो क्यों होता है बेटा, क्योंकि विटामिन ए अगर नहीं आएगा तो रेटिनल नहीं बनेगा, रेटिनल नहीं बनेगा तो बेटा आपका रोडोप्सिन नहीं बन पाएगा, जिसकी वजह से आपको देखने में तकलीफ, इमेज ही नहीं बनेगी ना। होता क्या है, जब कभी भी बेटा प्रकाश आता है, ठीक है, जब कभी भी ये लाइट रेज आती हैं, ये आपके पिगमेंट्स पे पड़ती हैं, रोडोप्सिन आइडोप्सिन पे, तो ये बेटा क्या करती हैं, ये उसको ऑप्सिन और रेटिनल में तोड़ देती हैं, ठीक है। और ये बेटा ऑप्सिन अपने, ये बहुत डिटेल पढ़ाती हूँ मैं, अभी नहीं पढ़ाऊंगी, सिस फॉर्म से ये ट्रांस फॉर्म में बदल जाता है, ठीक है। और इनके टूटने की वजह से ही आपको दिखाई देता है, जो भी इमेज बनती है इनके टूटने की वजह से बेटा जो आपके फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं बेटा, ठीक है, क्या मंगा लिया करो, नहीं मैंने खाना नहीं मंगाया था, हाँ मेरे बच्चे की दूध की बोतल मंगाई थी, ठीक है, खाना नहीं मंगाया था मैंने। वो प्रशांत लिख रहा है मैम अगर आप नोएडा से हो तो मेरे होटल, होटल से मंगा लिया करो। नहीं मैंने खाना नहीं, वैसे कौन सा होटल है नोएडा में, हम नोएडा आते जाते रहते हैं क्योंकि, हाँ तो मैंने बच्चे की दूध की बोतल मंगाई थी। और बोलो, हाँ तो वो आई थी टू एट्टी वन की। और बोलो, और, और क्या चाहिए बताओ। हाँ चलिए, तो ऑप्सिन और रेटिनल में टूटता है, ऑप्सिन सिस से ट्रांसफॉर्म में कन्वर्ट होता है, जिसकी वजह से बेटा आ, जो आपका फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं, इन फोटो रिसेप्टर सेल्स की जो आ, क्या बोलते हैं कोशिका जो परमिएबिलिटी है, पारगम्यता, उसमें बदलाव आता है, ठीक है। ये जब होता है तो आपके जो फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं इसकी मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी, कोशिका परमिएबिलिटी, पारगम्यता में बदलाव आता है। जब इसकी कोशिका पारगम्यता में बदलाव आता है तो क्या होता है, यही पारगम्यता आगे की तरफ जाती है। हाँ टू एटी वन क्या महंगी है, सस्ती है?
टू एटी वन में मतलब दूध की बॉटल महंगी है कि सस्ती है, मुझे ये बताओ। महंगी है, कांच की है, महंगी तो नहीं है ना यार। प्लास्टिक वाली सस्ती आती है, कांच वाली तो थोड़ी सी महंगी आती है, नहीं आती है? कांच की दूध की बोतल महंगी आती है, नहीं आती है? हाँ चलिए, तो बेटा क्या होता है, जो आपके फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं उसकी कोशिका पारगम्यता में बदलाव आता है, जिसकी वजह से ये चीज भी इंपॉर्टेंट है कि आपके फोटो रिसेप्टर सेल्स की कोशिका पारगम्यता में बदलाव आता है, जिसकी वजह से बेटा आपके जो गैंग्लियोनिक सेल्स हैं, ठीक है, जो आपके गैंग्लियोनिक सेल्स हैं यानी जो आपकी गुच्छीय कोशिकाएं हैं, उन गुच्छीय कोशिकाओं में बेटा क्या होता है, इसमें क्रिया विभव उत्पन्न होता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। क्रिया विभव किसमें उत्पन्न होता है, गैंग्लियोनिक सेल्स लेयर में, और यही बेटा आपकी दृक तंत्रिका से कहाँ पहुंचता है, आपके ब्रेन में। ठीक है, हाँ, या पता नहीं महंगी है कि सस्ती है, मंगा ली, चाहिए थी एक्स्ट्रा, हमेशा घर में तीन चार होनी चाहिए ना। तो लुट गए मैम? नहीं लुटी तो नहीं होंगी यार, कांच की है, वन ट्वेंटी फाइव एम एल की, ठीक ही है। हाँ मैडम आपको ठग लिया ये लोग बोल रहे हैं, <laughs> पता नहीं यार। हाँ डन, यहाँ पे बेटा खत्म होता है आपका नेत्र। अब हम बात करते हैं बेटा मानव कर्ण की, जल्दी से आखिरी टॉपिक है, आधे घंटे में इसको खत्म करेंगे। अब ठग लिया या लुटा दिया उन्होंने हम पर, ये तो नहीं पता, जरूरत थी तो खरीद लिया, बात खत्म। ठीक है, चलो स्केचर सतीश। मानव कर्ण के भी बेटा तीन भाग होते हैं, इसको हम स्टेटो एकॉस्टिक ऑर्गन बोलते हैं। स्टेटो एकॉस्टिक, आप सबको पता है कि कर्ण हमें सुनने में मदद करते हैं, सही बात है, लेकिन आप में से मुझे नहीं पता कितनों को पता है कि ये हमें संतुलन बनाए रखने में भी बहुत मदद करते हैं, हाँ या नहीं? तो इसके दो मुख्य कार्य होते हैं, पहला संतुलन बनाए रखना और दूसरा होता है बेटा आपका सुनना। ठीक है, अब ये जो बेटा मानव कर्ण है इसके तीन भाग होते हैं। सबसे पहला हो गया आपका बाह्य कर्ण, जिसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल ईयर। फिर हो गया आपका मध्य कर्ण, जिसे हम बोलते हैं मिडल ईयर। फिर हो गया बेटा आपका अंतःकर्ण, जिसे हम बोलते हैं इंटरनल ईयर, ठीक है। अब बाह्य कर्ण में बेटा दो चीजें होती हैं, एक तो हो गई आपकी पिन्ना, दूसरा होती है external auditory meatus, external auditory meatus या एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, ठीक है। मध्य कर्ण में बेटा क्या पाया जाता है, इसमें पाई जाती हैं आपकी कर्ण अस्थियां, जिसके बारे में हमने संडे की क्लास में भी पढ़ा था। कौन कौन सी कर्ण अस्थियां आपकी? मैलियस, इनकस और स्टेपीज। पूछा जाता है बाहर से अंदर की तरफ, तो बाहर की तरफ होती है आपकी मैलियस और अंदर की तरफ होती है आपकी स्टेपीज। अंदर से बाहर पूछा जाए तो सिम, बाहर से अंदर पूछा जाए तो मिस, ठीक है। अब अंतःकर्ण इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक होता है बेटा आपका अस्थिल लेब्रिंथ, जिसको हम बोलते हैं बोनी लेब्रिंथ। दूसरा होता है बेटा आपका मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ, जिसको हम बोलते हैं उपास्थिल लेब्रिंथ, ठीक है। तो ये बोनी और मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ हो गया। मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ में फिर बेटा दो भाग होते हैं, एक हो गया आपका वेस्टिबुलर अपैरेटस और दूसरा हो गया आपका कॉक्लिया, ठीक है। इस वेस्टिबुलर अपैरेटस में फिर दो होते हैं, एक हो गया आपके ऑटोलिथ अंग, ऑटोलिथ अंग, और दूसरा हो गया आपकी सेमी सर्कुलर कैनाल्स, अर्धवृत्ताकार नलिकाएं, अर्धवृत्ताकार नलिकाएं, ठीक है। अब ऑटोलिथ ऑर्गन्स में फिर होते हैं आपके सैक्यूल, सैक्यूल और यूट्रिकल, ठीक है। तो ये भी यहीं पे लिख देती हूँ मैं, सैक्यूल और यूट्रिकल एक जगह हो जाता तो क्या ये समझने में आसानी हो जाती है, ऐसा मेरा मानना है। ये दोनों ऑटोलिथ अंग के अंदर आते हैं। ये बना लो बेटा, ये आप लोगों को कभी कंफ्यूजन नहीं होगा, स्पेशली बाह्य कर्ण और मध्य कर्ण में तो कोई भी कंफ्यूज नहीं होता है, लेकिन अंतःकर्ण में <laughs> सुहान, हाँ, लेकिन अंतःकर्ण में बेटा बच्चों को अक्सर कंफ्यूजन रहता है, इसलिए हाँ स्क्रीनशॉट ले लो बेटा संदीप, मैं पहले ही साइड हो गई हूँ, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
हर बार लेट रिप्लाई आता है। मैम आप मुझे इग्नोर कर रही हो। हाँ अर्जुन, तुमने तो मेरी भैंसें खोली हैं, तुमसे तो मेरी बहुत ज़्यादा दुश्मनी है। मैं पढ़ाऊँ या तुम्हारे कमेंट्स पढ़ूँ, मुझे ये नहीं समझ में आता है। मैम मिनिमम कितने आवर्स मोबाइल देखना अच्छा है, प्लीज़ बताइए। अब पवार बॉय, मिनिमम तो मत ही देखो, वही सबसे अच्छा है। लेकिन अब जब 18-18 घंटे की क्लासेस चलेंगी ऑनलाइन तो तो देखना पड़ेगा ना। हाँ हाँ या नहीं? पढ़ाई करनी है तो 18 घंटे क्या 24 घंटे भी देखना पड़ेगा, है ना। चलिए क्लियर, आगे बढ़ें बेटा। Ma'am I want to I want to say something to you. Yes Ayush, you can say whatever you want, rest depends on me whether I will accept it और नॉट. यस चलो, सुहान को मारो बहुत रोता है। <laughs> सुहान का नाम रोनी रख, रोनू रख देते हैं। जैसे मेरा बच्चा है, उसके बाकी नाम तो फाइनल नहीं हुए हैं, लेकिन जब वो जब बहुत ज़्यादा नहीं नहीं समायरा, हाँ, जिस जिसने मेरी भैंसें खोली मैं उन सबसे नाराज़ हूँ और मैं उनके कमेंट्स नहीं मतलब आ, देख रही हूँ, मैं इग्नोर कर रही हूँ उनको, है ना, इग्नोर कर रही हूँ मैं। दूसरी चीज़ मैंने क्या बोली, हाँ जैसे मेरा बच्चा है, अब तक उसका फाइनल नाम फाइनल नहीं हुआ है, ओरिजिनल नाम क्या होना चाहिए नहीं पता, हाँ लेकिन जब वो बहुत रोता है तो मैं उसका नाम रोनू रख देती हूँ कि ये रोनू है आज से, है ना। <laughs> गई भैंस पानी में, ठीक है। तो यहाँ पे सुहान का नाम भी आप लोग रोनू रख दो, है ना। चलो यस तौफीक, बढ़े आगे, हाँ चित्र बनाते हैं, चलो आओ बहन चित्रकारी करें। डन, आओ बहन चुगली करें, ऐसे बोलते हैं ना, आओ बहन चुगली करें। हाँ मैम मैम बोलो कृतिका। बुलडोजर टीम में भेजना। <laughs> ठीक है, तो ये हो गया बेटा आपका पिन्ना जो कि बाह्य कर्ण है। ये हो गया आपका एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस जो कि आपकी नलिका है, ठीक है। और यहाँ पर बेटा आपकी कुछ ग्रंथियां जिनको हम बोलते हैं सेरुमिन ग्रंथि, और छोटे-छोटे ना रोम उपस्थित होते हैं, ठीक है। ये सेरुमिन ग्रंथि और छोटे-छोटे जो रोम होते हैं इनका क्या काम है, यहाँ से बेटा वैक्स, ईयर वैक्स का स्रावन होता है, ठीक है। और ये ईयर वैक्स क्या करती है, ये जो भी वायु के साथ, एयर के साथ जो भी गंदगी अंदर जा रही है ना, मिट्टी के जो भी कण जा रहे हैं, ये उसको चिपका के रख लेती है, ठीक है। तो ये पूरा हो गया बेटा आपका बाह्य कर्ण।
ठीक है, इसमें यहाँ पे ये सेरुमिन ग्रंथि और रोम पाए जाते हैं। सेरुमिन ग्रंथि से वैक्स यानी कि मोम का स्रावन होता है। ठीक है, लव यू टू बच्चा। आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बेटा, ये हो गया मध्यकर्ण। उससे पहले बाह्य कर्ण और मध्यकर्ण के बीच में ये, इसको हम बोलते हैं बेटा ईयर ड्रम, या इसको बेटा हम टिम्पैनम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टिम्पैनम। और इस गुहा को हम बोलते हैं टिम्पैनिक गुहा। ठीक है, ये हो गई आपकी यूस्टेकियन नलिका, जो कि आपके मध्य कर्ण को ग्रसनी से जोड़ती है। ये यूस्टेकियन नलिका जाके आपकी ग्रसनी में खुलती है। और इस ग्रसनी का काम क्या होता है बेटा? ये ग्रसनी आपके टिम्पेनम यानी इस ईयर ड्रम के दोनों तरफ प्रेशर को मेंटेन करती है। ठीक है, आप सबने फील किया होगा कभी कभी हम ना बहुत जोर से उबासी लेते हैं ऐसे करके। ठीक है, तो जब हम उबासी लेते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे कान में हमें ऐसा लगता है कि एकदम से ब्लॉक हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पे बेटा श्री शर्मा, मैं गुड़गांव से हूँ। ठीक है, तो ये जो बेटा आपका कान ब्लॉक हो जाता है वो इसी वजह से कि अंदर प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाता है। ठीक है, क्योंकि जब हम उबासी लेते हैं तो हम एक साथ बहुत सारी एयर अंदर लेते हैं। जब हम एक साथ बहुत सारी अंदर एयर एयर अंदर लेते हैं तो वो एयर बेटा ग्रसनी से आपके मध्य कर्ण पे जाके एकदम से हिट करती है, जिसकी वजह से आपको लगता है कि यहाँ पे प्रेशर कान के अंदर बढ़ गया है। ठीक है, फिर बेटा यहाँ पर उपस्थित होती है आपकी कर्णस्थियां। पहली हो गई आपकी ये मैलियस, ठीक है, ये हो गई आपकी तीन कर्णस्थियां, मैलियस, इनकस, स्टेपीज। ठीक है, तो बाहर से अंदर की तरफ कौन कौन सी होती है? मिस। अंदर से बाहर की तरफ कौन कौन सी होती है? सिम, स्टेपीज, इनकस और मैलियस। ये बेटा जो है आपका ये ये आपकी ओवल विंडो है जिसको हम बोलते हैं अंडाकार खिड़की। इसको हम बेटा फेनेस्ट्रा ओवेलिस भी बोलते हैं, फेनेस्ट्रा ओवेलिस, ठीक है। जबकि ये हो गई बेटा आपकी गोलाकार खिड़की, जिसको हम फेनेस्ट्रा रोटंडस भी बोलते हैं, फेनेस्ट्रा रोटंडस, ठीक है। यहां से शुरू होता है आपका अंतःकर्ण। ये स्टेपीज जुड़ती है अंडाकार खिड़की से। यहां पर बेटा ये जो चैम्बर है इसको हम बोलते हैं स्केला वेस्टिबुली, बीच में हो गया स्केला मीडिया, और सबसे नीचे हो गया बेटा आपका स्केला टिम्पैनी, ठीक है। अब इसको याद करने का तरीका है वी एम टी, ठीक है, वेस्टिबुली मीडिया टिम्पैनी, है ना। अब यहाँ पर बेटा वेस्टिबुली और टिम्पैनी में जो द्रव्य भरा होता है इसको हम बोलते हैं पेरीलिम्फ, जबकि मीडिया में जो होता है इसको हम बोलते हैं बेटा एंडोलिम्फ। वो भाग जहां पर आपका वेस्टिबुली और टिम्पेनी आपस में मिल रहे हैं ना, ये भाग, इसको बेटा हम बोलते हैं हेलिकोट्रेमा, ठीक है। यहीं पर बेटा आपका पाया जाता है ऑर्गन ऑफ कॉटाई, ठीक है। यहाँ कुछ सपोर्टिंग सेल्स होते हैं, ये एक और झिल्ली होती है जिसको हम टेक्टोरियल झिल्ली बोलते हैं। अब ये सब तो छोड़ दो, इसको हम बहुत ज़्यादा नहीं देखेंगे, बस आप इतना देखिएगा। पिन्ना क्या करता है, ये साउंड वेव्स को कलेक्ट करता है, है ना, जो आपकी साउंड वेव्स हैं उनको कलेक्ट करता है। हमारे केस में बेटा ये पिन्ना अवशेषी अंग है, है ना, लेकिन कुत्तों में आपने देखा होगा कि जैसी तेज आवाज आती है तो एकदम से उनके कान खड़े हो जाते हैं, है ना। उसके बाद बेटा क्या होता है, ये साउंड वेव्स जाती हैं आपके एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में। एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में इनके साथ जो भी धूल वगैरह कण आए हैं उनको क्या होता है, उनको ये आपके जो कैनाल है यहाँ पर जो सेरुमिनस ग्रंथि है उससे वैक्स निकल रहा है, वो उसको आपस में चिपका लेता है और केवल वायु को अंदर जाने देता है। ये वायु आकर के इस ईयर ड्रम से हिट करती है और फिर जो आपकी एक कर्ण अस्थियां जोर से वाइब्रेट करती हैं। इनके वाइब्रेशन से जो साउंड वेव्स अंदर आया है उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, ठीक है। आपको पता है साउंड वेव सबसे ज्यादा तेज किसमें ट्रैवल करती है, सॉलिड में। क्यों? क्योंकि सॉलिड में सारे पार्टिकल्स एक दूसरे से चिपके हुए हैं ना, तो ठोस पदार्थों में साउंड वेव सबसे जल्दी ट्रैवल करेगी, ठीक है। एयर में सबसे धीरे ट्रैवल करेगी। ईयर से बेटा क्वेश्चन आता है, श्री मैं अभी बता दूंगी कौन सा क्वेश्चन। एक तो मैंने यही बता दिया, आपकी ये बोन्स से लेकर के क्वेश्चन आता है, बाहर से अंदर की तरफ मिस, अंदर से बाहर सिम। दूसरा बेटा यहाँ से जो क्वेश्चन आया है वो आपके कॉकलिया, एक स्टेटमेंट आया था आ, सही और गलत जो वाले थे ना, उसमें एक स्टेटमेंट था और वो जो गलत था वो ये था कि आपका जो वेस्टिबुलर अपैरेटस होता है वो आपके कॉकलिया के नीचे की ओर उपस्थित होता है, जो कि गलत था। वेस्टिबुलर अपैरेटस कॉकलिया के ऊपर स्थित होता है और ये एनसीईआरटी की लाइन है, ठीक है। तो ये इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आपके पिछले सालों में नहीं आए, लेकिन ठीक है आए तो हैं, नेत्र से थोड़े ज़्यादा आए हैं, ठीक है। चलिए, तो कर्ण अस्थियां क्या करती हैं, ये जो आपकी फ्रीक्वेंसी है साउंड वेव्स की उसको बढ़ा देती है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर सॉलिड है ना, एयर से आ रही है ना, एयर से जैसी सॉलिड में एंटर करेगी तो सॉलिड में फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, हाँ या नहीं। अब हम बात करते हैं इंटरनल ईयर की। इंटरनल ईयर में क्या होता है, ये मैंने बताया आपका कॉक्लिया, ठीक है, ये कॉक्लिया है, ये आपका, एक मिनट बेटा, फोन बिल्कुल एक परसेंट बैटरी पे आ गया है, तो उसको चार्ज करना तो बनता है इससे पहले कि ये स्विच ऑफ हो जाए। हाँ जी, यस लग गया, एक परसेंट बैटरी आ गई थी फ़ोन में। तो ये बेटा आपका कॉक्लिया मैंने बताया, ये scala vestibuli, scala media, scala tympani, ठीक है। इस स्केला वेस्टिबुली में पेरिलिम्फ है, तो टिम्पेनी में भी पेरिलिम्फ होगा, लेकिन मीडिया में एंडोलिम्फ होता है, ठीक है। वो भाग जहाँ पर ये दोनों आपस में मिल रहे हैं, वेस्टिबुली और टिम्पेनी, इसको हमने बोल दिया हेलिकोट्रेमा, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा ये झिल्लियाँ इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। पेरिलिम्फ आपके वेस्टिबुली और मीडिया के बीच में ये जो झिल्ली है इसको हम बोलते हैं बेटा रीजनर्स झिल्ली, क्या बोलते हैं इसको, रीजनर मेम्ब्रेन। वहीं बेटा आपके मीडिया और टिम्पेनी के बीच में ये जो झिल्ली है इसको हम बोलते हैं आधारी झिल्ली या बेसिलर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये क्या हो गई आपकी आधारी झिल्ली या बेसिलर मेम्ब्रेन, जो बेस बना रही है, ठीक है। और यहाँ पर बेटा एक इस तरीके की संरचना और पाई जाती है, इस संरचना को हम बोलते, इसको हम बोलते हैं बेटा टेक्टोरियल झिल्ली, टेक्टोरियल झिल्ली या टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, ठीक है। और यहाँ पर बेटा क्या पाए जाते हैं, यहाँ पर कोशिकाएं पाई जाती हैं आपकी संवेदी कोशिकाएं, ठीक है। इनके बीच में कुछ छोटी छोटी सहायक कोशिकाएं पाई जाती हैं जिनको हम डीटर कोशिकाएं और बाकी सहायक कोशिकाएं बोलते हैं। ये हो गई बेटा आपकी ये संवेदी कोशिकाएं, ठीक है। और ये पूरा बेटा मिलकर के बनाता है, ये सब क्या है, ये आपका कॉक्लिया है। ये पूरा क्या है बेटा, ये आपका मैंने कॉक्लिया बनाया है। कॉक्लिया आपके आंतरिक कर्ण का भाग है जो कि सुनने में मदद करता है, आया नहीं, ये आपको सुनने में मदद करता है। जबकि आपका जो वेस्टिबुलर अपैरेटस है वो आपको बैलेंस में मदद करता है, ठीक है। अब ये बेटा टेक्टोरियल झिल्ली होगी। होता क्या है, अब जरा सुनने की एक बार हम क्रिया समझ लेते हैं। सुनने की क्रिया कैसी होती है, कैसे हम सुन पाते हैं।
मैं आपको पाथ बता रही हूँ पूरा, ठीक है। तो सबसे पहले आपकी जो साउंड वेव्स हैं वो साउंड वेव्स आपके पिन्ना से होते हुए कहाँ आएंगी, आपके एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में, ठीक है, एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस में। उसके बाद बेटा ये कहाँ जाएगा, नहीं ठीक है स्केचर सतीश, फिर ये पड़ेगा आपके टिम्पेनम पर, टिम्पेनम में वाइब्रेशन होगा, ठीक है, टिम्पेनम में वाइब्रेशन होगा। ये पहुंचेगा बेटा आपके ईयर ऑसिकल्स यानी कि कर्णस्थियों में, तो कर्णस्थियों में भी वाइब्रेशन होगा, आया नहीं, कर्णस्थियों में भी वाइब्रेशन होगा। ये भी बेटा क्या करेंगी, ये भी वाइब्रेट करेंगी जिससे उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। और फिर जो वेव्स हैं बेटा वो आपकी अंडाकार खिड़की से होते हुए, कहाँ से होते हुए, अंडाकार खिड़की से होते हुए कहाँ पहुंच जाएंगी, स्केला वेस्टिबुली में। स्केला वेस्टिबुली से ये कहाँ पहुंच जाएंगी, हेलिकोट्रेमा से होते हुए पहुंच जाएंगी स्केला टिम्पेनी में, ठीक है। और स्केला टिम्पेनी से बेटा वहां पे आधारी झिल्ली है, है ना, तो आधारी झिल्ली में कंपन उत्पन्न होगा, आधारी झिल्ली में वाइब्रेशन आएगा यानी कि कंपन आएगा, जिसके चलते वो कंपन कहाँ पहुंचेगा, आपकी ऑर्गन ऑफ कॉर्टी में, यानी कॉर्टी के अंग में। ये जो बेटा पूरा है ये जिसमें आपकी टेक्टोरियल झिल्ली और ये आ गया, इसको हम बोलते हैं कॉर्टी के अंग यानी कि ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई, ठीक है। ये हो गया कॉर्टी के अंग। जैसे ही अब एक बार समझ लो पहले यहाँ पे क्या हुआ, ये आपकी अंडाकार झिल्ली है, ये आपकी गोल झिल्ली है, यहाँ से वाइब्रेशंस आए आपके स्केला वेस्टिबुली में, ये वाइब्रेशंस बेटा हेलिकोट्रेमा को पार करते हुए कहाँ पहुंच गए, आपके स्केला टिम्पेनी में। स्केला टिम्पेनी में वाइब्रेशन हो रहा है, ऊपर ये रीजनल झिल्ली में भी वाइब्रेशन हो रहा है, यहाँ आपकी आधारी झिल्ली में भी वाइब्रेशन होगा। जैसे ही बेटा आपकी आधारी झिल्ली में वाइब्रेशन होगा तो ये कोशिकाएं भी वाइब्रेट करेंगी, हाँ या नहीं, कोशिकाएं भी तो ऊपर नीचे आएंगी, जिसके चलते बेटा ये जो कोशिकाओं के ये जो सीलिया हैं, सॉरी ये अपने क्या, हाँ स्टीरियोसीलिया हैं, ये टेक्टोरियल झिल्ली के कांटेक्ट में आएंगे, ठीक है। अभी तो विश्राम अवस्था में तो ये दूर है ना, लेकिन जैसे ही बेटा वाइब्रेशन होगा तो ये दोनों आपस में टकराएंगी, और जैसे ही ये बेटा टकराएंगी तो यहाँ से जो न्यूरॉन्स होंगे वो इस मैसेज को कहाँ लेकर के जाएंगे, यहाँ पे कुछ तो एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा ना, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होते ही बेटा ये न्यूरॉन्स मैसेज को कहाँ लेकर जाएंगे, आपके ब्रेन में, ठीक है। तो क्या होगा बेटा, यहाँ पे कॉटी के अंग में पहुंचेगा, और कॉटी के अंग में बेटा जो संवेदी कोशिकाएं हैं, इन संवेदी कोशिकाएं या यहाँ पे कोशिकाओं में क्रिया विभव उत्पन्न होगा।
और ये क्रिया विभव बेटा कहाँ पहुंचेगा? आपके संवेदी तंत्रिका से ये पहुंच जाएगा आपके मस्तिष्क में, और मस्तिष्क में भी प्रमस्तिष्क में जो सुनने का केंद्र है वहां पर, ठीक है। अब बाकी के बेटा वाइब्रेशंस क्या होते हैं? बाकी के वाइब्रेशंस ये आपकी गोलाकार खिड़की से होते हुए ग्रसनी से बाहर चले जाएंगे, ठीक है। मध्य कर्ण में आएंगे, यूस्टेकियन नलिका से ग्रसनी में पहुंचेंगे और बाहर निकल जाएंगे। समझ में आया? इस तरीके से बेटा हम सुन पाते हैं, ठीक है। सुनने का मेन काम कहाँ हो रहा है? आपके इन कॉर्टी के अंग में। ये आपके अगर सुनने का मुख्य अंग कौन सा हम बोलेंगे कौन सा आपका? कॉक्लिया। कॉक्लिया के अंदर भी कौन सा है आपका? कॉर्टी के अंग। अब आपका बेटा बैलेंसिंग रह गया है, ठीक है। बैलेंसिंग कौन करता है? बैलेंसिंग करता है आपका संतुलन बनाए रखने के लिए कौन जरूरी है? संतुलन बनाए रखने के लिए जरूरी है आपका वेस्टिबुलर अपैरेटस। तो ये जो बेटा आपका वेस्टिबुलर अपैरेटस है, मैंने क्या बोला, इसके अंदर क्या है? इसके अंदर ऑटोलिथ ऑर्गन्स हैं और सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं। ऑटोलिथ, ऑटोलिथ का क्या मतलब हुआ बेटा? ऑटो का मतलब हुआ आपके कर्ण और लिथ का मतलब हुआ स्टोन्स। तो बस अंकित अनिकेत बस पांच मिनट और दे दो, खत्म कर रही हूँ। ये जो बेटा आपके ऑटोलिथ ऑर्गन्स हैं, ये इनमें कैल्शियम कार्बोनेट के स्टोन्स कंकड़ पाए जाते हैं, ठीक है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट के कण, याद करो जब मैंने आपको बताया था पथरी, पथरी में क्या होता है बेटा? पथरी में आपके कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल्स पाए जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। और मैंने बताया था आपको, है ना, आपके पथरी में कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल्स पाए जाते हैं, जबकि कर्ण के अंदर बेटा आपके कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स पाए जाते हैं, ठीक है। और इसमें आते हैं बेटा आपके यूट्रिकल और सेक्यूल, और दूसरा हो गया बेटा यहाँ पे सेमी सर्कुलर कैनाल्स, अर्धवृत्ताकार नलिकाएं, ठीक है। अब इसका भी जरा एक बार संरचना देख लेते हैं।
यहाँ पे इंपॉर्टेंट बेटा ये है, ये जो तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, तीन, ये तीनों एक दूसरे के 90 डिग्री पर उपस्थित होती हैं, ठीक है। ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं, तीनों एक दूसरे के साथ 90 डिग्री बनाती हैं, ठीक है। ये जो तीन सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं ये तीनों इस तरीके से होती हैं, है ना, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं। आप ऐसे देखो, है ना, तीनों एक दूसरे के 90 डिग्री ऐसे उपस्थित होती हैं, ठीक है। यहाँ पे बेटा ये जो इसका फूला हुआ पोर्शन होता है इसको हम बोलते हैं एम्पुला, और इसके अंदर संरचनाएं होती हैं उनको हम बोलते हैं क्रिस्टा एम्पुलैरिस, ठीक है। यहाँ पे ऐसी छोटी छोटी संरचनाएं पाई जाती हैं। वही संवेदी, अब इनके बारे में भी मैं डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगी ना एनसीईआरटी में दिया है, ईयर लॉन्ग कोर्स में जब हम पढ़ते हैं तो इसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। जबकि बेटा आपके ये जो यूट्रिकल और सैक्यूल हैं, ये ये आपका सैक्यूल हो गया, ये आपका यूट्रिकल हो गया, ये बेटा क्या करते हैं, ये इसके अंदर जो संरचना होती है उसको हम बोलते हैं मैक्यूला, ठीक है। ये मैक्यूला आपको संतुलन में मदद करती है। वहीं बेटा आपके ये क्रिस्टा एम्पुलैरिस आपको संतुलन में मदद करते हैं। अब कौन कौन सी संतुलन में मदद करे, जैसे आप सीधे चल रहे हो, ठीक है, तो सीधे चलने में बैलेंस चाहिए, एक नाचने में बैलेंस चाहिए, है ना। तो जब आप टेढ़े मेढ़े हो रहे हो, आप साइकिलिंग चला रहे हो, साइकिलिंग साइकिलिंग कर रहे हो, आप साइकिल को कितने डिग्री पे मोड़ोगे तो साइकिल नहीं गिरेगी। तो ये सब बेटा जो आपका सीधे चलने में, मूवमेंट करने में, है ना, रोटेशन में, इन सब में बेटा जो आपका बैलेंस होता है वो आपके क्रिस्टा एम्पुलैरिस और मैक्यूला डेंसा बनाते हैं, ठीक है। सॉरी मैक्यूला डेंसा बोल रही हूँ, मैक्यूला बनाते हैं, ठीक है, मैक्यूला। और उधर आपका सुनने के लिए आपके कॉक्लिया हेल्प करते हैं, ठीक है। तो इतना बेटा यहाँ पर अभी आपका खत्म करते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ाएंगे, एनसीईआरटी में इतना लिखा है। बस एक चीज़ याद रखना कि जो आपका वेस्टिबुलर अपैरेटस होता है ये कॉक्लिया के ऊपर की ओर स्थित होता है। ये लाइन एनसीईआरटी में दी हुई है और इसमें प्लीज एक बार उसको अंडरलाइन कर लेना। एक बार मैंने ही पढ़ा दिया है, अब आपको क्या करना है, क्लास खत्म होते ही आपको एनसीईआरटी एक बार जल्दी से रीड कर लेनी है इस चैप्टर की, मुश्किल से डेढ़ घंटा लगेगा, आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हाँ क्या डांस है, हाँ ऐसा, ठीक है। चलिए, तो मैं भी आज बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। ये था बेटा आज की क्लास, तंत्रिका नियंत्रण एवं समन्वय।
परसों बेटा हम लोग क्या पढ़ेंगे, परसों हम लोग केमिकल वाला यानी कि हार्मोन वाला चैप्टर पढ़ेंगे, दो घंटे में खत्म हो जाएगा। हार्मोन वाला ज़्यादा लंबा चैप्टर नहीं है, इसको भी मैंने बहुत शॉर्ट किया है, तब मैंने तीन घंटे में खत्म, सॉरी साढ़े तीन घंटे में खत्म किया है, बहुत शॉर्ट किया है, तुम लोग देख सकते हो, है ना। ऑल दो मैंने एनसीईआरटी का कुछ भी नहीं छोड़ा है, मैंने एनसीईआरटी पूरी पढ़ाई है। हाँ, ईयर लॉन्ग में बेटा ये चैप्टर आपका आठ घंटे का है, हाँ इतना डिफरेंस है, ठीक है। चलिए अपना ध्यान रखिएगा, अब हम मिलेंगे परसों नए चैप्टर के साथ। इस चैप्टर के बेटा पीवाईक्यूज ऑलरेडी आपके इस चैनल पर डले हुए हैं, ठीक है। दो दिन पहले इस चैप्टर के पीवाईक्यूज आपके सैटरडे को डल गए थे, ठीक है। तो सैटरडे वाली क्लास में जाइएगा, एक बार एनसीईआरटी पढ़ लीजिएगा, फिर आप पीवाईक्यूज कर लीजिएगा, आपका सब सॉल्व हो जाएगा, आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि अब हम इस चैप्टर से सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा अपना, बाय बाय, परसों मिलेंगे, टेक केयर।